हेलो, नमस्ते बच्चों। I am doctor S K Saini, team zoology CLC. Today I am going to discuss about the DTS Biochem number 13। बच्चों, डीटीएस Bio-Chem जो CLC की है, एक ऐसा प्लेटफॉर्म आपको प्रोवाइड करवा रही है जो Bio-Chem के द्वारा वे बच्चे जो एक बड़ा ड्रीम लेके चल रहे हैं, उस ड्रीम को साकार करने के लिए CLC आपके सामने पेश करके लेके आ रहे हैं डीटीएस के रूप में। डीटीएस बहुत ही शानदार तरीके से इसके बायो, बायोलॉजी और केमिस्ट्री के क्वेश्चंस तैयार किए जा रही हैं। टोटली एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है, टोटली एग्जामिनेशन ओरिएंटेड क्वेश्चन है। हमारे NEET की एग्जाम के अंदर इसी तरीके के क्वेश्चन बच्चों पूछे जाते हैं और जो बच्चा बड़ी ईमानदारी से Bio-Chem डीटीएस को फॉलो कर रहा है वो अपने जो रैंक है बहुत अप कर रहा है। यही नहीं कि हिंदुस्तान में टॉप करने का भी यहाँ जज्बा रखता है इस Bio-Chem डीटीएस के द्वारा। Bio-Chem डीटीएस बच्चों CLC प्लेटफार्म के द्वारा देश के कोने-कोने तक पहुंचाया जा रहा है, उन बच्चों तक, उन गरीब बच्चों तक भी जो जो एक कोचिंग तक नहीं पहुंच पा रही हैं या जो अपने ठीक तरीके से प्रिपरेशन नहीं कर पा रही हैं। इस डीटीएस के माध्यम से संपूर्ण बायोलॉजी को रिवाइज किया जा रहा है, संपूर्ण केमिस्ट्री को रिवाइज करवाया जा रहा है। ये डीटीएस जो है Bio-Chem डीटीएस बायोलॉजी और केमिस्ट्री, जिसमें सभी विद्वान हमारे साथी एक एक यूनिट के बड़ी हार्ड वर्क के साथ में एनसीईआरटी को बेस लेते हुए क्वेश्चन बनाते हैं बच्चों, और इन क्वेश्चंस के द्वारा आपका पूरा एनसीईआरटी को रिवीजन करवाया जा रहा है। तो मैं आशा करता हूं कि आप Bio-Chem डीटीएस बहुत अच्छी तरह यहाँ ये पेपर दे रहे हैं, उसका बहुत अच्छी तरह आप सॉल्यूशन देख रहे हैं और इनके साथ साथ कंसेप्ट क्लियरिटी सॉल्यूशन के द्वारा आप कर रहे हैं। एनसीईआरटी के शब्द तो शब्द इस Bio-Chem डीटीएस के सॉल्यूशन के द्वारा आपकी जो क्रिस्टल क्लियर कंसेप्ट है वो तैयार किए जा रहे हैं। तो निश्चित रूप से मैं होप कर सकता हूं बच्चों कि इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से, CLC के प्लेटफॉर्म के माध्यम से बच्चे बच्चे क्या ये बायो बायोलॉजी और केमिस्ट्री है उनके कंसेप्ट आपके क्लियर हो रहे हैं और आपके लिए एक ब्रह्मास्त्र साबित होगा। तो इसी के साथ बच्चों हम आज डिस्कस करने जा रहे हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और कंसेप्चुअल टॉपिक जो हमारा है बायोलॉजी का, eye and ear and chemical coordination and integration. एक इतना कंसेप्चुअल टॉपिक है बच्चों जो एनसीईआरटी के अंदर बहुत सारे शब्दों का उपयोग किया गया है, लेकिन इनके कंसेप्ट कई बार बच्चों के क्लियर न होने के कारण क्वेश्चंस गलत हो जाते हैं। तो इस Bio-Chem डीटीएस के माध्यम से, इसके हर क्वेश्चन के माध्यम से मैं होप करता हूं कि आपने बहुत सारा क्वेश्चंस अच्छे तरीके से किए हैं, लेकिन फिर भी हम कई कंसेप्ट है वो रट लेते हैं, कंसेप्ट क्या होता है हम समझ नहीं पाते। तो मैं इस सॉल्यूशन के द्वारा, इस पेपर के माध्यम से हर बच्चे तक पहुंचना चाहूंगा CLC के प्लेटफॉर्म के द्वारा कि ये कंसेप्ट क्या है और कैसे इसकी क्लैरिटी की जाती है। तो क्रिस्टल क्लियर जब नॉलेज हमारे पास में होगा, जो CLC आपको प्रोवाइड करवा रही है, और ये नॉलेज आपको निश्चित तौर पे मैं कह रहा हूँ हिंदुस्तान में आपको टॉप रैंक तक पहुंचाएगा। तो बच्चों देखिए, इसी सीक्वेंस में हम देखेंगे यहाँ क्वेश्चन नंबर वन जो है वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, which one of the following statement is false. False statement की बात की है बच्चों, देखिए फॉल्स स्टेटमेंट इसके अंदर कौन सा है यहाँ पर, तो हमें यहाँ पर ये ध्यान रखना है कि ट्रू क्या था, तो उसमें जो भी गलत निकलेगा वो हमारा क्या है आंसर यहाँ पर निकल जाएगा। यहाँ ये स्टेटमेंट निम्न में से कौन सा एक आ, गलत कथन की बात कर रहा है, तो हम कहेंगे हार्मोन के रेस्पेक्ट में बच्चों ये बात कर रहा है, हार्मोन के क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक है। तो हार्मोन के कैरेक्टरिस्टिक में हम देखते हैं हार्मोन बच्चों देखते हैं नॉन न्यूट्रिएंट सब्सटेंसेज होता है। नॉन न्यूट्रिएंट क्यों कहा गया, इसलिए कहा गया कि यहाँ इससे हार्मोन के द्वारा हम किसी प्रकार की ब्रेकडाउन नहीं करते हार्मोन का, उसके द्वारा किसी प्रकार का उपापचय है वो यहाँ पर नहीं हो रहा, और उसके द्वारा हम कह सकते हैं एटीपी नहीं प्राप्त करते हैं, इसलिए हम कहेंगे इसे क्या है नॉन न्यूट्रिएंट कहेंगे यहाँ, जिसमें किसी डाइजेस्टिव एंजाइम का कोई रोल नहीं है यहाँ, इसलिए कहते हैं कि फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर दिया जाता है hormone are non nutrient chemical, जो सबसे पहली बात की थी हार्मोन अपोषक रसायन है, बिल्कुल करेक्ट बात है यहाँ पर। फिर इसके बाद में कहा हमने, हमें क्या यहाँ पर अलग करना है, फॉल्स करना है, गलत कथन की बात कर रहा है, तो ये ऑप्शन नंबर वन हमारे हार्मोन के रेस्पेक्ट में एक राइट स्टेटमेंट है। इसके बाद में कहा जाता है कि hormone act as intracellular messenger, बच्चों बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है ये। हार्मोन के रेस्पेक्ट में कहा जाता है यहाँ पर हार्मोन है यहाँ पर not intracell intracellular, it is intercellular. यहाँ वर्ड क्या है बच्चों ध्यान रखना, इंट्रा मैंने लिखा है यहाँ क्वेश्चन के अंदर इंट्रा है, एक्चुअल में हार्मोन के अंदर जो वर्ड काम में लिया जाता है वो क्या है, इंटरसेलुलर वर्ड काम में लिया जाता है। तो इंटर होता तो हमारा सही हो जाता, तो हमारा रॉन्ग स्टेटमेंट क्या हो गया, ये हो गया, तो निश्चित तौर पे हमारा आंसर ये निकलेगा। बट हम और देख सकते हैं hormone are produce in trace in amount, तो हार्मोन अल्प मात्रा में उत्पादित होते हैं। तो हम सभी पता, हम सभी को पता है, एनसीईआरटी के अंदर साफ ये लाइनें लिखी हुई है। एनसीईआरटी ये बता रही है कि हमारे शरीर के अंदर हार्मोन बनता है, ट्रेस अमाउंट भी यहाँ पर बनता है, और ट्रेस अमाउंट ही हमारे शरीर की एक्टिविटी के लिए एक अभिक्रिया करवाती है, इसलिए बहुत ज्यादा इसकी अमाउंट की आवश्यकता नहीं है। तो ये हमारा स्टेटमेंट क्या राइट स्टेटमेंट है। फिर इसके बाद में हार्मोन्स में भी प्रोटीन, हार्मोन्स में भी स्टेरॉइड, हार्मोन में भी ग्लाइकोप्रोटीन, हार्मोन में भी बायोजेनिक एमीन। तो हम यहाँ पर कहेंगे हार्मोन क्या है, ये केमिकल नेचर की बात करें तो हार्मोन प्रोटीन नेचर के होते हैं। हाइपोथैलेमिक हार्मोन जितने भी है बच्चों, जी एच आर एच है या अन्य जितने भी हार्मोन है, वो सब हार्मोन क्या प्रोटीन नेचर के हैं। पिट्यूटरी ग्लैंड के हार्मोन है वो प्रोटीन नेचर के हार्मोन होते हैं। तो मोस्ट ऑफ हार्मोन है प्रोटीन नेचर के हैं। कुछ हार्मोन है वो स्टेरॉइड नेचर के हार्मोन है। स्टेरॉइड एक ड्राइव्ड फैट होती है, एक वसा होती है। स्टेरॉइड नेचर के हार्मोन कौन सिक्रेट करता है, तब यहाँ बच्चों हमें देखना होगा हमारी जो ग्लैंड है, हमारी एड्रिनल ग्लैंड है, एड्रिनल ग्लैंड के अंदर एड्रिनल, एड्रिनल कॉर्टेक्स एक ग्लैंड है, इसके द्वारा जितने भी हार्मोन है, कॉर्टिकॉइड्स जो हार्मोन होते हैं वो स्टेरॉइड नेचर के हार्मोन होते हैं। इसके बाद में हमारे टेस्टीज के द्वारा सीक्रेट होने वाले हार्मोन जैसे टेस्टोस्टेरोन हार्मोन, इसके द्वारा बाद में ओवेरी के द्वारा स्रावित होने वाले जो हार्मोन है, सीक्रेट होने वाले हार्मोन्स है, वो जैसे एस्ट्रोजन हार्मोन, प्रोजेस्ट्रोजन हार्मोन्स, ये सब स्टेरॉइड नेचर के हार्मोन है। इसी प्रकार एक ग्लाइकोप्रोटीन नेचर के हार्मोन है, हमारे अनेक हार्मोन्स है जो थायराइड हार्मोन है या पिट्यूटरी ग्लैंड के हार्मोन है, ग्लाइकोप्रोटीन के हार्मोन है, बायोजेनिक हार्मोन है, एपिनेफ्रिन हार्मोन, नॉर एपिनेफ्रिन हार्मोन है जो एमिनो एसिड्स के, एमिनो ग्रुप के यहाँ पर डेरिवेशन से बनने वाला जो हार्मोन है वो बायोजेनिक हार्मोन है। तो निश्चित तौर पे हमारा स्टेटमेंट ये राइट है। पूछा गया है यहाँ पर फॉल्स स्टेटमेंट, तो फॉल्स स्टेटमेंट में बच्चों हमारा आंसर क्या आ जाएगा, इंट्रासेलुलर, इंट्रासेलुलर ना होके क्या है, इंटरसेलुलर। तो निश्चित तौर पे बच्चों ये एक क्वेश्चन है, ये एक क्वेश्चन अनेक पार्ट का कंसेप्ट को क्लियर करते हुए आपके ज्ञान में ये वृद्धि कर रहा है। तो निश्चित तौर पे ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपके लिए एक रामबाण साबित होगा। तो इसके बाद में बच्चों हम क्वेश्चन नंबर दो देखें। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर दो यहाँ पर आप देखिए, ये एक बच्चों फिगर से संबंधित क्वेश्चन है यहाँ पर। तो इसमें लिया गया है कि किस प्रकार के ये फिगर है वो हमारे यहाँ पर वर्क करते हैं। तो फिगर की बात करेंगे तो ये हमारा एनसीईआरटी के अंदर ये बच्चों ये फिगर दिया गया है। इससे यहाँ पर देखा गया है कि ए बी सी डी और ई आपके सामने यहाँ देखे गए रखे गए हैं। उनमें पूछा गया है कि हमारे अंदर जो एंडोक्राइन ग्लैंड की व्यवस्था है, व्यवस्था के आधार पर आपसे पूछा गया है कि ए कहाँ है, बी कहाँ है, सी कहाँ है, डी कहाँ है, ई कहाँ है। तो above figure is related with the principal endocrine gland in human, identify A to E. तो ए टू ई हम आइडेंटिफाई करेंगे यहाँ पर। तो निश्चित तौर पे ए दिया गया है, ये ए कहाँ पर है आप देखिएगा, एड्रिनल ग्लैंड के ऊपर कैप लाइक जो ग्लैंड होती है, जो एड्रिनल ग्लैंड है वो एक कैप लाइक ग्लैंड है, किडनी के ऊपर पाई जाती है। तो हम कहेंगे ए क्या बन गई हमारी, एड्रिनल ग्लैंड बन गई यहाँ पर, ए हम कहेंगे एड्रिनल ग्लैंड है। तो इसके अंदर ऑप्शन देखेंगे ए, ए एड्रिनल ग्लैंड है यहाँ पर फर्स्ट नंबर है, तो ये बात हो सकती है। बी की बात करेंगे यहाँ पर बी टेस्टीज है, तो निश्चित तौर पे यहाँ वर्षण है, तो बी हमारा सही है यहाँ ऑप्शन नंबर एक में हम देखेंगे। ऑप्शन नंबर फिर इसके बाद में सी की बात करेंगे, सी यहाँ देखिए नेक के अंदर शरीर की सबसे बड़ी ग्लैंड है, नेक के अंदर हमारे नेक में यहाँ पर ट्रेकिया के सामने शरीर की सबसे बड़ी एंडोक्राइन ग्लैंड पाई जाती है, जिसे हम कहेंगे थायराइड ग्लैंड है। तो निश्चित तौर पे सी आपकी यहाँ पर थायराइड ग्लैंड है। इसके बाद में डी बच्चों देखिए हमारे मीडियास्टिनम पार्ट के अंदर है, यहाँ पर है एक ग्लैंड है जिसे कहेंगे थाइमस ग्लैंड है, तो निश्चित तौर पे यहाँ पर डी थाइमस ग्लैंड है। ई बच्चों यहाँ पर दे रखा है हाइपोथैलेमस, तो निश्चित तौर पे हाइपोथैलेमस हमारे ब्रेन के अंदर है उपस्थित है, ब्रेन के डायसिपिलन का पार्ट है, डायसिपिलन है, इसको तीन भाग में हम विभाजित करते हैं, एक एपिथैलेमस, एक हाइपोथैलेमस, एक थैलेमस है, तीनों ही इंपॉर्टेंट पार्ट है। हाइपोथैलेमस ब्रेन का वह पार्ट है जो हमारे नर्वस सिस्टम और हमारे एंडोक्राइन सिस्टम इन दोनों को कनेक्ट करने का काम कर रहा है, इसलिए that endocrine gland also known as the a connecting link between the endocrine system and nervous system. So it is very very important gland. Hypothalamus also known as the master of the master gland and also known as the principal gland, that is a control that secrete many types of hormone. That hormone come into the adenohypophysis through the through the portal system, hypophyseal portal system में। तो बच्चों ध्यान रखें यहाँ, तो ये मैं ऐसे हम एक एक क्वेश्चन के साथ में कई बातें हम सीख सकते हैं यहाँ पर। तो एक इंपॉर्टेंट ग्लैंड है, ये सब जानकारी हम लेंगे। तो हम यहाँ पर कहेंगे ए है, इसकी मैचिंग सही हो रही है। यहाँ पर हम कहेंगे ए वर्षण है, तो ए वर्षण नहीं है तो ये हमारा गलत हो गया। फिर कह रहा है दूसरे तीसरे ऑप्शन में ए वर्षण तो हमारा गलत हो गया। चौथा कह रहा है ए वर्षण तो हमारा गलत हो गया। फिर इसके बाद में तो सही हमारा आंसर हो गया ये वन नंबर वाला आंसर क्या है, यहाँ पर करेक्ट आंसर है। तो ये बच्चों इस प्रकार से हम समझ सकते हैं। तो I hope you are totally clear about the question number two. Then बच्चों नेक्स्ट बात करें, यहाँ पर नेक्स्ट बात करें तो नेक्स्ट के अंदर एक क्या यहाँ पर पूछना चाह रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको कह रहा है कि which of the following hormone secrete by the anterior pituitary. Anterior pituitary है, कौन कौन से हार्मोन यहाँ पर सीक्रेट करती है। तो हम यहाँ पर बता सकते हैं कि एंटीरियर पिट्यूटरी, एंटीरियर पिट्यूटरी एक बच्चों हमारे पिट्यूटरी ग्लैंड का एक वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट है। पिट्यूटरी ग्लैंड हम जानते हैं कि ये मान लो हमारे एक हाइपोथैलेमस का पार्ट है, यहाँ पर, यहाँ बच्चों एक कंसेप्ट काम करता है हाइपोथैलेमस, इसके साथ में यहाँ पर है पिट्यूटरी ग्लैंड है ये। अब यहाँ पर कहना चाह रहा है कि पिट्यूटरी ग्लैंड का एंटीरियर पार्ट कौन सा है, ये एंटीरियर पार्ट है, इसके बाद में ये दूसरा पार्ट हम बता सकते हैं पोस्टीरियर पार्ट है। एक एंटीरियर पार्ट है, एक यहाँ पर पोस्टीरियर पार्ट है। यहाँ तो दो रीजन है, A, A for anterior, P for posterior. Clear बच्चों इतनी बात हमारे। उसके बाद में यहाँ क्वेश्चन कर रहा है कि पिट्यूटरी ग्लैंड का एंटीरियर जो पार्ट है, which type of a hormone secrete, कौन से हार्मोन अग्र पीयूष के द्वारा स्रावित किए जाते हैं। तो अग्र पीयूष के द्वारा जो हार्मोन स्रावित किए जाते हैं तो हम जानते हैं बच्चों जी एच स्रावित किया जाता है, हम जानते हैं ए सी टी एच स्रावित किया जाता है, हम जानते हैं यहाँ पर है गोनेडोट्रोपिन हार्मोन जी एन एच स्रावित किया जाता है, हम जानते हैं बच्चों प्रोलैक्टिन पी आर एल स्रावित किया जाता है। किसके द्वारा? पिट्यूटरी ग्लैंड के द्वारा। हम जानते हैं बच्चों टी एस एच स्रावित किया जाता है, हम जानते हैं यहाँ पर एम एस एच स्रावित किया जाता है। एम एस एच की कहानी आप एक अलग कहानी है, हमारे मनुष्य के अंदर है, हमारे अंदर है एम एस एच, ध्यान रखें पिट्यूटरी ग्लैंड के अंदर एक लोब होती है जिसे कहेंगे मिडल लोब। मैंने क्या कहा, पिट्यूटरी ग्लैंड के बीच में एंटीरियर लोब और पोस्टीरियर लोब के बीच में एक ग्लैंड होती है, इसे कहेंगे हमें मिडल लोब है। मिडल लोब, ये जो लोब है ये हमारी वयस्क अवस्था में merge into the anterior lobe. हमारे अंदर ये लोब है वो ठीक तरीके से अब डेवलप्ड नहीं है, मर्ज होगी एंटीरियर पिट्यूटरी में। मिडिल लोब के द्वारा एमएसएच हार्मोन सीक्रेट किया जाता है, इसलिए हम अब इस हार्मोन को एड्री एडिनोहाइपोफाइसिस जो पार्ट है, एंटीरियर पिट्यूटरी का जो पार्ट है, उससे संबंधित हम मानते हैं कि ये एंटीरियर का पार्ट है क्योंकि ये लोब क्या है, मर्ज हो चुकी है। अब आप देखिएगा इस आधार पर हम ऑप्शन नंबर वन देखेंगे। ऑप्शन नंबर वन कह रहा है FSH. FSH follicular stimulating hormone क्या है, एक प्रकार का जीएनएच है, एफएसएच है, दूसरा यहां पर है एलएच प्रकार का। तो आप देखिए एफएसएच आपका पिट्यूटरी ग्लैंड का है, यहाँ पर हमारा बात सही कर रहे हैं। जीएच आपका पिट्यूटरी ग्लैंड का हार्मोन है, यहाँ पर बिल्कुल बात सही कह रहा है। यहाँ पर एलएच पिट्यूटरी ग्लैंड का हार्मोन है, यहाँ पर ये बात भी सही कह रहा है। ये point number one. Point number two में कह रहा है जीएचआरएच ये नहीं है, बिल्कुल यहाँ पर आरएच शब्द नहीं है, हाइपोथैलेमिक हार्मोन है, ये है, ये है, लेकिन ये न होने के कारण हमारा आंसर ये गलत हो गया। इसके बाद में ऑप्शन नंबर है यहाँ थर्ड में कह रहा है टीएसएच बिल्कुल सही है, लेकिन एडीएच हार्मोन ये ध्यान रखिए ये पोस्टीरियर पिट्यूटरी का हार्मोन है, जहां केवल इस हार्मोन को संग्रहित किया जाता है। यहाँ पोस्टीरियर पिट्यूटरी में किसी प्रकार के हार्मोन का कोई संश्लेषण नहीं किया जाता। बिल्कुल बच्चों गांठ बांध ले इस क्वेश्चन को, posterior pituitary no synthesis any type of hormone, only there are two type of hormone storage which is secret by the hypothalamus. तो ध्यान रखिए यहाँ पर कि यहाँ कोई हार्मोन बनता नहीं है, ये हार्मोन है एडीएच हार्मोन है जो है एंटी डायूरेटिक हार्मोन हाइपोथैलेमिक स्रावित करेगा और संग्रहित होगा यहाँ पर, तो इसलिए ये गलत हो गया। पीआरएल बिल्कुल रिलीज होता है यहाँ, लेकिन ऑप्शन नंबर तीन गलत। फिर इसके बाद में कहेंगे एसीटीएच बिल्कुल स्रावित होता है, टीएसएच भी स्रावित होता है, लेकिन ओटी बच्चों हाइपोथैलेमस बनाता है। ओटी का संग्रहण पिट्यूटरी ग्लैंड करती है। यहाँ पर ओटी का संग्रहण है वो कौन कर रहा है, पीयूष ग्रंथि का। पीयूष ग्रंथि का भी कौन सा पार्ट कर रहा है, तो आप कहोगे पोस्टीरियर पिट्यूटरी यहाँ पर ओटी का संग्रहण करती है। तो ये ध्यान रखिए बच्चों, इस प्रकार से एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। तो अब हम कहेंगे एक और दो आर करेक्ट है, बिल्कुल एक करेक्ट है लेकिन दो करेक्ट नहीं है, इसलिए नहीं होगा। ऑप्शन नंबर दो कह रहे हैं दो, two and four are correct है, बिल्कुल गलत बात। वन और थ्री आर करेक्ट है, थर्ड हमारा करेक्ट नहीं है, ओनली वन करेक्ट है, इसलिए रॉन्ग हो गया। ओनली वन is correct है, तो ऑप्शन नंबर फोर हमारा क्या हो गया बच्चों, राइट आंसर हो गया। तो इस तरीके से अब हमने यहाँ पर पूरी पिट्यूटरी ग्लैंड को लगभग कवर किया और इसके द्वारा हम एक आंसर पर पहुंचे, लेकिन इसके साथ में हमने चार क्वेश्चन और सीख लिए बच्चों। तो ये कंसेप्ट की क्लेरिटी है यहाँ पर, ये CLC की पहचान है, ये CLC की क्लेरिटी है यह। तो इस तरीके से बच्चों आप जुड़िए, ज्यादा से ज्यादा जुड़िए इस Bio-Chem डीटीएस के साथ में और अपने सपनों को उड़ान लगाइए, अपने सपनों को, सपनों के नजदीक पहुंचिए इस Bio-Chem डीटीएस के साथ। तो बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर पर हम बात करें यहाँ पर, तो क्वेश्चन नंबर फोर ये कह रहा है which of the following are gonadotropin hormones. निम्नलिखित में से कौन सा गोनेडोट्रोपिन हार्मोन है? सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि गोनेडोट्रोपिन हार्मोन कौन स्रावित करता है, कहां से आता है। तो बच्चों हमें पता है कि पीयूष ग्रंथि के द्वारा, ये जो हमने बताया था ये पीयूष ग्रंथि है, इस पीयूष ग्रंथि के द्वारा यहाँ पर जी एन एच स्रावित होता है। ये जी एन एच दो प्रकार का होता है, एक हम कहेंगे एफ एस एच, दूसरे हार्मोन को हम कहेंगे L H. F S H for follicular stimulating hormone, L H for luteinizing hormone. तो ये दोनों वे हार्मोन है जो सीधे हमारे गोनड के अंदर यहाँ पर जाके डायरेक्ट गोनड के अंदर प्रवेश करेंगे। और गोनड, गोनड का मीनिंग आप जानते हो बच्चों, गोनड दो प्रकार के हैं, मेल गोनड और फीमेल गोनड है। मेल गोनड के अंदर है ओवेरी यहाँ पर पाई जाती है, फीमेल गोनड के अंदर यहाँ पर टेस्टीज पाया जाता है, यहाँ टेस्टीज उपस्थित है यहाँ। तो ध्यान रखिए बच्चों, मेल गोनड है और फीमेल गोनड है, सॉरी मेल गोनड के अंदर है आपके पास में यहाँ पर क्या है, टेस्टीज उपस्थित है, फीमेल गोनड के रूप में यहाँ पर ओवेरी उपस्थित है। तो ये दोनों ही हार्मोन है, एफएसएच हार्मोन और एलएच हार्मोन, ये ओवेरी पर भी काम करेंगे, ये टेस्टीज के ऊपर भी काम करेंगे, इन दोनों के ऊपर काम करेंगे। तो इससे फिर दूसरे हार्मोन स्रावित होंगे यहाँ पर। इन हार्मोन को ओवेरी के द्वारा स्रावित हार्मोन है जिसे हम कहेंगे एस्ट्रोजन हार्मोन कहेंगे, इसके बाद में प्रोजेस्ट्रोन हार्मोन कहेंगे। इन दोनों हार्मोन को हम कहेंगे ओवेरियन हार्मोन। तो ये बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, डायरेक्ट है। एस्ट्रोजन और progesterone both are ovarian hormone. ये हार्मोन ब्लड के अंदर स्रावित हो गए, फिर काम कहाँ करते हैं, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स के ऊपर काम करते हैं। एस्ट्रोजन हार्मोन फेमिनाइजिंग हार्मोन भी है, अपने जो यूट्रस वॉल है उसको मेंटेन रखने में भी एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रोन का योगदान होता है। तो ये बातें हम सब जानते हैं। ऐसे ही टेस्टोस्टेरोन के अंदर है एफएसएच और एलएच काम करेंगे, जो गेमिट के फॉर्मेशन में हेल्पफुल है, जो टेस्टोस्टेरोन के स्राव में हेल्पफुल है, और उससे हमारे सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर का कंट्रोल किया जाता है। तो ये सब बच्चों इस तरीके से हम हमारा कंसेप्ट को क्लियर करते हुए चलेंगे। क्वेश्चन हमारा है कि गोनेडोट्रोपिन हार्मोन निम्न में से कौन से हैं? गोनेडोट्रोपिन हार्मोन बच्चों ऑप्शन नंबर एक कह रहा है एफएसएच, बिल्कुल आपका यहाँ पर फॉलिकुलर स्टिमुलेटिंग हार्मोन बिल्कुल सही बात है, लेकिन प्रोजेस्ट्रोन हार्मोन ये ओवेरियन हार्मोन है, गोनेडोट्रोपिन नहीं है, इसलिए गलत हो गया।
एलएच की बात कर रहा है, एग्जैक्ट कह रहा है, एफएसएच की बात कर रहा है, एग्जैक्ट कह रहा है, प्रोजेस्टोन कह रहा है, नहीं बच्चों एस्ट्रोजन नहीं है, ओवेरियन हार्मोन है। एलएच सही बात है, एफएच सही बात है, लेकिन जीएच गलत बात है यहाँ पर। इसलिए हमारा जो आंसर हो जाएगा आंसर नंबर दो बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर है, ध्यान रखें answer number two is correct answer. के बच्चों हम क्वेश्चन नंबर पांच की बात कर रहे थे, match the column first with the column second, स्तंभ एक का स्तंभ दो के साथ में सुमेलित कीजिए। तो हमने कहा था कि एफएसएच की बात की, एफएसएच किस प्रकार से यहाँ पर है कार्य करता है। तो एफएसएच के अंदर हम देखिए एफएसएच किस तरीके से यहाँ पर वर्क करेगा। तो transported axonally to the neurohypophysis from the hypothalamus से, जिसे हम कहेंगे हाइपोथैलेमस से न्यूरोहाइपोफाइसिस में एक्सोन द्वारा परिवहन होना, ये यहाँ एफएसएच काम नहीं करता है। इसके बाद में हम एमएसएच की बात करेंगे तो act on melanocyte and regulated, बिल्कुल बच्चों यहाँ पर एमएसएच है उस act on the melanocyte and regulated, melanocyte पर क्रिया करता है तथा त्वचा की वर्णकता का नियंत्रण भी करता है। एग्जैक्ट ये बात आपकी राइट है यहाँ। तो हम बी की सेकंड के साथ में मैचिंग है, तो हम यहाँ पर देखेंगे बी की सेकंड के साथ में यहाँ पर भी मैचिंग है, बी की सेकंड के साथ में यहाँ पर भी मैचिंग है, इसलिए हो सकता है एक नंबर हो, हो सकता है तीन नंबर हो, बी की मैचिंग चार नंबर के साथ में भी है, हो सकता है यहाँ पर चार नंबर हो। आगे देखेंगे हम यहाँ पर फिर कहेंगे यहाँ एडीएच की बात करेंगे, ADH stimulate the growth and development of the ovarian follicle in the female. बच्चों ये ऑप्शन नंबर एक ए का था, इसके साथ में मैचिंग है यहाँ पर, ए की मैचिंग किसके साथ में, तीन नंबर के साथ में, ए का तीन के साथ कॉम्बिनेशन आप देखोगे ए का तीन के साथ, आपकी बात यहाँ पर राइट है, ए का तीन के साथ यहाँ पर भी राइट है, यहाँ बच्चों ये एलिमिनेट हो गया, ये ऑप्शन यहाँ पर एलिमिनेट हो गया। अब आपके पास में ऑप्शन नंबर वन बचा है, ऑप्शन नंबर थ्री बचा है। तो हम आगे की बात देखेंगे, यहाँ पर नेक्स्ट देखेंगे। नेक्स्ट के अंदर है हमने कहा एडीएच की बात करें, एडीएच क्या कर रहा है, एडीएच हार्मोन हाइपोथैलेमस से स्रावित होने वाला हार्मोन है बच्चों, हाइपोथैलेमस से सीक्रेट हो रहा है और काम आएगा, संग्रहित होगा यहाँ पर न्यूरोहाइपोफाइसिस में और काम करेगा यहाँ पर नेफ्रॉन पर, नेफ्रॉन की डीसीटी के ऊपर यहाँ वर्क करेगा, जिसे हम कहते हैं कंडीशनल रीअब्जॉर्प्शन की बात कहेंगे। कंडीशनल रीअब्जॉर्प्शन के द्वारा जल का अवशोषण करवाता है और जल को मेंटेन रखता है हमारे अंदर। Maintenance of the osmo regulation की बात करें तो एडीएच का ही काम है। एडीएच की कमी हो जाए तो बच्चों डायबिटीज इंसिपिडस होता है, और एडीएच की कमी हो गई तो डायबिटीज इंसिपिडस होता है, एडीएच अधिक हो जाए तो मूत्र सांद्रित बन जाता है। ये एडीएच के कंसेप्ट है। तो आया कहां से, हाइपोथैलेमस से। तो यहाँ पर फर्स्ट जो ऑप्शन था transport axonally to the neurohypophysis from hypothalamus, hypothalamus से न्यूरोहाइपोफाइसिस में एक्सोन द्वारा परिवर्तित हो रहा है। निश्चित तौर पे सी का मैचिंग एक नंबर के साथ में है, सी की मैचिंग बच्चों यहाँ निकल गया हमारा आंसर, सी की मैचिंग एक नंबर के साथ में है, तो हमारा answer one is correct answer. ध्यान रखें एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट बन गया। फिर भी हम डी और देख लेते हैं यहाँ पर, D pars intermedia, pars intermedia pituitary gland का मिड पार्ट है, यहाँ पर mid part, middle lobe of the pituitary gland also known as pars intermedia. Pars intermedia merge into the pars distalis और एडेनोहाइपोफाइसिस पार्ट है। तो ये कह रहा है in human it is almost merge with the pars distalis. Exact बच्चों हमारी बात ये कह रहा है, तो हमारा डी है वो फोर्थ के साथ में मैचिंग है, तो हमारा निश्चित तौर पे हमारा आंसर क्या हो जाएगा, answer number one, option number first is a correct option है हमारा, ये कह सकते हैं यहाँ पर। तो इस तरीके से हम यहाँ पर कैलकुलेट कर सकते हैं क्या जो क्वेश्चंस है उसके ऑप्शंस है उसके कंसेप्ट को हम देखते हुए क्लियर करते हुए क्लियरिटी देखते हुए हमारे कंसेप्ट में, और हम इसे क्लियर कर सकते हैं। तो अब बच्चों आगे देखें, हम क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करें, क्वेश्चन नंबर सिक्स के अंदर क्या कहना चाह रहा है। सिक्स नंबर क्वेश्चन में हम देखेंगे तो बच्चों आप देखिएगा सिक्स नंबर क्वेश्चन है, उसमें यहाँ पर which of the following function is related with the melatonin hormone. यहाँ पर ध्यान रखें मेलेटोनिन हार्मोन, मेलेटोनिन हार्मोन हमारी ब्रेन के द्वारा स्रावित होने वाला हार्मोन है। Which part of the brain, तो आंसर आएगा डाइनसेफेलॉन। डाइनसेफेलॉन में भी कहां पर, डाइनसेफेलॉन में बच्चों ध्यान रखें एपिथैलेमस पार्ट है, एपिथैलेमस में यहाँ पर पीनियल बॉडी है, पीनियल बॉडी के द्वारा स्रावित होने वाला हार्मोन मेलेटोनिन है। पीनियल बॉडी कहां से कहां तक होती है, कब तक काम करती है, पीनियल बॉडी बच्चों ध्यान रखिए एडोलसेंस तक पाई जाती है हमारे शरीर के अंदर। उसके बाद में पीनियल बॉडी डीजनरेट हो जाती है और एक डस्ट के रूप में कैल्शियम कार्बोनेट के ग्रेन्यूल के रूप में पीनियल बॉडी यहाँ पर उपस्थित होती है, जिसे हम ब्रेन सैंड या ब्रेन डस्ट के नाम से भी जानते हैं। ओके, तो हम इसके काम की बात करें कि पीनियल बॉडी मेलेटोनिन क्या काम करता है, तो ऑप्शन के आधार पर हम देखें influence of the metabolism, pigmentation, menstrual cycle, our defence capacity. बिल्कुल उपापचय से संबंधित है, रंजकता से संबंधित है, रज चक्र को प्रेरण से संबंधित है, लेकिन सुरक्षा ध्यान रखें यहाँ पर डिफेंस का काम है, यहाँ पर इसके द्वारा नहीं किया जा रहा, इसलिए ये आंसर गलत हो सकता है यहाँ पर। और बहुत अच्छा ही यहाँ पर कार्य नहीं किया जा रहा, लेकिन ज्यादातर ये हम कह सकते हैं उपापचय से संबंधित है, रंजकता से संबंधित है, रज चक्कर का काम कर रहा है, रज चक्कर के प्रेरण से संबंधित है। और हम कह सकते हैं कि हमारे 24 आवर्स है उसकी बायोलॉजिकल रिदम है, उसकी स्थापना करने में ये हार्मोन बच्चों हेल्पफुल होता है। तो ऑप्शन नंबर दो कहता है regulation of the 24 hour diurnal rhythm of the our body, sleep wake cycle, body temperature regulation, इसमें भी यहाँ पर ये हेल्पफुल है। तो हम इस केस में हम कहेंगे ऑप्शन नंबर दो बच्चों हमारा क्या है, एक करेक्ट आंसर के रूप में हम कह सकते हैं, करेक्ट ऑप्शन के रूप में हम कह सकते हैं ऑप्शन नंबर दो है हमारा यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन है। इसके बाद में हम देखें ऑप्शन दो करेक्ट है, ऑप्शन वन भी हमारा करेक्ट है, एनसीईआरटी में यह लिखा हुआ है, सब ये काम कर रहा है। इसके बाद में ऑप्शन नंबर तीन देखें, यहाँ पर है वन और टू बहुत, तो ये हमारा अब बेटर सही हो जाएगा, बहुत वन और टू, तो थर्ड ऑप्शन है वो हमारा करेक्ट आंसर है। इसके बाद में फोर्थ देख लेते हैं, does not oppose the FSH और एलएच, एफएसएच और एलएच हार्मोन का विरोध नहीं करता है। ये एफएसएच हार्मोन है और एलएच हार्मोन है, ये कह रहे हैं इसका विरोध नहीं करता है, बिल्कुल ये नहीं, विरोध करता है, ये ये इसका विरोध करता है, विरोध करता है, इसीलिए भ्रूणीय काल में, इसीलिए चाइल्डहुड में, इसीलिए एडोलसेंस के अंदर हमारे अंदर गैमेटोजेनेसिस की क्रिया नहीं हो पाती, क्योंकि ये एफएसएच का विरोध कर रहा है, एलएच का विरोध कर रहा है, गैमेट का फॉर्मेशन नहीं होने दे रहा है, ये हमारे सेक्सुअल करेक्टर को, सेकेंडरी सेक्सुअल करेक्टर है उसको बनने नहीं दे रहा है। तो ये हमारा ऑप्शन है एमएसएच का ये काम है नहीं है, तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ बच्चों third number, option number third है वो हमारा करेक्ट आंसर है। इसके बाद में हम देखें यहाँ पर सेवंथ नंबर की बात करें, सेवंथ नंबर में यहाँ क्या करेक्ट है, तो सेवंथ नंबर में हम देखेंगे, सेवंथ नंबर में जो हमारा क्वेश्चन यहाँ कह रहा है कि which of the following statement is wrong statement है, तो रॉन्ग स्टेटमेंट में हम देखेंगे कि thyroid gland is largest endocrine gland. Thyroid gland हमारी क्या है कि लार्जेस्ट एंडोक्राइन ग्लैंड है, बिल्कुल लार्जेस्ट एंडोक्राइन ग्लैंड है। इसके बाद में कहेंगे thyroid gland is composed of follicles, बिल्कुल फॉलिकल से कंपोज होती है। Thyroid gland consist of six lobe, नहीं बच्चों सिक्स लोब से नहीं करना है यहाँ, थायराइड ग्लैंड में यहाँ पर सिक्स लोब नहीं होती है, सिक्स लोब का कोई लेना देना नहीं है। राइट पार्ट में और लेफ्ट पार्ट में यहाँ हम कह सकते हैं टू लोब है, फिर टू ऊपर लोब है, टू लोअर लोब है, तो इस तरीके से सिक्स लोब है। ये हमारा एक है रॉन्ग आंसर हो गया, यहाँ पर रॉन्ग बात होगी। तो इसके बाद में रॉन्ग की बात है, रॉन्ग पहचानना है तो ये रॉन्ग हो गया। Thyroid gland secrete T three T four hormone and TCT hormone, बिल्कुल करेक्ट बात है। थायरोक्सिन हार्मोन टी थ्री और टी फोर हार्मोन, जिसे हम कहेंगे थायरोक्सिन हार्मोन, इसका स्राव थायराइड ग्लैंड के द्वारा होता है। और TCT, thyrocalcitonin hormone, also secreted by the thyroid, uh, thyroid gland. Which type of cells found in the thyroid gland that secrete TCT? तो हमारा आंसर होगा सी सेल्स इसके अंदर होती है जो ये हार्मोन स्रावित करती है। तो बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट और कंसेप्चुअल क्वेश्चन है। तो हमारा इसके अंदर रोंग की बात कही है तो रोंग हमारा हो गया यहाँ पर ऑप्शन नंबर थर्ड है हमारा रोंग है इस क्वेश्चन के रिस्पेक्ट में। क्वेश्चन नंबर एट की बात करें, क्वेश्चन नंबर एट यहाँ पर कर रहा है, एट नंबर कह रहा है मैचिंग करनी है, दो कॉलम दिए गए हैं, दोनों कॉलम को हम मैच करेंगे। ये मैच किस तरीके से हम यहाँ पर करेंगे तो अब देखिएगा यहाँ पर दिया गया है हाइपोथैलेमिक, ऑप्शन नंबर वन है hypothalamic hormone, TSH hormone, corticotropin hormone, gonadotropin hormone, MSH hormone. इसको मैचिंग करनी है। हाइपोथैलेमिक हार्मोन इधर कॉलम नंबर दो में दिया है skin, adrenal cortex, thyroid, gonads and pituitary. इसका मीनिंग इसे मैचिंग करके देखेंगे तो हाइपोथैलेमिक हार्मोन कहाँ आते हैं, किसको प्रभावित करेंगे, तो पिट्यूटरी को प्रभावित करेंगे। तो पांच नंबर का मैचिंग ए के साथ में होगा, पांच नंबर, फाइव नंबर है, A five, A five, A five आपके पास में तीन ऑप्शन है, एलिमिनेट हो गया नंबर वन ये है। इसके बाद में TSH, TSH thyroid stimulating hormone, इसकी मैचिंग करेंगे हम थायराइड के साथ में, तो हमारा ये मैचिंग होगी थर्ड ऑप्शन, थर्ड के साथ में, बी की थर्ड के साथ में, बी की थर्ड के साथ में, बी की थर्ड के साथ में, ये बी सेकंड है। ऑप्शन नंबर थ्री हमारा रॉन्ग हो गया। तो अब हमारे पास में ऑप्शन नंबर वन और ऑप्शन नंबर फोर बचा। इसके बाद में देखें कॉर्टिकोट्रोपिन हार्मोन, कॉर्टिकोट्रोपिन हार्मोन बच्चों हमारी एड्रिनल ग्लैंड है, उसका कॉर्टेक्स भाग है वो यहाँ पर है स्रावित करता है, उसको प्रभावित करता है। तो एड्रिनल कॉर्टेक्स है यहाँ पर दो नंबर, तो सी का दो सेकंड है यहाँ पर, सी का सेकंड यहाँ पर है और सी का सेकंड यहाँ पर भी है बच्चों। देखिए माइनर डिफरेंसेस के साथ में एक क्वेश्चन राइट होगा। इसके बाद में डी की बात करें गोनेडोट्रोपिन हार्मोन, गोनेडोट्रोपिन हार्मोन बच्चों किसको प्रभावित करेगा, गोनेड्स जो एफएसएच और एलएच है, ये देखिए यहाँ डी को फोर, तब देखिए डी को फोर बच्चों यहाँ, अब हमारा आंसर निकल गया डी को फोर। इसके बाद में ई एमएसएच, एमएसएच किससे संबंधित है, एमएसएच हमारी स्किन के अंदर कलर प्रोवाइड करवाता है, तो ये संबंधित है यहाँ। तो हमारा ऑप्शन नंबर वन है बच्चों राइट हो गया है यहाँ पर, ऑप्शन नंबर वन है वो हमारा करेक्ट आंसर है। इस तरीके से हम भिन्न भिन्न हार्मोन और भिन्न भिन्न करेक्टरिस्टिक के आधार पर, हमारे कंसेप्ट के क्लैरिटी के आधार पर हम ऐसे क्वेश्चन सही कर सकते हैं। तो इस तरीके से बच्चों देखिए ध्यान रखिएगा, जब कंसेप्ट क्लियर होते हैं तो डेफिनेटली हमारे क्वेश्चन क्या है यहाँ पर राइट होंगे, डेफिनेटली हम बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पर इनको आंसर, इनका आंसर दे पाएंगे। तो ये बात बच्चों मैं यहाँ पर समझता हूँ कि बहुत ही अच्छे तरीके से आप इसको समझ रहे हैं। तो इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ कह रहा है कि which one is following pair of organ includes, निम्नलिखित में अंगों का कौन सा एक जोड़ा केवल अंतःस्रावी ग्रंथि का कार्य करता है। केवल अंतःस्रावी की बात कर रहा है। हमारे शरीर में कुछ ऐसे अंग है, कुछ ऐसी स्ट्रक्चर्स है जो अंतःस्रावी का कार्य तो करती करती है, लेकिन एक विसरल ऑर्गन का कभी काम कर रही है। तो इस केस के अंदर हम देखें, पूछा गया है केवल एंडोक्राइन ग्रंथि का काम करने वाले अंग कौन कौन से हैं। हम कहेंगे थाइमस ग्लैंड और टेस्टीज। बच्चों टेस्टीज दूसरा काम भी करता है, स्पर्म का प्रोडक्शन भी कर रहा है, इसलिए ये आंसर गलत। उसके बाद में एड्रिनल बात सही है लेकिन अंडाशय गलत। इसके बाद में अग्नाशय बात सही है, पैराथायराइड बात यहाँ पर है, अग्नाशय बात है सही है, पैराथायराइड सही है, लेकिन अग्नाशय साथ में एक विसरल का भी काम कर रहा है, इसलिए गलत। इसके बाद में पिट्यूटरी ग्लैंड और पैराथायराइड ग्लैंड है, पीयूष ग्रंथि और पैराथायराइड ग्लैंड है, ये दो ऐसे ग्लैंड है यहाँ पर इस ऑप्शन के आधार पर जो पूर्णतया एक ग्रंथि का काम कर रही है, एंडोक्राइन ग्लैंड का काम कर रही है, हार्मोन का सिक्रीशन का काम कर रही है, हमारे शरीर के अन्य अंगों को रेगुलेशन का काम कर रही है। इसलिए हमारा आंसर क्या होगा, fourth option is correct answer. तो ये हम इस तरीके से बता सकते हैं। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर टेन की बात करें हम, क्वेश्चन नंबर टेन के अंदर हम देखेंगे कि कौन-कौन से यहाँ पर ऑप्शन है जो इस क्वेश्चन को सही बता रहे हैं। तो क्वेश्चन नंबर टेन बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। थाइमस मुख्यतया संबंधित है, thymus is mainly concerned with. Thymus बच्चों हमारी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ग्लैंड है। हमारे मीडियास्टिनम भाग में, हमारे हार्ट के बैक साइड में, डायफ्राम के ऊपर की तरफ थाइमस ग्लैंड पाई जाती है। ये थाइमस ग्लैंड हमारी चाइल्डहुड स्टेज के अंदर, हमारी बाल्यकाल प्रावस्था में वेल डेवलप होती है, सबसे अधिक सक्रिय होती है दस साल से बीस साल के बीच में। लेकिन उसके बाद जैसे जैसे आयु बढ़ती है वैसे वैसे थाइमस ग्लैंड एट्रोफाइड होता होती जाती है, थाइमस ग्लैंड रिड्यूस होती जाती है, थाइमस ग्लैंड कमजोर होती जाती है। लेट आयु के अंदर, लेट एज के अंदर, अधिक आयु में वृद्धावस्था में आते आते ये थाइमस ग्लैंड है वो यहाँ पर खत्म होने लग जाती है। एक डोरी के समान संरचना, अत्यंत पतली संरचना के रूप में रहती है। इसलिए वृद्ध व्यक्तियों के अंदर ये बहुत ज्यादा काम नहीं करती और इसका मेन काम होता है हमारे इम्यून सिस्टम को बूस्ट करना, हमारे इम्यून सिस्टम को अप करना, हमें मजबूत बनाना, हमें रोगों से लड़ने में ताकत देना, शक्ति देना, हमें इस कोरोना जैसी महामारी से लड़ने की शक्ति देने का काम ये थाइमस करती है। तो बच्चों इस प्रकार से विभिन्न रोगों से सुरक्षा करने का काम है। हम वन वर्ड में कहें कि हमारे इम्यून सिस्टम को बनाए रखने का काम थाइमस ग्लैंड करती है। लेकिन जैसे जैसे आयु बढ़ती है तो एजिंग के साथ में ये ग्लैंड खत्म होती जाती है। तो ध्यान रखें, इस तरीके से हम आंसर कर सकते हैं। Regulation of the body temperature गलत बात, immunological function exact correct answer, regulation of body growth wrong, secretion of the thyrotropic hormone wrong. तो हमारा आंसर यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा क्या? Option number two is exactly correct answer. इसके बाद में बच्चों क्वेश्चन नंबर इलेवन पर बात करें हम यहाँ। क्वेश्चन नंबर इलेवन जो है ये यहाँ पर शो कर रहा है क्या, which of the following hormone is are called emergency hormone और fight and flight hormone. Very important question, examiner का बच्चों ये एक फेवरेट क्वेश्चन है यहाँ पर, fight and flight hormone. Fight and flight hormone का मीनिंग है हम फाइट करें, चाहे NEET फाइट करें, चाहे हमारी लाइफ को फाइट करें, इस फाइट को करने में हमें जो शक्ति देने वाला हार्मोन है, हमें ताकत देने वाला हार्मोन है, हमें मजबूत रखने वाला हार्मोन है, वो कौन सा हार्मोन है? वो हम कहेंगे एपिनेफ्रिन हार्मोन है, वो नॉर एपिनेफ्रिन हार्मोन है, वो हमारा ए एन एस सिस्टम है, वो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम है। और वो कौन स्रावित कर रहा है यहाँ पर? एड्रिनल मेडुला स्रावित कर रहा है, जिसे लड़ो और भागो हार्मोन भी कहते हैं, इसे इमरजेंसी हार्मोन भी कहते हैं। जब जब हमें इमरजेंसी आती है, जब जब हमें आपातकालीन अवस्था आती है, तब तब आपके शरीर में एपिनेफ्रिन का लेवल बढ़ता है और आपकी शक्ति को मजबूत करवाता है, शक्ति बढ़ाता है और हम वो कार्य कर जाते हैं। तो ये बात समझ गए होंगे बच्चों। यहाँ पर हम कहेंगे फाइट और फ्लाइट करने वाला जो हार्मोन है तो एडीएच नहीं है, एपिनेफ्रिन है और नॉर एड्रेनालिन है यहाँ पर। तो answer number two is correct answer. Oxytocin ऐसा काम नहीं करता, थाइमोसिन भी ऐसा काम नहीं करता, इसलिए answer number three, option number three, option number four है हमारा रॉन्ग आंसर है। इसी तरीके से हम आगे चले, यहाँ पर आगे चलेंगे तो नेक्स्ट बात करें क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की बात करें। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है? ट्वेल्व नंबर कह रहा है कि adrenal cortex is composed of three layer, okay, then the sequence of the layer from the inside to outside. Adrenal gland का टीएस सेक्शन ले तो इस एड्रिनल ग्लैंड का टीएस सेक्शन की बात करें तो हम देखेंगे कि इसके अंदर एक जनरली हम कहेंगे थ्री लेयर है, इस प्रकार से थ्री लेयर है। थ्री लेयर में सबसे बाहर की जो लेयर है इसे हम कहेंगे जोना ग्लोमेरुलोसा, इसे कहेंगे यहाँ पर जोना पेसिकुलेटा, इसे कहेंगे हम जोना रेटिकुलेटा। क्लियर बच्चों? इसके बीच में हमारा मेडुला पार्ट होता है, कॉर्टेक्स के ये थ्री पार्ट है एड्रिनल। तो पूछ रहा है क्या अंदर से बाहर की तरफ, सबसे अंदर जोना रेटिकुलेटा, इसके बाद में जोना फेसिकुलेटा, इसके बाद में जोना रेगुलेट या ग्लोमेरुलोसा। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, जोना रेटिकुलेरिस, इसके बाद में जोना फेसिकुलेटा, इसके बाद में जोना ग्लोमेरुलोसा। अंदर से पूछ रहा है तो ऑप्शन नंबर टू हमारा करेक्ट हो जाएगा। ये कह रहा है रॉन्ग नंबर वन, ये भी रॉन्ग है, ये भी यहाँ पर रॉन्ग है। तो इस तरीके से हम इसका आंसर यहाँ पर निकाल सकते हैं। इसके बाद में बच्चों क्वेश्चन नंबर है नेक्स्ट देखें, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर है थर्टीन की बात करें, थर्टीन नंबर जो क्वेश्चन है it is very very important और कंसेप्चुअल क्वेश्चन है यहाँ पर। ये तब हम आंसर दे पाएंगे जब हमारा कंसेप्ट क्लियरिटी है, कंसेप्ट में यहाँ पर बिल्कुल क्लियरनेस है, तो इस टाइप के आंसर हम दे देंगे। क्वेश्चन कह रहा है adrenal cortex secrete many hormones commonly called as. अब बात एड्रिनल ग्लैंड की बात आई है। Adrenal gland, there are the adrenal gland divided into two portion, first is adrenal cortex, second is adrenal medulla. Many type of hormones, a group of hormones are secreted by the adrenal cortex. That hormone commonly known as, known as the corticoids hormone. In hormone को हम कहेंगे corticoids, जिसमें मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स, जिसमें ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स, जिसमें सेक्स स्टेरॉइड कॉर्टिकॉइड्स। तो इसमें अब हम कहेंगे कॉर्टेक्स की बात कर रहा है, कॉर्टेक्स तो एपिनेफ्रिन मेडुला के द्वारा स्रावित होता है, इसलिए गलत। कॉर्टिकॉइड्स एग्जैक्ट हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर। नॉरएपिनेफ्रिन ये भी मेडुला स्रावित करता है, सेकंड मैसेंजर का कोई लेना देना नहीं है, इसलिए हमारा आंसर क्या हो जाएगा, corticoids. It is very very important question. इसके बाद में आगे चलेंगे क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन ये कह रहा है कि हमारे अंदर जो रिएक्शंस होती है, मेटाबॉलिक रिएक्शंस होती है, इस मेटाबॉलिक रिएक्शंस के अंदर एक ग्लूकोनियोजेनेसिस एक वर्ड आया है। ग्लूकोनियोजेनेसिस का मीनिंग है, पहले इनका मीनिंग पता होना चाहिए। ग्लूको, ग्लूकोनियोजेनेसिस इसका मीनिंग नॉन कार्बोहाइड्रेट, ध्यान रखिए बच्चों, नॉन, मैं क्या बात कर रहा हूं, नॉन कार्बोहाइड्रेट, नॉन कार्बोहाइड्रेट या हम कह सकते हैं नॉन शुगर सब्सटेंस, ऐसी सब्सटेंस है जिसमें शुगर नहीं है। जैसे क्या हो सकता है, एमिनो एसिड हो सकता है, क्या हो सकता है, फैटी एसिड हो सकता है, क्या हो सकता है यहां पर लैक्टिक एसिड हो सकता है। इनसे हमारा शरीर हमारा लीवर, इनसे हमारी मसल्स, इनसे हमारी हिपेटोसाइट्स, इनसे हमारी एडिपोसाइट्स क्या बना दे, ग्लूकोज बना दे, ग्लूकोज का निर्माण कर दे। इस घटना को, इस इवेंट को, इस मैकेनिज्म को क्या कहेंगे हम? ग्लूकोनियोजेनेसिस कहेंगे। लाइपोलाइसिस जिसमें लिपिड का ब्रेकडाउन हो रहा है, प्रोटियोलाइसिस जिसमें प्रोटीन का ब्रेकडाउन हो रहा है, and inhibition of the cellular uptake. Cellular uptake, इसका meaning cellular uptake and utilization of amino acid. ये सेल है, इस सेल के अंदर है एमिनो एसिड का अपटेक बंद कर दिया, इसके अंदर एमिनो एसिड का यूटिलाइजेशन भी नहीं हो रहा है, सेल के अंदर प्रवेश बंद कर दिया। तो ये काम परफॉर्म बाई परफॉर्म बाई ये काम कौन कर रहा है, ये कौन सा हार्मोन ये काम करेगा, ये जिम्मेदारी किस हार्मोन को दी जाती है? ध्यान रखें बच्चों, ये जिम्मेदारी कौन से हार्मोन को दी जाएगी? तो हमारे शरीर में ये काम करने के लिए अनेक हार्मोन है वो रेस्पॉन्सिबल है ये कार्य करने के लिए। उसमें मेनली कौन सी हार्मोन है, तो कॉर्टिसोल प्रकृति के जो हार्मोन है वो इसी प्रकार का काम करते हैं, जो ग्लूकोनियोजेनेसिस, लाइपोलाइसिस और प्रोटियोलाइसिस और एमिनो एसिड का अपटेक, ये काम सब कौन करवाता है यहाँ? ग्लूकोकॉर्टिकॉइड हार्मोन, जो एक मिनरलोकॉर्टिकॉइड, एक ग्लूकोकॉर्टिकॉइड, एक सेक्स स्टेरॉइड है, एड्रिनल कॉर्टेक्स के द्वारा स्रावित होता है। तो हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर बच्चों क्या 14 के अंदर है आंसर नंबर टू हमारा बच्चों यहाँ पर है करेक्ट आंसर है, आंसर नंबर टू हमारा करेक्ट है। कुछ बच्चे यहाँ पर देखिएगा, यहाँ इंसुलिन के भी यहाँ पर कार्य है, लेकिन इंसुलिन क्या नहीं करता है यहाँ पर? इंसुलिन है वो ग्लूकोज का अपटेक नहीं करवाता, ग्लूकोज का लेवल कम करता है इंसुलिन, इसलिए इंसुलिन हमारा गलत हो गया। इंसुलिन ग्लूकोज के लेवल को कम करता है, यदि इंसुलिन की मात्रा कम हो जाए तो ग्लूकोज का लेवल बढ़ता है, और बढ़ता है तो हम कहेंगे इसे हाइपर हाइपर ग्लाइकोसूरिया के नाम से जानते हैं यहाँ। तो इस प्रकार की घटना यहाँ घटित होगी। एल्डोस्टेरोन मिनरल से रिलेटेड है, एंड्रोजन से मेल सेक्स हार्मोन है, इसलिए ये नहीं होगा। तो हमारा आंसर नंबर टू है वो करेक्ट आंसर है। तो ये इस तरीके से बच्चों हमें इस कंसेप्ट को क्लियर कर सकते हैं। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर 15 क्या कहना चाह रहा है? क्वेश्चन नंबर 15 ये कह रहा है कि which of the following hormones produce anti inflammatory reaction, suppress immune response, stimulate RBC and production and is also involve in the maintaining cardiovascular system and kidney function. बिल्कुल बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट है, एनसीईआरटी की लाइनें है ये, जो हमारे अंदर है प्रतिदाह है, प्रतिरक्षी क्रिया का संदमन, आरबीसी उत्पादन का प्रेरण, हृदय संवहनी तंत्र और वृक्क के कार्यों का नियंत्रण है, कौन सा हार्मोन करता है? तो हम जानते हैं ये काम कॉर्टिसोल करता है, ये काम ग्लूकोकॉर्टिकॉइड करता है, ये काम एड्रिनल कॉर्टेक्स का मध्य भाग करता है। तो हमारा आंसर है डायरेक्ट हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ कॉर्टिसोल। ये सब हमने कंसेप्ट हमने सीखे, इससे हम आंसर निकाल सकते हैं। ये नोर एपिनेफ्रिन नहीं करता, एपिनेफ्रिन नहीं करता, एल्डोस्टेरोन ये काम है नहीं करता है। तो आंसर नंबर टू हमारा बच्चों करेक्ट आंसर है। तो बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें हम 16 नंबर क्वेश्चन ये कह रहा है which of the following hormone does not interact with the intracellular receptor. तो इसमें हमारा आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर हम बात कर रहे थे कैल्सिटोनिन, हमारा आंसर हो जाएगा कैल्सिटोनिन एंड एलएच। तो ये एक ग्लाइकोप्रोटीन हार्मोन है जो बाहर एक्स्ट्रा सेलुलर रिसेप्टर के रूप में ये अपना कार्य करते हैं, इसलिए फोर्थ ऑप्शन हमारा एक राइट आंसर है। Then next question number 17, which of following hormone interact with the heterotetrameric surface receptor? Heterotetrameric surface का मीनिंग क्या है यार? सेल जो है बच्चों ध्यान रखें, सेल की सरफेस पर जो प्रोटीन जो रिसेप्टर है इस प्रकार से टेट्रामेरिक है, यहाँ पर विषम है और साथ में विषम है और चतुष्कीय सतही ग्राही के रूप में यहाँ पर रिसेप्टर का काम कर रहे हैं। तो कौन सा हार्मोन है इसके लिए, कौन सा हार्मोन यहाँ सहायक है? तो ध्यान रखिए थायरोक्सिन है, वो इंट्रासेलुलर है इसलिए नहीं होगा। एल्डोस्टेरोन स्टेरॉइड है इसलिए नहीं होगा। कॉर्टिकॉइड स्टेरॉइड है इसलिए नहीं होगा। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, इंसुलिन हार्मोन है, वो एक हेटेरोटेट्रामेरिक सरफेस रिसेप्टर रखता है, इसलिए एक बहुत ही अच्छा और डेप्थ का क्वेश्चन है बच्चों। ये एग्जामिनर इस टाइप के क्वेश्चन भी कई बार पूछ लेते हैं। जब हमारा सपना है, हमारा ड्रीम है 360 नंबर लाने का, तब बच्चों ऐसे क्वेश्चन भी हमें सोल्व करने पड़ेंगे यहाँ। तो नेक्स्ट हम देखें यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 18 की बात करें, यहाँ 18 नंबर क्वेश्चन यहाँ कह रहा है found the find the odd one out of है। तो उपरोक्त में से एक विषम को छांटिए, कौन सा विषम है, किस आधार पर हम विषम कहेंगे यहाँ। तो देखिएगा इंसुलिन एक हार्मोन है, ग्लूकेगोन एक हार्मोन है, थाइमोसिन एक हार्मोन है, ध्यान रखिएगा ये थाइमोसिन एक हार्मोन है। इसके बाद में रिलैक्सिन एक हार्मोन है, एस्ट्रोजन एक हार्मोन है, प्रोजेस्टेरोन हार्मोन है, सभी हार्मोन गोनाड्स के द्वारा स्रावित होती हैं इसलिए विषम नहीं है। ग्लूकोकॉर्टिकॉइड, मिनरलोकॉर्टिकॉइड और सेक्स हार्मोन सभी हार्मोन स्रावित होते हैं किसके द्वारा, एड्रिनल कॉर्टेक्स के द्वारा, इसलिए विषम नहीं है। नॉरएपिनेफ्रिन और एड्रेनालिन ये मेडुला के द्वारा स्रावित होते हैं इसलिए विषम नहीं है। इंसुलिन और ग्लूकेगोन पेनक्रियाज के द्वारा, थाइमोसिन थाइमस ग्लैंड के द्वारा, इसलिए विषम है। आंसर नंबर एक हमारा क्या हो जाएगा, आंसर नंबर है वन, ऑप्शन नंबर वन हमारा क्या है आंसर या करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। तो बच्चों इस तरीके से हम क्वेश्चन नंबर 18 सोल्व कर सकते हैं। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर 19 की बात करें, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एक, the estrogen is mainly synthesized and secreted by. Estrogen मुख्यतः संश्लेषित किया जाता है और उसके बाद में स्रावित किया जाता है, कौन करता है? तो रेप्चर फॉलिकल इन ओवेरी मुख्यतः की बात कही है, फॉलिकल करते हैं, रेप्चर फॉलिकल भी करते हैं, लेकिन उससे और मेनली कौन करता है? तो कार्पस ल्यूटियम ये भी करता है, लेकिन मेनली नहीं। Granulosa cell of the growing ovarian follicle, बिल्कुल आपका बच्चों करेक्ट आंसर है यहाँ पर। और लीडिंग सेल ये नहीं करती यहाँ, तो हम कहेंगे कार्पस ल्यूटियम ये मुख्यतः प्रोजेस्ट्रोन रिलीज करता है, इसलिए नहीं होगा। रेप्चर होने के बाद में यहाँ पर कार्पस ल्यूटियम बनेगा, इसलिए ये प्रोजेस्ट्रोन का मेन सोर्स है, इसलिए नहीं होगा। तो मेनली जो ग्रोइंग फॉलिकल्स बनते हैं, primary follicle, secondary follicle, tertiary follicle, Graafian follicle, ये एस्ट्रोजन का स्रावित करने का मेन सोर्स है, मुख्यतः इसके द्वारा स्रावित किया जाता है। इसलिए हमारा आंसर क्या हो जाएगा, थर्ड नंबर जो ऑप्शन है ये हमारा करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद में next, a hormone not involve in the sugar metabolism, कौन सा हार्मोन ऐसा है जो शुगर मेटाबॉलिज्म में अपना शुगर उपापचय में भाग नहीं लेता है? तो ध्यान रखें ग्लूकेगॉन बिल्कुल भाग लेता है, जो ग्लाइकोजन को, जो क्या कर रहा है, ग्लाइकोजन जो है इस ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में बदलने का काम कर रहा है, इसलिए लेता है। कौन? ग्लूकेगॉन। कोर्टिसोल बिल्कुल काम करता है, अभी हमने बात की थी ग्लूकोनियोजेनेसिस का काम करवा रहा है। एल्डोस्टेरोन बिल्कुल नहीं करता, एल्डोस्टेरोन है वो सोडियम आयन और पोटेशियम आयन के मेंटेनेंस में सहायक है यहाँ पर, इसलिए शुगर मेटाबॉलिज्म में भाग नहीं लेने वाला हार्मोन हमारे पास में कौन सा हुआ? एल्डोस्टेरोन, जो मिनरल कॉर्टिकॉइड हार्मोन का एक प्रकार है, मिनरल कॉर्टिकॉइड हार्मोन के समूह के अंदर पाए जाने वाला हार्मोन है जो एड्रिनल कॉर्टेक्स से स्रावित करता है। इसके बाद में नेक्स्ट बच्चों क्वेश्चन नंबर है यहाँ पर 21 की बात करें, फिर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने लेके आए हैं। तो ये कह रहा है atrial natriuretic hormone ANF secreted by the atrial wall of our heart has exactly the opposite function. हमारे हृदय की आलिंद की भित्ति के द्वारा एएनएफ स्रावित होता है, इसके विपरीत कार्य है जोना ग्लोमेरुलोसा द्वारा स्रावित कौन सा हार्मोन है जो इसके विपरीत कार्य करता है? तो of this hormone secreted by zona जोना ग्लोमेरुलोसा के द्वारा स्रावित हार्मोन एल्डोस्टेरोन हार्मोन होता है, अभी बताया। ये सोडियम और पोटेशियम का मेंटेन रखता है। यहाँ पर सोडियम एल्डोस्टेरोन ज्यादा होगा तो सोडियम अब्जॉर्ब होगा, ऑब्जर्व होगा तो बीपी बढ़ेगी, यहाँ पर बीपी इंक्रीज होती है तब हमारा एएनएफ रिलीज होता है। एएनएफ क्या करेगा, हमारी बीपी को डिक्रीज करने में हेल्प होता करेगा। यहाँ तो कई बार पूछ लिया जाता है क्वेश्चन कि एएनएफ स्रावित कब होता है, जब बीपी बढ़ती है, जब बीपी इंक्रीज होती है तब क्या है एएनएफ स्रावित होता है। तो इसलिए एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर हो गया, हम इसका आंसर दे सकते हैं। क्या ऑपोजिट की बात कर रहे हैं तो यहाँ एल्डोस्टेरोन हार्मोन हमारा आंसर हो जाएगा। इसके बाद में नेक्स्ट है gastrin hormone, secretin hormone, cholecystokinin hormone and gastric inhibitory peptide are major peptide hormone secreted by. ये सभी बच्चों हार्मोन जो है वो पाचन तंत्र के द्वारा स्रावित होने वाले हार्मोन है, जिसमें कहा गया गैस्ट्रिन हार्मोन स्टोमक के द्वारा स्रावित होता है, secretin hormone, cholecystokinin hormone and gastric inhibitory hormone हमारे इंटेस्टाइन के द्वारा स्रावित होता है, इसलिए हम कहेंगे ओनली स्मॉल इंटेस्टाइन हमारा गलत हो जाएगा। जीआईटी बिल्कुल एग्जैक्ट हमारा राइट आंसर है, जीआईटी के द्वारा, अग्नाशय के द्वारा रॉन्ग आंसर, ओनली स्टोमक के द्वारा रॉन्ग ऑप्शन है, तो हमारा ऑप्शन नंबर टू है वो एक बहुत ही अप्रोप्रिएट सही आंसर है, जिसके द्वारा हम यहाँ पर चार मार्क्स है, फोर मार्क्स प्राप्त कर सकते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आया। नेक्स्ट क्वेश्चन हम कहेंगे जो एक मैचिंग का क्वेश्चन है, किस प्रकार से मैचिंग करके हम यहाँ पर आंसर दे सकते हैं। तो मैचिंग की बात करें तो match the column first and column second, यहाँ किस प्रकार से हम यहाँ पर इसको मैच करेंगे। कॉलम फर्स्ट क्या कहना चाह रहा है, peptide, polypeptide, protein hormones, second steroid, third iodothyronine, fourth amino acid derivative. इसका मैचिंग करें यहाँ पर option number first, second, third और फोर्थ के साथ। पहला कह रहा है एपिनेफ्रिन, नॉर एपिनेफ्रिन, तो ये बच्चों हमें पता है एमीन नेचर के हार्मोन है जो एमिनो एसिड के डेरिवेटिव से बने, तो डी को मैच करेंगे हमें वन के साथ में। इसके बाद में टी थ्री और टी फोर हार्मोन है, ये थायराइड के द्वारा स्रावित होने वाले हार्मोन है। कोर्टिसोल, टेस्टोस्टेरोन है, वो स्टीरोइड हार्मोन है, तो बी को मैचिंग कर लेंगे हमें तीन के साथ। ध्यान रखिए बच्चों, इसके बाद में हम कहेंगे यहाँ पर हाइपोथैलेमिक हार्मोन की बात करेंगे। यहाँ हाइपोथैलेमिक हार्मोन कौन से होते हैं? जो प्रोटीन और पॉलीपेप्टाइड हार्मोन है। बीच में T three T four hormone है जिसे आयोडोथायरोनिन हार्मोन है, जो आयोडीन से बने हुए हार्मोन है, इसको आयोडोथायरोनिन हार्मोन कहेंगे। तो मैचिंग हमने किया इस प्रकार से, हम कह सकते हैं ऑप्शन नंबर वन को फोर के साथ में, ये आपकी बात सही है। स्टीरोइड हार्मोन है थर्ड के साथ में यहाँ पर है, वन को फोर के साथ में, तो अब हमारा ये भी सही है। यहाँ बी को थर्ड के साथ में, सी आयोडोथायरोनिन सेकंड के साथ में, ये बात सही है। एमिनो एसिड डेरिवेटिव हम कहेंगे एमिनो एसिड डेरिवेटिव प्रकार के वन के साथ में, डी को वन के साथ में, तो हमारा एग्जैक्ट करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सेकंड ऑप्शन है वो हमारा करेक्ट आंसर होगा। तो बच्चों इस तरीके से हम एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सोल्व कर सकते हैं, एक इंपॉर्टेंट आंसर हम बता सकते हैं। तो ये हमारा बहुत ही एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर है, हम सोल्व कर सकते हैं। सेकंड नंबर ऑप्शन हमारा एक राइट आंसर है। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी फोर है, आगे देखें हम ट्वेंटी फोर है, बहुत ही छोटा सा एक कंसेप्चुअल क्वेश्चन है। कंसेप्चुअल क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है ट्वेंटी फोर है, ये कह रहा है कि हमारे जो सेकंड मैसेंजर के रूप में काम करने वाला कौन सा निम्न में से केमिकल है, which of the following is not second messenger. Second messenger नहीं है यहां पर बात की। तो पहले बात करेंगे कौन कौन है सेकंड मैसेंजर है में बात करेंगे सी ए एम पी है वो है, I P three यहाँ पर है, कैल्शियम आयन यहाँ पर है, क्या नहीं है, टी फोर नहीं है। टी फोर किसको कहेंगे? थायरोक्सिन को कहेंगे। T three T four thyroxine को कहेंगे। थायरोक्सिन सेकंड मैसेंजर नहीं है, एक हार्मोन है, इसलिए हमारा आंसर क्या हो गया इसमें, करेक्ट आंसर हो गया फोर्थ ऑप्शन है हमारा करेक्ट आंसर है। इसके बाद में फिर बच्चों देखिएगा हमारे पास में नेक्स्ट क्वेश्चन एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, which hormone bind to intracellular receptor. फिर एक हार्मोन है, यहाँ पूछा गया है कि इंट्रासेलुलर रिसेप्टर से कौन बाइंड होता है, तो मैंने कहा स्टेरॉइड हार्मोन और इसके साथ में थायरोक्सिन हार्मोन बाइंड होता है। थायरोक्सिन को टी थ्री और टी फोर भी हम कहते हैं यहाँ पर। तो इंसुलिन नहीं बाइंड होता है, एक्स्ट्रा सेलुलर है, जी एच भी एक्स्ट्रा सेलुलर है, टी फोर आपका आंसर यहाँ पर करेक्ट हो गया। थर्ड कैल्सिटोनिन भी यहाँ पर प्रोटीनियस हार्मोन है, एक्स्ट्रा सेलुलर है, तो ये भी बाइंड नहीं होता। तो इंट्रासेलुलर न्यूक्लियस के अंदर कौन बाइंड होता है, किसका यहाँ पर है रिसेप्टर, इसका कहाँ पाया जाता है न्यूक्लियस में, किसका, टी फोर का। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, टी फोर। ओके बच्चों, मैं होप कर सकता हूं कि आप बहुत अच्छी तरह इस कंसेप्ट्स को इनको समझ रहे हो, इन सॉल्यूशन को समझ रहे हो, और पूरा का पूरा चैप्टर जो कंसेप्चुअल चैप्टर है इस जो पेपर के माध्यम से आपका सही हो रहा है, आपका कंसेप्ट क्लियर हो रहा है और आगे आने वाली एग्जाम में आप बहुत अच्छी तरह इस टॉपिक से संबंधित क्वेश्चन आप सॉल्व कर पाओगे। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन, फिर एक मैचिंग का क्वेश्चन आ गया है। यहाँ मैचिंग की बात कर रहा है तो इस मैचिंग के द्वारा कई कंसेप्ट हम क्लियर कर लेते हैं। देखिएगा कॉलम वन, कॉलम टू और कॉलम थर्ड, हम इसकी मैचिंग करें यहाँ किसके साथ में। एक तरफ देखिए हार्मोन के नाम दे रखे हैं, thyroxine hormone, melatonin hormone, ADH hormone, FSH hormone. Second में यहाँ पर कह रहा है मैचिंग में कोई भी इफेक्ट दे रखा है, यहाँ पर टारगेट सेल पर इफेक्ट दे रखा है, ये इफेक्ट है related to the daily rhythm, regulated metabolism. Third यहाँ पर है ग्लैंड का नाम दे रखा है कि कौन सी ग्लैंड किसके साथ में मैच कर रही है। तो अब बच्चों हम यहाँ पर क्या कहेंगे, सबसे पहले हम बात करेंगे थायरोक्सिन जो है, थायरोक्सिन हार्मोन संबंधित है थायराइड हार्मोन के साथ में, थायराइड ग्लैंड के साथ। तो अब आप देखिएगा एक नंबर एक मैचिंग है किसके साथ, क्यू के साथ। बी में हम देखेंगे कि थायरोक्सिन किससे संबंधित है, उपापचय से संबंधित है, तो आपका एक नंबर के साथ में ऑप्शन आ जाएगा बी क्यू। अब बी क्यू देखिएगा, एक नंबर के साथ में बी क्यू यहां पर भी है, ये नहीं है, इसको एलिमिनेट कर दिया, ये यहां पर भी है, यहां पर भी है, यहाँ। इसके बाद सेकंड ऑप्शन लेंगे मेलेटोनिन, दो नंबर, दो नंबर है मेलेटोनिन क्या करता है, मेलेटोनिन हार्मोन पीनियल बॉडी के द्वारा स्रावित होता है और हम अभी सीख के गए हैं कि 24 घंटे के दौरान होने वाली बायोलॉजिकल जो क्लॉक है उसका नियंत्रण करता है। तो related to the daily rhythm बिल्कुल सही है। कौन स्रावित कर रहा है, पीनियल बॉडी, तो दो का एक नंबर सही है। दो की मैचिंग किसके साथ में है, पी के साथ में मैचिंग है। सेकंड एपी, सेकंड एपी कहाँ हो गया आपका, ये सेकंड एपी है, सेकंड एपी ये नहीं है इसलिए ये एलिमिनेट हो गया। सेकंड एपी ऑप्शन नंबर एक और चार में कोई सा भी हो सकता है। इसके बाद में हम थर्ड की बात करें, ADH hormone. ADH hormone boost water absorption, बिल्कुल सही बात है, वाटर का अवशोषण बढ़ाता है, प्रेरित करता है डीसीटी के अंदर। कहां से आता है, हाइपोथैलेमस से आता है। तो हम क्या कहेंगे, थर्ड का सी और आर की बात करेंगे। तो तीसरा हम देखें, तीसरा में सी और आर यहां पर है, यहाँ डी आर है, इसलिए गलत हो गया, तो हमारी ये बात राइट, तो ऑप्शन चार अपने आप राइट है। तो हम कहेंगे ऑप्शन नंबर वन है, ये हमारा एक एक करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाता है। ऑप्शन नंबर वन हमारा एक करेक्ट आंसर होता है। तो इस प्रकार से हम बच्चों बता सकते हैं कि क्वेश्चन नंबर जो 26 है, it is very very important question यहाँ देखिएगा। तो इसके द्वारा हम यहाँ पर देखेंगे चार प्रकार के ग्लैंड के कंसेप्ट है, हम इसे समझ सकते हैं। तो इसी के बाद में इसी सीरीज में क्वेश्चन नंबर 27 की बात करें, 27 नंबर क्वेश्चन है, ये भी अपने आप में एक बहुत ही अच्छा कंसेप्ट यहाँ पर बनाता है। इस कंसेप्ट के द्वारा हम एंडोक्राइन के कंसेप्ट के द्वारा क्वेश्चन नंबर है जो 27 है, इसे हम समझ सकते हैं। क्या कहना चाह रहा है, what is true about the calcitonin hormone. Calcitonin hormone बच्चों में ध्यान रखना है, पहली बात तो कि ये आया कहां से है। कैल्सिटोनिन हार्मोन की बात कर रहा है ये, ये आया कहां से है, कैल्सिटोनिन के बारे में सत्य क्या है। तब देखिएगा थायरोक्सिन ग्लैंड एक टी थ्री हार्मोन स्रावित करती है, एक टी फोर हार्मोन स्रावित करती है। इसके बाद में एक टी सी टी थायरोकैल्सिटोनिन स्रावित करती है, जो करता क्या है, कैल्शियम उपापचय से संबंधित है, जो एंटागोनिस्टिक है पीटीएच के साथ में, पैराथायराइड हार्मोन का विपरीत काम कर रहा है, विरोधी है ये। पैराथायराइड हार्मोन क्या करेगा, कैल्शियम आयन को बोन से निकाल के ब्लड में डालेगा, ये ब्लड से कैल्शियम आयन को वापस बोन में ले जाएगा। तो इस प्रकार से हम कहेंगे कि कैल्शियम का मेटाबॉलिज्म, कैल्शियम की ब्लड के अंदर पीटीएच और टीसीटी दोनों मिलके बैलेंस बनाने का काम कर रहे हैं। तो हम क्या कहेंगे यहाँ कैल्सिटोनिन के संबंध में क्या सही है, कौन सा सत्य है? It is release from thyroid gland, बिल्कुल सही बात है। पैराथायराइड ग्लैंड के द्वारा स्रावित, गलत बात है। कंटेन आयोडीन, गलत बात है। स्टेरॉइड हार्मोन, गलत बात है। आपका आंसर क्या हो जाएगा, option number first is exactly correct answer. तो ये हम आंसर तब इतने इजी कर पाते हैं जब हमारे एक एक ग्लैंड के एक एक हार्मोन के कंसेप्ट क्लियर हो। इसके बाद में नेक्स्ट बात करें क्वेश्चन नंबर 28 है। 28 यहां पर कहना चाह रहा है, ये आपसे ये कहना चाह रहा है कि which of the following hormone are not synthesized by anterior pituitary. अग्र पीयूष के द्वारा कौन सा हार्मोन सिंथेसिस नहीं होता है। हमने स्टार्टिंग में बात की थी कि अग्र पीयूष कौन कौन से हार्मोन स्रावित करती है, तो एफएसएच का स्राव किया जाता है, एलएच का किया जाता है, ओटी का और एडीएच का स्राव अग्र पीयूष नहीं करती है, तो हमारा करेक्ट आंसर हो गया। एसीटीएच और एमएसएच स्रावित करती है, टीएसएच और पीआरएल कराती है, तो OT, OT for oxytocin, ADH for antidiuretic hormone, इसका संश्लेषण हाइपोथैलेमस करता है, संग्रहण न्यूरोहाइपोफाइसिस, या पोस्टीरियर पिट्यूटरी करती है। तो इस तरीके से हम बता सकते हैं ऑप्शन नंबर टू हमारा यहाँ पर क्या होगा, करेक्ट होगा। इसके बाद में बच्चों आगे देखें हमें फिर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बनता है। तो नेक्स्ट हम देखेंगे कि किस प्रकार से हमारे अंदर है क्वेश्चन नंबर 29 है, कह रहा है कि एक टेम्परेरी एंडोक्राइन ग्लैंड के रूप में पाई जाती है। तो टेम्परेरी एंडोक्राइन ग्लैंड के रूप में बच्चों ऐसी ग्लैंड्स जो हार्मोन स्रावित कर रही है लेकिन एक अस्थायी रूप से बनती है और उस अवस्था के पश्चात वो ग्लैंड डैमेज हो जाती है, नष्ट हो जाती है, इसे हम कहेंगे टेम्परेरी एंडोक्राइन ग्लैंड। कौन है? कार्पस कार्डियकम नहीं है बच्चों। कार्पस एल्बिकेंस ये डैमेज कार्पस ल्यूटियम है, ये भी नहीं है। कार्पस ल्यूटियम बच्चों बिल्कुल करेक्ट आंसर। ओवुलेशन के पश्चात ग्राफियन फॉलिकल्स रैप्चर होता है तो ओवम बाहर निकल जाएगा एलएच की उपस्थिति में। इसके बाद में बचने बची रहने वाली संरचना है उसमें पीले रंग की कणिकाएं बनती है, इसे कहेंगे ल्यूटियल ग्रेन्यूल्स। यहां पर है हम मान लो ये ग्राफियन फॉलिकल है, इसके अंदर ये ओवम है, एलएच आया, एलएच के प्रभाव से ये यहाँ पर रैप्चर हुआ, रैप्चर होने से ओवम सेकेंडरी oocyte जो था बाहर हो गया। इसके बाद में बनी हुई संरचनाएं हैं जिसमें कुछ पीले रंग की कणिकाएं बनती है, ऐसी संरचनाओं को कार्पस ल्यूटियम कहेंगे। कार्पस ल्यूटियम में एक एंडोक्राइन का काम कर रही है। इसके द्वारा प्रोजेस्ट्रोन का स्राव होगा, इसके द्वारा एस्ट्रोजन का स्राव होगा। कब तक होगा? जब तक इसका निषेचन नहीं होगा। इसका निषेचन नहीं हो रहा है तो ये कार्पस ल्यूटियम है ओवुलेशन के बाद लगभग दो वीक तक बना रहेगा और एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रोन स्रावित करता रहेगा। लेकिन यदि ओवुलेशन नहीं हुआ तो corpus luteum degenerate into the corpus albicans, then next menstrual cycle will be start. तो ये कहानी है यहां पर। अब मान लो यहां पर निषेचन हो जाता तो कार्पस ल्यूटियम को बनाए रखने का काम प्रारंभिक तौर पे एलएच करता और लगातार कार्पस ल्यूटियम है वो प्रोजेस्ट्रोन और एस्ट्रोजन स्रावित करता रहता प्रेगनेंसी के प्रथम तीन महीने तक अत्यधिक मात्रा में अपने जो ओवेरियन हार्मोन है वो स्रावित करता रहता, अदरवाइज ये कार्पस ल्यूटियम नष्ट हो जाता। इसलिए हम क्या कहते हैं, इसे एक टेम्परेरी एंडोक्राइन ग्लैंड कहते हैं। ओके, मैं होप कर सकता हूं कि ये कंसेप्ट भी आपकी समझ में आया है। इसके बाद में नेक्स्ट एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर है जिसे हम कहेंगे G N R H a hypothalamic hypothalamic hormone जो नीडेड है in the reproduction act on. GnRH एक हाइपोथैलेमिक हार्मोन है जो जनन में आवश्यक है। ये क्रिया कहाँ करेगा, किस पर करेगा, तो ध्यान रखिए बच्चों, हाइपोथैलेमिक जितने भी हार्मोन है जीएनआरएच ये स्रावित होगा, ये पीयूष ग्रंथि में आएगा, जीएनएच पर काम करेगा, जीएनएच यहां पर स्रावित करेगा एफएसएच और एलएच, ये दोनों जाएंगे गोनड के ऊपर और गोनड के अंदर, और गोनड के अंदर मेल और फीमेल दोनों गोनड में अपने अलग अलग यहाँ पर फंक्शन करते हैं। तो इस प्रकार से हम कहेंगे anterior anterior pituitary gland and stimulate stimulate secretion of LH and FSH। बिल्कुल सही बात है ये। Posterior no, posterior no, anterior pituitary gland stimulates secretion of LH and OT. LH का तो करता है लेकिन ओटी का नहीं करता, ऑक्सीटोसिन का नहीं करता, इसलिए बच्चों ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है ये हमारा यहाँ पर करेक्ट आंसर होता है। हम इस तरीके से इसे समझ सकते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर आता है बच्चों, ये रिसेप्टर से लिया गया क्वेश्चन है। यहाँ रिसेप्टर के केस में हम यहाँ पर बता सकते हैं कि एक डायग्राम एनसीईआरटी के अंदर डायरेक्ट दे रखा है और इस डायग्राम में विभिन्न संरचनाएं दे रखी है, वो क्या बता रही है। ईयर का एक डायग्राम आपके सामने है। ईयर के अंदर आप देखिए ए बी सी डी आपसे पूछ रहा है कि ए क्या प्रेजेंट कर रहा है, बी क्या रिप्रेजेंट कर रही है, सी क्या रिप्रेजेंट कर रही है, डी क्या रिप्रेजेंट कर रही है। ए हमारे पास में हम कहेंगे उस डायग्राम का परीक्षण करें तो ए क्या है, तो ए बच्चों एक बोन है जिसे कहेंगे हम टेम्पोरल अस्थि। इसके बाद में बी क्या दे रखा है यहाँ पर है, सी क्या दे रखा है और डी क्या दे रखा है यहाँ। तो ए टेम्पोरल बोन की बात कह रहा है, बी कह रहा है ये मेलियस, सी कह रहा है इनकस, डी कह रहा है ये स्टेप्स या स्टेपीज प्रकार की अस्थि। तो हम यहाँ पर कहेंगे बी मेलियस कह रहा है, बी ये मेलियस है, सी है क्या कह रहा है यहाँ पर है इनकस कह रहा है, बिल्कुल सही बात है। डी क्या कह रहा है स्टेप्स। तो बच्चों हमारा कान की अस्थियों को याद करने का एक सूत्र है मिस, मेलियस, इनकस और स्टेपिस, इनके बारे में यहाँ पर दर्शाया गया है, इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर एक ही करेक्ट हो जाएगा। फिर कह रहा है दो करेक्ट इसलिए नहीं है, ये टिम्पेनिक झिल्ली ना, पिन्ना ना, यूस्टेकियन नलिका नो, इसलिए हमारा ऑप्शन फर्स्ट है यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद में फिर एक और इम्पोर्टेंट यहाँ डायग्राम का, डायग्राम से संबंधित यहाँ क्वेश्चन दिया गया है। ये यहाँ पर बता रहा है कि किस प्रकार से इसमें ए बी सी डी है उसके द्वारा हम प्रदर्शित करेंगे। हमारे ईयर में कोकलिया का टीएस काट लिया और उस कोकलिया के टीएस काट का अध्ययन करें, ए से डी पहचाने, तो ए बच्चों scala vestibuli, B scala media, C scala tympani, D यहां पर बेसिलर मेम्ब्रेन है। जब हमें ये डायग्राम में बहुत अच्छी तरह इस काट को हमने पढ़ रखा है तो हमें इसमें पहचानना है हमें। ए क्या कह रहा है स्केला वेस्टिबुलाई, बी कह रहा है स्केला मीडिया, सी कह रहा है स्केला टिम्पेनाई, डी कह रहा है इसका बेसिलर मेम्ब्रेन आधारी झिल्ली। तो हमारा ऑप्शन नंबर वन है वो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ इस तरीके से हम डायग्राम को देखते हुए इसका आंसर है अच्छी तरह देख सकते हैं। इसलिए बच्चों एनसीईआरटी के जो डायग्राम है वो भी अपने आप में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पर क्वेश्चन बनाते हैं। तो हम इस तरीके से क्वेश्चन नंबर थर्टी टू को सॉल्व कर सकते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट फिर यहाँ पर रिसेप्टर का एक क्वेश्चन है जो एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बनता है। इसमें यहाँ पर बताया जा रहा है कि किस प्रकार से एक बैंगनी लाल रंग का रोडोप्सिन वर्णक जो मानव नेत्र के प्रकाश संवेदी कोशिकाएं शलाका में पाया जाता है, ये किससे व्युत्पन्न व्युत्पन्न है। आई की संरचना हम पढ़ते हैं। इस आई के अंदर है आप देखोगे कि तीन लेयर है, एक आउटर लेयर, एक मिडल लेयर, एक इनर लेयर है। इनर लेयर को हम कहेंगे यहाँ पर है रेटिना। रेटिना में दो प्रकार की सेल है, एक सेल को हम कहते हैं यहाँ पर है रोड सेल, दूसरी सेल को हम कहते हैं यहाँ पर कॉन सेल। रोड सेल के अंदर क्या होता है, रोडोप्सिन। रोडोप्सिन किसका व्युत्पन्न है, यहाँ पर ध्यान रखिए विटामिन ए का व्युत्पन्न है, इसलिए हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, विटामिन ए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से बच्चों इसे हम सीख सकते हैं, समझ सकते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट यहाँ पर एक और रिसेप्टर का क्वेश्चन है, तो एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूर्व एग्जाम में इस तरीके का एक क्वेश्चन आया हुआ भी है यहाँ। In human eye the photo sensitive compound is composed of, प्रकाश संवेदी यौगिक है वो बना होता है, किससे बना होता है, तो गुएनोसिन से नो, ट्रांसड्यूसिन से नो, ऑप्सिन और रेटिनोल, ऑप्सिन तो सही है, रेटिनोल से नो, ऑप्सिन और रेटिनल आपका एग्जैक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। इसलिए हम हमारा ऑप्शन नंबर फोर है बच्चों एक करेक्ट आंसर, करेक्ट ऑप्शन है जो ये बताता है कि हमारा विटामिन ए हमारा फोटो सेंसिटिव कंपाउंड है वो इससे बना होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव पे आगे देखते हैं बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, which of the following is not a organised endocrine body. निम्न में से कौन सी सुनियोजित अंतःस्रावी ग्रंथि नहीं है? ऑर्गेनाइज अंतःस्रावी ग्रंथि की बात करेंगे बच्चों, यहाँ पर ध्यान रखें कि किस प्रकार से यहाँ सुनियोजित ग्रंथि यहाँ नहीं है। तो हम यहाँ पर देखेंगे कि पिट्यूटरी ग्लैंड है एक ग्लैंड है, हार्ट एक स्ट्रक्चर है हमारी जो विसरल ऑर्गन के रूप में, एक वाइटल ऑर्गन रूप में जाना जाता है। इसके बाद में थाइमस एक ग्लैंड है और गोनड एक ग्लैंड है। तो ये सभी ऑर्गेनाइज एक ग्लैंड के रूप में माना जाता है, लेकिन हार्ट एक क्या है यहाँ पर एक विसरल ऑर्गन के रूप में माना जाता है, इसलिए कम्प्लीटली हम इसको एंडोक्राइन ग्लैंड नहीं कह सकते। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा बेटो, आंसर नंबर टू है वो यहाँ पर एक करेक्ट आंसर है। तो इस तरीके से हम यहाँ पर बता सकते हैं। तो ये बात बच्चों हमारे समझ में आई यहाँ पर। इसके बाद में नेक्स्ट हम देखें क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स के अंदर हम बात करें यहाँ पर, तो थर्टी सिक्स नंबर जो क्वेश्चन है ये यहाँ पर बता रहा है कि gonadotropin release hormone is transferred in anterior pituitary by the. अग्र पीयूष में जनन प्रेरक हार्मोन का स्थानांतरण कैसे होता है? तो बच्चों कंसेप्ट हमने पढ़ा था कल, आपने हमने पूर्व जो क्वेश्चंस थे उसमें इसका कंसेप्ट पढ़ा कि अपर हमारे ब्रेन के अंदर हाइपोथैलेमस है, यहाँ पर ये हमारा हाइपोथैलेमस है, हाइपोथैलेमस यहाँ पर जुड़ा रहता है हमारे पिट्यूटरी ग्लैंड के साथ में। अब हाइपोथैलेमस में जो न्यूरॉन है, आप जानते हो बच्चों ये न्यूरॉन हाइपोथैलेमस में ये जो न्यूरॉन है यहाँ पर कुछ हाइपोथैलेमिक हार्मोन रिलीज करते हैं। ये हाइपोथैलेमिक हार्मोन इसके अंदर किस क्रिया के द्वारा, किस संरचना के द्वारा अंदर आएगा? तो आप सब जानते हैं कि हाइपोथैलेमस और अग्र पीयूष ग्रंथि एंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड एक दूसरे के साथ में कनेक्ट रहती है एक पोर्टल सिस्टम के द्वारा। इस पोर्टल सिस्टम को हम कहेंगे हाइपोफाइशियल पोर्टल सिस्टम में। तो हाइपोफाइशियल पोर्टल सिस्टम क्या कर रहा है यहाँ, तो इसके हाइपोथैलेमिक जितने भी हार्मोन है इन हार्मोन को transfer into the pituitary. Pituitary में भी which part of the pituitary, तो हमारा आंसर आएगा एंटीरियर पिट्यूटरी है, इसके अंदर बच्चों ट्रांसफर हो रहा है। तो इस प्रकार से ये कनेक्शन है हाइपोथैलेमस और हमारी अग्र पीयूष के बीच में, जिसका नाम दिया जाता है हाइपोफाइशियल पोर्टल वेन कहा जाता है। तो इस बेस पे हम आंसर निकाल सकते हैं। हमारा फर्स्ट ऑप्शन है यहाँ पर लेफ्ट कोरोनरी आर्टरी हम कहेंगे यहाँ। इसके बाद में सेकंड ऑप्शन यहाँ पर है हमारा, सेकंड ऑप्शन हम कहेंगे हाइपोफाइशियल पोर्टल वेन कहेंगे, तो ये हमारा करेक्ट आंसर है। इसके बाद में थर्ड है axon of the neurosecretory cell, ये नहीं होगा क्योंकि न्यूरो हाइपोफाइसिस के अंदर एंटर करता है। इसके बाद में न्यूक्लियाई ऑफ the hypothalamus, ये भी हम नहीं कहेंगे यहाँ क्योंकि ये क्या कर रहा है, स्थानांतरण की बात कर रहा है कि जनद प्रेरक हार्मोन का स्थानांतरण जो है वो कौन करता है? गोनेडोट्रोपिन जीएनआरएच, जनद प्रेरक हार्मोन मीनिंग जीएनआरएच, इसका स्थानांतरण कौन करता है? तो हाइपोफाइसियल निवाहिका शिरा है वो यहाँ पर करती है अगर पीयूष के अंदर। तो बच्चों ये बात हम यहाँ पर समझ चुके हैं यहाँ कि किस प्रकार से ये ट्रांसफर होता है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बच्चों कह रहा है कि a gland, a gland called clock of the ageing, तो किस प्रकार से एक एजिंग के रूप में जाना जाता है, that gonadally that gradually reduce and degenerate in the ageing. एक ग्रंथि जिसे वृद्धावस्था की घड़ी कहते हैं, जो वृद्धावस्था के साथ निरंतर बच्चों हासिल होती जाती है। तो ये कंसेप्ट भी हमने बात की थी कि हमारे अंदर एक ऐसी ग्लैंड है जिसे थाइमस ग्लैंड कहेंगे। थाइमस ग्लैंड प्रारंभिक अवस्था में चाइल्डहुड स्टेज के अंदर वेल डेवलप होती है, लेकिन जैसे जैसे आयु बढ़ती जाती है लेट एज के दौरान ये हासिल होती जाती है, रिड्यूस होती जाती है, इसलिए इसे एजिंग क्लॉक के नाम से भी जाना जाता है या क्लॉक ऑफ एजिंग के नाम से भी जानते हैं। तो डायरेक्ट यहाँ पर आंसर आता है थाइमस ग्लैंड। तो आपका आंसर नंबर है यहाँ पर ऑप्शन जो टू है वो आपका करेक्ट आंसर होगा। तो इस तरीके से हम यहाँ पर समझ सकते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखें बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन ये कह रहा है in child is a 15 year old है। यहाँ पर बात करें चाइल्ड के अंदर जो 15 वर्ष का एक बच्चा है, the plasma calcium level is diagnose below optimum level, which organ is malfunctioning. तो बच्चों क्या कहना चाह रहा है ये क्वेश्चन कि एक 15 वर्ष का बच्चा है जिसमें प्लाज्मा के अंदर कैल्शियम का लेवल सामान्य से कम पाया गया, निम्न में कौन सा अंग ठीक तरीके से कार्य नहीं कर रहा। तो हम समझ सकते हैं बच्चों कि ये मान लो ब्लड के अंदर प्लाज्मा है, यहाँ पर इस प्लाज्मा के अंदर हमने क्या कहा कि बच्चा कितने साल का है, 15 ईयर का बच्चा है, यहाँ 15 ईयर का बच्चा है, और इस प्लाज्मा के अंदर कैल्शियम लेवल का लेवल है वो बिल्कुल यहाँ पर कम पाया गया। इसका मीनिंग ब्लड के अंदर है कैल्शियम लेवल है वो कम मिला हमें। कैल्शियम को मेंटेन करने का काम, ब्लड में कैल्शियम मेंटेन करने का काम है ये पीटीएच हार्मोन करता है। हमको पता है कि पीटीएच हार्मोन का ये फंक्शन है कि ब्लड में कैल्शियम लेवल को मेंटेन रखे, और पीटीएच का स्राव कौन करता है बच्चों, पैराथायराइड ग्लैंड करती है। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा यहाँ पर, है पीटी पैराथायराइड ग्लैंड है, ये करेक्ट आंसर आ जाएगा। तो इस तरीके से हम बता सकते हैं पैराथायराइड ग्लैंड है वो कैल्शियम के लेवल को यहाँ पर मेंटेन करता है ब्लड में। इसके अपोज करने वाला जो हार्मोन है जिसका नाम दिया था थायरोकैल्सिटोनिन या टीसीटी, आपको पूरा कंसेप्ट में बताया था। तो इस तरीके से हम बच्चों क्रिस्टल क्लियर कंसेप्ट करते हुए आगे बढ़ेंगे तो हमारा चैप्टर क्या बिल्कुल क्लियर होगा। तो इस तरीके से हम बता सकते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट हम बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखें बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 39 है, एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट बनता है। 39 ये कह रहा है कि ऑक्सीटोसिन हेल्प इन, ऑक्सीटोसिन सहायक है, कौन सी क्रिया में ऑक्सीटोसिन सहायक है? तो ऑक्सीटोसिन शॉर्ट में हम कहते हैं बच्चों ओटी हार्मोन। हमारे शरीर के अंदर ओटी कई फंक्शन करता है, जिसमें एक फंक्शन है यहाँ पर मिल्क इजेक्शन का, यहाँ पर फंक्शन है, मिल्क है उसके निकालने में, बाहर इजेक्ट करने में ये हेल्पफुल है। इसके बाद में ये कैसे करता है, ओटी का जो काम है, ओटी के जो रिसेप्टर है हमारी बॉडी की स्मूथ मसल्स है उसके ऊपर इसके रिसेप्टर होती है, स्पेशली हमारे मेमोरी ग्लैंड्स, स्पेशली हमारे है, जो यूट्राइन ग्लैंड है, यूट्राइन मसल्स होती है, उसके मसल्स के ऊपर है इसके रिसेप्टर पाए जाते हैं। तो मेमोरी ग्लैंड की जो एल्वियोलाई के चारों तरफ जो मसल्स है वहां पर ओटी के रिसेप्टर रहते हैं, जो मसल्स को कॉन्ट्रैक्ट करके और मिल्क को बाहर निष्कासित करने में हेल्पफुल है। इसी प्रकार ऑक्सीटोसिन हार्मोन पार्चुरेशन के टाइम में हमारे यूट्राइन जो मसल्स है, यूटेरस की जो मसल्स है, हमारे गर्भाशय की जो मसल्स है, इस मसल्स पर एक्ट होके और पार्चुरेशन की क्रिया या हम कह सकते हैं प्रसव की क्रिया को सुगम बनाता है। प्रसव की क्रिया, अ, में हेल्पफुल है ऑक्सीटोसिन। तो ये दो महत्वपूर्ण काम यहाँ पर फीमेल के अंदर करता है ऑक्सीटोसिन। तो इस बेस पे हम बता सकते हैं बच्चों की क्या हमारा ऑप्शन यहाँ हो सकता है। ओवुलेशन की क्रिया नहीं, ओवुलेशन आपको पता है एलएच हार्मोन करवाता है। इस प्रकार है lactation but not child birth, lactation की बात कर रहा है यहाँ पर तो, बट चाइल्ड बर्थ नहीं करवाता, लैक्टेशन तो करवा रहा है, चाइल्ड बर्थ भी करवा रहा है, इसलिए ये गलत हो गया है। यहाँ पर चाइल्ड बर्थ करवा रहा है बट not lactation, ये बात गलत हो गई। पार्चुरेशन एंड लैक्टेशन ये दोनों बात कर रहा है। पार्चुरेशन का मीनिंग प्रसव की क्रिया, लैक्टेशन का मीनिंग दुग्ध का निष्कासन। तो ये दोनों काम में ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है वर्क का ऑक्सीटोसिन का, याद रखें। एग्जामिनर का फेवरेट क्वेश्चन है ये, पूछा जाता है एग्जामिनर, पूछा जाता है या एग्जाम के अंदर, NEET के अंदर डायरेक्टली क्वेश्चन आता है, है कि ऑक्सीटोसिन या ओटी हार्मोन है वो हमारी बॉडी के अंदर क्या है, वो कौन सी क्रिया में सहायक है। तो इन दो क्रियाओं में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल अपना अदा करता है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, फोर्थ आंसर है हमारा, एक करेक्ट आंसर हो जाएगा। फोर्थ ऑप्शन दे रखा है हमारा, ये एक, एक करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर। तो इस तरीके से मैं होप कर सकता हूँ कि आपका निश्चित तौर पे ये क्वेश्चन सही हुआ है। इसके बाद में बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखें यहाँ पर, नेक्स्ट बात करें क्वेश्चन नंबर फोर्टी, फोर्टी नंबर क्वेश्चन ये यहाँ पर कह रहा है कि the development of a secondary sexual character in female is primarily controlled by the. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। यहाँ महिला में द्वितीयक लैंगिक लक्षण का परिवर्तन प्राथमिक रूप से नियंत्रित करता है। तो ये बच्चों हमें पता है कि फीमेल हार्मोन जो है, फीमेल हार्मोन फीमेल करेक्टर को कंट्रोल करने के लिए जो हार्मोन है, इन हार्मोन को हम कहते हैं ओवेरियन हार्मोन। ऐसे जो हार्मोन है, इन हार्मोन का नाम दिया गया ओवेरियन हार्मोन। अब ओवेरियन हार्मोन हमें पता है दो प्रकार के हार्मोन है। There are two type of ovarian hormone which are secrete at the presence of a gonadotropin hormone like FSH hormone and LH hormone. The ovarian hormone are two types. First is estrogen hormone. First hormone है जिसे हम कहेंगे बच्चों एस्ट्रोजन हार्मोन। सेकंड हार्मोन है जिसे हम कहेंगे प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन। यहाँ पर दोनों अलग अलग फंक्शन करते हैं। हमारा एस्ट्रोजन हार्मोन है, इसे फेमिनाइजिंग हार्मोन या महिला के या स्त्री के या गर्ल के लक्षण उत्पन्न करने वाले हार्मोन के नाम से जाना जाता है। एक लड़की वास्तव में एक लड़की है, उसके जो सेकेंडरी सेक्सुअल करेक्टर्स होते हैं, फेमिनाइजिंग करेक्टर्स होते हैं। फेमिनाइजिंग करेक्टर्स का मीनिंग है यहाँ पर हमारे जो स्किन का सॉफ्ट होना, शरीर के ऊपर रोम का न होना, शरीर के उसकी आवाज़ का बिल्कुल तीखापन होना, it means उसके लेरिंग्स का ठीक तरीके से पूरा साइज बहुत बड़ा न होना पुरुष की अपेक्षा करते हैं, तो ये करेक्टर फेमिनाइजिंग करेक्टर है वो एस्ट्रोजन कंट्रोल करता है। सेकेंडरी सेक्सुअल ऑर्गन्स का डेवलपमेंट करवाने में भी यहाँ एस्ट्रोजन हार्मोन है सहायक है। तो प्राथमिक तौर पे कौन नियंत्रित करता है, तो हमारा क्या आंसर आएगा यहाँ पर, फर्स्ट आंसर ही हो जाएगा एस्ट्रोजन हार्मोन यहाँ पर ये काम करता है। एस्ट्रोजन का ये काम है, प्रोजेस्ट्रॉन ये काम नहीं करता। प्रोजेस्ट्रॉन का यहाँ पर प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन है वो प्रेगनेंसी में हेल्पफुल है। यहाँ पर मेमोरी ग्लैंड का डेवलपमेंट में भी हेल्पफुल है, लेकिन यहाँ प्रेगनेंसी में मेनली यहाँ हेल्पफुल होता है, इसलिए इसे प्रेगनेंसी हार्मोन कहते हैं। एलएच हार्मोन आपको बताया कि ओवुलेशन में हेल्पफुल है। एफएसएच हार्मोन आपको बताया जाता है कि ये गैमेटोजेनेसिस की क्रिया करवाता है। तो इस तरीके से ये एक इंपॉर्टेंट फंक्शन कर रहा है, तो ये कंसेप्ट हम समझ सकते हैं इस तरीके से यहाँ पर। इसके बाद में नेक्स्ट यहाँ पर बात करें बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 41 है, यहाँ पर क्या कह रहा है, 41 क्वेश्चन की बात करें तो ये कह रहा है which hormone stimulate exocrine part of the pancreas to secrete water and bicarbonate ion. Very important question है बच्चों, ये मल्टीपल टाइम NEET के अंदर ये क्वेश्चन पूछा गया है और संभावना बन जाती है फिर हमारे पास में 2020 के अंदर ये क्वेश्चन पूछे जाने के यहाँ पर डाइजेशन से भी रिलेटेड है और यहाँ पर अपने एंडोक्राइन से रिलेटेड से, से भी रिलेटेड क्वेश्चन है। यहाँ क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है कि पेनक्रियाज जो है, इस पेनक्रियाज में दो पार्ट है। एक पार्ट है उसको हम बोलेंगे एसिनी, एक पार्ट है जिसको हम बोलेंगे islets of Langerhans, islets of Langerhans हम बोलेंगे यहाँ पर। तो इस प्रकार से दो इसके अंदर रीजन है यहाँ पर।
अब क्वेश्चन कह रहा है कि कौन सा अग्नाशय के बहिस्रावी भाग को प्रेरित करता है, तो बहिस्रावी भाग कौन सा है, यहाँ पर एसिनी है। एसिनी इसका जो पार्ट है ये एक्सोक्राइन पार्ट है। इसके अंदर बाइकार्बोनेट का स्राव और जल का स्राव को करवाने में कौन सा हार्मोन सहायक है? तब बच्चों हमें पता है कि हमारे जीआईटी के हार्मोन, गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट के हार्मोन, हमें पता है कि हमारी एलिमेंट्री कैनाल के द्वारा स्रावित जो हार्मोन होते हैं उसे जीआईटी हार्मोन कहेंगे, गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट बोलेंगे इसे। गैस्ट्रो का मीनिंग स्टोमक, इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट, इन दोनों की वाल के द्वारा अनेक हार्मोन स्रावित किए जाते हैं, जिसमें गैस्ट्रीन एक हार्मोन है, जिसके अंदर एंटेरोगैस्ट्रीन एक हार्मोन है, सिक्रेटिन एक हार्मोन है, इसके बाद में हम कहें कोलेसिस्टोकाइनिन एक हार्मोन है, पेनक्रियोजाइमिन एक हार्मोन है। Many type of hormones are secreted by the wall of GIT and the hormone function at the different different place, uh, different different part of the body. तो ये अब इसमें यहाँ पर पूछा गया है कि पेनक्रियाज की एसिनी पर काम करने वाला वो हार्मोन जो क्या रिलीज करवाएगा, बच्चों यहाँ ध्यान रखने, वाटर और बाइकार्बोनेट आयन, ये यहाँ पर रिलीज करवाने का काम है वो करता है, यहाँ पर सिक्रेटिन हार्मोन करता है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो गैस्ट्रीन क्या करता है? गैस्ट्रीन हमारे स्टोमक की वाल के द्वारा, स्टोमक की जी सेल के द्वारा स्रावित होता है। ये हमारे गैस्ट्रिक जूस को सीक्रेट करने के लिए प्रेरित करता है। कोलिसिस्टोकाइनिन हार्मोन ये हमारे ड्यूोडेनम की वॉल के द्वारा स्रावित होता है, जो, जो पित्ताशय की वाल पर जाके वो एक्ट करके पित्ताशय में संकुचन करवाता है, जिससे बाइल है वो रिलीज होता है। सिक्रेटिन आपको मैंने बताया बच्चों, सिक्रेटिन एसिनी के ऊपर काम करके, एसिनी डक्ट के ऊपर काम करके बाइकार्बोनेट रिलीज करवाता है, जिससे पेनक्रियाटिक जूस का पीएच है वो मेंटेन रहता है, पीएच बढ़ाने में का सहायक है। जठर संदर्भक हार्मोन या जीआईपी बोलेंगे इसे, ये हार्मोन भी यहाँ पर इंटेस्टाइन के द्वारा, स्मॉल इंटेस्टाइन के द्वारा स्रावित होने वाला हार्मोन है, जो क्या कर रहा है, जो हमारे आमाशय की मोटिलिटी को कम करने का काम करता है और आमाशय की जी सेल को इनिबिट करके और गैस्ट्रीन हार्मोन है उसको इनिबिट करेगा, गैस्ट्रिक जूस को इनिबिट करेगा। तो इस तरीके से हम इसे क्वेश्चंस के द्वारा कंप्लीट जीआईटी को समझ सकते हैं यहाँ पर। तो हमारा जो मेन यहाँ पर आंसर है जो सिक्रेटिन, सिक्रेटिन हार्मोन जो ऑप्शन नंबर थर्ड है वो करेक्ट आंसर है। ये सिक्रेटिन पेनक्रियाटिक जूस है उसकी एसिडिटी को कम करता है, इसकी एल्कलिनिटी को बढ़ाता है, इसकी पीएच को बढ़ाने में सहायक है। किसके द्वारा? बाइकार्बोनेट आयन के द्वारा। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को बच्चों हम समझ सकते हैं, क्वेश्चन नंबर 41। Then next बात करें हम यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 42 की बात करें तो 42 नंबर क्वेश्चन आप देखिए बच्चों, 42 एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिसमें यह कहा गया है कि which of the following is not a pair of the antagonistic hormone. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एंटागोनिस्टिक, एंटागोनिस्टिक का मीनिंग होता है विरोधी, विरोध का मीनिंग उल्टा। इसका मीनिंग ऐसे कौन से हार्मोन है जो एक दूसरे के विरोध में काम करे, और कौन से हार्मोन है जो एक दूसरे के समान वर्क करें। समान वर्क करते हैं उसको बोलते हैं हम सिनर्जिक हार्मोन। विरोधी में काम करने वाले हार्मोन को एंटागोनिस्टिक कहेंगे। तो कौन सा एक विपरीत प्रभाव वाले हार्मोन का युग्मन नहीं है, ये क्वेश्चन पूछा गया है यहाँ पर। तो ऑप्शन नंबर वन दिया है इंसुलिन और ग्लूकेगॉन, बिल्कुल दोनों एक दूसरे का ऑपोजिट काम कर रहे हैं। इंसुलिन आपको पता है बच्चों, ग्लूकोज जो होता है ब्लड के अंदर, इंसुलिन का जो टारगेट सेल है वो हेपेटोसाइट्स और एडिपोसाइट्स। ग्लूकोज जो होता है इस ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में बदलने का काम, ग्लाइकोजन के अंदर कन्वर्ट करने का काम कौन करेगा? इंसुलिन। ग्लूकेगॉन क्या करता है? वापस ग्लूकोज में बदलना है। तो इस प्रकार से ये रिएक्शन ऑपोजिट चलती है। तो ये क्या हुआ? एंटागोनिस्टिक हुआ। फिर इसके बाद में जी एच आर एच और जी एच आई एच, तो जी एच आर एच हाइपोथैलेमस द्वारा स्रावित होने वाला हार्मोन है। पीयूष ग्रंथि के अंदर आके जी एच को एक्टिवेट करेगा, स्रावित करवाएगा। तो जी एच आई एच जो है ये क्या कर रहा है? ये भी हाइपोथैलेमस के द्वारा स्रावित होने वाला, ये इसको यहाँ पर इनहिबिट करेगा, इसको इनहिबिट करेगा तो जी एच का लेवल कम हो जाएगा। तो एक दूसरे के विपरीत काम कर रहा है, एक जी एच का लेवल बढ़ा रहा है, दूसरा जी एच का लेवल कम कर रहा है, इसलिए ये दोनों एंटागोनिस्टिक है यहाँ पर। इसे हम कहेंगे ये भी एंटागोनिस्टिक। एफ एस एच और एल एच बच्चों ध्यान रखिएगा, ये दोनों गोनड पर एक जैसा काम कर रहे हैं। ये दोनों ही मेल के अंदर या फीमेल के अंदर। फीमेल के अंदर हम मेंस्ट्रुअल साइकिल में देखा है कि एफ एस एच और एल एच का जैसे जैसे लेवल बढ़ता है वैसे वैसे ग्रेपियन फॉलिकल्स जो है, जैसे वैसे जो फॉलिकुलर जो स्टेजेज है वो आगे से आगे कन्वर्ट होती है, इसलिए ये दोनों हार्मोन एक जैसा काम कर रही हैं। जबकि पीटीएच और टीसीटी विरोधी हार्मोन है, भी आपको बताया था। पीटीएच हार्मोन है ये क्या कर रहा है? कैल्शियम लेवल को बनाए रखता है ब्लड के अंदर। टीसीटी क्या करता है? ब्लड के अंदर कैल्शियम लेवल को कम करता है। तो एक तो कैल्शियम लेवल बढ़ा रहा है, एक कैल्शियम लेवल कम कर रहा है। कहाँ कम कर रहा है? ब्लड के अंदर कम कर रहा है, इसलिए हमारा ये भी विरोधी हार्मोन है। पूछा है कौन सा विरोधी हार्मोन है? नहीं है, तो आंसर हो जाएगा एफ एस एच और एल एच, ये विरोधी हार्मोन नहीं है। ऑप्शन नंबर थ्री आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर है। तो अब इस तरीके से कितने प्रकार के हम हार्मोन हैं जिनका कंसेप्ट समझते हुए आगे बढ़ रहे हैं, तो हमारी एक क्वेश्चन से लगभग चार ग्लैंड के फंक्शन है वो कवर हो रहे हैं। तो ये क्या है, क्रिस्टल क्लियर है, पॉइंट टू पॉइंट नॉलेज है, ये हमारे ज्ञान को बिल्डअप करता है और इस तरीके से हमें और कॉन्फिडेंस दिलवाता है जिससे हम हमारी रैंक को बूस्टअप कर सकें यहाँ। तो इस तरीके से हम बता सकते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट बच्चों हम देखें क्वेश्चन नंबर है 43 की बात करें। 43 भी अपने आप में एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि the hormone which regulate the basal metabolic rate in our body is secreted from basal metabolic rate BMR। तो BMR आते ही आपका ध्यान सीधा जाएगा T3 hormone और T4 hormone. T3 और T4 आते ही सीधा जाएगा यहाँ पर थायराइड ग्लैंड, थायराइड ग्लैंड ये काम करती है यहाँ पर। तो हम कहेंगे adrenal cortex no, pancreas no, pituitary ये काम नहीं करती, तो ऑप्शन क्या आ जाएगा हमारा, थायराइड ग्लैंड हमारा ऑप्शन आ जाएगा। तो ये हमारा ऑप्शन नंबर 4 है वो हमारा करेक्ट आंसर। तो इस तरीके से हम ये क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं जो कि एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट यहाँ बनाता है। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर है 44 देखें, यहाँ 44 है, फिर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, which of the following character is not related with semi circular canal of the internal ear. ये बच्चों ईयर का क्वेश्चन है, ये हमारे सेंसरी ऑर्गन है उसका क्वेश्चन है। इसके अंदर ये कहा गया है कि कौन सा लक्षण है आंतरिक कर्ण की अर्धवर्ताकार नलिकाओं से संबंधित नहीं है, ये नहीं है तो इसकी बात कहिए कि हम कहेंगे 3 इन नंबर, कितनी इनकी संख्या होती है, 3 इन नंबर एक व्यक्ति की बात कर रही है, एक इंटरनल ईयर की बात कर रहा है, 3 इन नंबर बिल्कुल एक ईयर में इसके नंबर 3 होते हैं, हम ये मान सकते हैं यहाँ पर। इसके बाद में लाइन डिफरेंट प्लेन से भिन्न तल पर स्थित है यहाँ पर, तो भिन्न तल भी हम कह सकें, अलग अलग तल है, इस प्रकार से एक तल ये है, एक ये है और इसमें तीसरी साइड में ये इस प्रकार से ये उपस्थित होती है। इसके बाद में परपेंडिकुलर टू ईच अदर, एक दूसरे के साथ में ये परपेंडिकुलर रूप में व्यवस्थित है। Coiling structure and related hearing, कुंडलित संरचना, क्या अर्धवर्ताकार कुंडलित संरचना, कुंडलित है, अर्धचंद्राकार संरचना है ये, ये माना हमने अर्धवर्ताकार नलिका है, आदि कुंडलित है, लेकिन ये सुनने से संबंधित, हियरिंग से संबंधित नहीं है, इसलिए कह रहा है कि कौन सा संबंधित नहीं है, तो हमारा ऑप्शन नंबर 4 हो जाएगा यहाँ। ऑप्शन नंबर 4 इससे संबंधित नहीं है, तो आपका करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर 4। बाकी तीनों जो करेक्टर है वो इन अर्धवर्ताकार नलिकाओं से संबंधित है। तो इस तरीके से हम बता सकते हैं, इस क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट बच्चों क्वेश्चन नंबर 45 भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। ये कह रहा है कि which part of the human internal ear play no role in hearing as such but is otherwise very much develop है। मानव का आंतरिक कर्ण का ऐसा कौन सा भाग है जो सुनने से संबंधित नहीं है परंतु अधिक विकसित भी है, कौन सा ऐसा भाग है? तो मानव का आंतरिक कर्ण बच्चों एक मेम्ब्रेन के रूप में है, इस प्रकार से, जिसे कहते हैं मेम्ब्रेनस लेबिरिंथ कहते हैं, और फिर इसके नीचे है इस प्रकार का एक कुंडलित संरचना पाई जाती है जिसे कहेंगे कोकलिया के नाम से जानेंगे। इस संरचना को नाम दे दिया गया कोकलिया। तो ये यहाँ पर है एक कोकलिया संरचना है। ये ऊपर यहाँ पर दो चैम्बर है, एक को यूट्रिकुलस एक सेकुलस, और ये तीन नलिकाएं हैं जिसे सेमी सर्कुलर के नलिकाएं कहेंगे यहाँ। तो यहाँ तक का आंतरिक कर्ण की जो संरचना है, स्ट्रक्चर है, जिसे सेमी सर्कुलर कैनाल, जिसे यूट्रिकुलस चैम्बर, सेकुलाई चैम्बर है, ये यहाँ पर बच्चों ध्यान रखें, ये जो इसे कहेंगे वेस्टिबुलर अपरेटस कहेंगे ये। तो ये आंतरिक कर्ण का भाग है, लेकिन ये यहाँ पर हमारे शरीर के साम्य अवस्था में बनाए रखने में सहायक है, शरीर को बैलेंस बनाने में ये हेल्पफुल है, तो ये कहेंगे वेस्टिबुलर अपरेटस। लेकिन ये जो भाग है इसे कहेंगे सुनने से संबंधित वाला भाग कहेंगे। इसके सेंटर में एक पार्ट होता है, इसका टी एस सेक्शन लेंगे, इसे कहेंगे ऑर्गन ऑफ कॉर्टी, जो सुनने से संबंधित है यहाँ पर। तो बच्चों यहाँ पर पूछा गया है कि मानव का आंतरिक कर्ण का कौन सा भाग सुनने से संबंधित नहीं है, लेकिन ये क्या है, अधिक विकसित है। विकसित की बात करें अपने तो दोनों पार्ट में वेस्टिबुलर अपरेटस भी अत्यधिक विकसित है और ये भी अत्यधिक विकसित है। तो हम आंसर इसमें देंगे कि आंतरिक कर्ण की बात करें, यूस्टेकियन ट्यूब ये मध्यकर्ण का पार्ट है, ऑर्गन ऑफ कॉर्टी ये आंतरिक कर्ण का है लेकिन सुनने से संबंधित है, इसलिए नहीं होगा ये बात। वेस्टिबुलर अपरेटस से जो अभी हमने बताया बिल्कुल सही बात है ये, जिसमें अर्धवर्ताकार नलिकाएं, सेकुलस चैम्बर और यूट्रिकुलस चैम्बर, इससे संबंधित जो पार्ट है ये डेवलप्ड है लेकिन सुनने से संबंधित नहीं है। ईयर ओसिकल है, ये मध्यकर्ण का भाग है, इसलिए गलत हो गया। तो आपका ऑप्शन नंबर थर्ड है वो एक, एक करेक्ट आंसर है यहाँ। इसके बाद में बच्चों आगे चलें, एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट हमारा क्लियर हुआ। Then next बात करें क्वेश्चन नंबर 46। 46 में हम देखेंगे कि organ which organs which organ are not involve in the hormone secretion. यहाँ पर अंग जो हार्मोन के स्राव में कोई महत्वपूर्ण भूमिका नहीं निभाता है, तो हम कहेंगे हार्ट निभाता है, ए एन एफ स्रावित करता है। लीवर यहाँ पर निभाता है, ये सोमेटो सोमेटोमेडिन, ध्यान रखें बच्चों, सोमेटोमेडिन नामक हार्मोन स्रावित करता है। गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट जीआईटी निभाता है, लेकिन स्प्लीन किसी प्रकार का कोई हार्मोन स्रावित नहीं करता। तो इसलिए हमारा आंसर जो है फोर्थ नंबर आंसर आपका बच्चों यहाँ पर करेक्ट आंसर है। तो ये इस तरीके से हम समझ सकते हैं। तो इसके बाद में ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर क्वेश्चन हमारा सॉल्व हुआ। क्वेश्चन नंबर बच्चों नेक्स्ट देखें, 47 नंबर क्वेश्चन देखें। यहाँ पर 47 के अंदर आप बात करोगे तो देखिएगा, तो यहाँ पर कह रहा है कि which gland act under the direct neural regulation of the hypothalamus. यहाँ पर तो कह रहा है कौन सी ग्रंथियां प्रत्यक्ष रूप से हाइपोथैलेमस के तंत्रिकीय नियंत्रण में होती है। मतलब एक कनेक्शन बताया है, कनेक्शन यहाँ पर एक हाइपोथैलेमस से कनेक्शन बताया है, इसकी चर्चा हम कर चुके हैं, इस कंसेप्ट को सीख चुके हैं हम। और इस हाइपोथैलेमस का कनेक्शन यहाँ पर बताया है पिट्यूटरी ग्लैंड के साथ में। हाइपोथैलेमस और पिट्यूटरी ग्लैंड ये दोनों यहाँ पर उपस्थित है, दोनों का कनेक्शन है यहाँ पर। तंत्रिकी नियंत्रण में कौन सी होती है, तो पिट्यूटरी ग्लैंड के दो हिस्से हैं बच्चों, एक हिस्सा एडेनोहाइपोफाइसिस, दूसरा हिस्सा यहाँ पर न्यूरोहाइपोफाइसिस। तो यहाँ पर दो प्रकार के न्यूक्लियस होते हैं, इससे यहाँ पर न्यूरॉन निकलेंगे और ये न्यूरॉन सीधे तंत्रिकीय जो रूप में पाए जाते हैं और न्यूरोहाइपोफाइसिस में एंटर करेंगे। तो इसका मीनिंग हमारा जो न्यूरोहाइपोफाइसिस पार्ट है वो तंत्रिकीय नियंत्रण में होता है, प्रत्यक्ष रूप से तंत्रिकीय नियंत्रण में होता है। तो अब हम कह सकते हैं कि एंटीरियर पिट्यूटरी नहीं होता, पोस्टीरियर पिट्यूटरी बिल्कुल होता है, बहुत एक और दो हम ये कह नहीं सकते, थायराइड ग्लैंड भी नहीं है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, यहाँ पर ऑप्शन नंबर 2 है वो आपका इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। बस पीयूष है वो हाइपोथैलेमस के डायरेक्ट नियंत्रण में होती है। तो ये हम इस प्रकार से समझ सकते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट देखिए बच्चों, यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर है 48 है। फिर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि which hormone regulate cell division, protein synthesis and growth of bone. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये कि ऐसा हार्मोन जो लगातार जिसके स्राव से सेल डिवाइड करके एक ग्रुप ऑफ सेल बनाई और एनिमल और ऑर्गन की ग्रोथ करवाई। ग्रोथ करवाने के लिए प्रोटीन भी चाहिए, इसलिए ये क्या कर रहा है, कोशिका विभाजन, प्रोटीन का संश्लेषण कर रहा है, जिसके कारण बोन की वृद्धि होती है यहाँ। तो इसके लिए जिम्मेदार बच्चों जी एच हार्मोन होता है। जी एच हार्मोन अग्र पीयूष के द्वारा स्रावित होता है। जी एच हार्मोन को हम एस टी एच हार्मोन के नाम से भी जानते हैं। S T H, S T H का मीनिंग सोमेटोट्रोपिक हार्मोन। तो अब ऑप्शन में हम देख सकते हैं प्रोलैक्टिन नहीं, ये प्रोलैक्टिन दुग्ध के निर्माण में और मिल्क के सिक्रीशन में सहायक है। सोमेटोट्रोपिन जिसे एस टी एच हम कहते हैं, तो आपका एग्जैक्ट आंसर हो जा होगा। थायरोट्रोपिन हार्मोन टी एस एच, थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन, ये थायराइड ग्लैंड को एक्टिवेट करेगा। MSH melanocyte stimulating hormone जो हमारे मेलेना मेलेनिन के फॉर्मेशन में हेल्पफुल है या मेलेनोसाइट्स पर काम करता है। तो इस तरीके से हमारा ऑप्शन नंबर टू है, ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ये एक हमारा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, है वो समझ सकते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट बच्चों हम यहाँ पर है क्वेश्चन नंबर है 49 देखें। 49 नंबर क्वेश्चन है, function related to the thyroid hormone. Thyroid hormone के कार्य से संबंधित क्वेश्चन है यहाँ पर। थायराइड हार्मोन कौन कौन से कार्य करता है ये बात यहाँ पर पूछना चाह रहा है। तो थायराइड हार्मोन आप देखें, थायराइड हार्मोन से संबंधित कार्य कौन सी है। मैंने आपको बताया था थायराइड हार्मोन बीएमआर को नियंत्रित करता है, तो ये आधारी उपापचय के नियमन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। It play an important role in regulation of the basal metabolic rate. It is very very important statement. Number two is the it is support the process of RBC formation. ये भी आपका यहाँ पर करेक्ट स्टेटमेंट है। It help in maturation of antibody, नहीं ये काम किसका है, थाइमस का काम है यहाँ पर। It maintain the balance of water and electrolytes in the blood है, ये आपका बच्चों यहाँ पर फंक्शन किया जा रहा है। तो आपका ए राइट है यहाँ पर, आपका बी राइट है यहाँ पर, आपका डी राइट है आपके, तो A B D option number third के अंदर है यहाँ। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन है आपका तो यहाँ करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से हम थायरॉक्सिन हार्मोन है इसको समझा सकते हैं। थायरॉक्सिन हार्मोन के फंक्शन को हम यहाँ पर इस तरीके से बता सकते हैं। तो हमारा एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट यहाँ पर होता है। इसके बाद में नेक्स्ट देखें हम यहाँ, नेक्स्ट जो क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है, 50 नंबर क्वेश्चन है, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फिर यहाँ पर 50 नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि which is proteinaceous hormone secreted by the thyroid. तो थायराइड ग्लैंड जो है, ये थायराइड ग्लैंड दो प्रकार के हार्मोन स्रावित करती है, एक टी थ्री और टी फोर ये हार्मोन है। दूसरा हार्मोन जो टायरोसिन एमिनो एसिड बनाता है, दूसरा हार्मोन है जिसे कहेंगे टी सी टी हार्मोन। ये जो हार्मोन है बच्चों, ये एक प्रोटीन से निर्मित हार्मोन है। टी थ्री और टी फोर हार्मोन है, एमीन नेचर के हार्मोन है, ये प्रोटीन नेचर के न के एमीन नेचर के है। जबकि टीसीटी हार्मोन है, ये क्या एक प्रोटीन नेचर का हार्मोन है। तो हम कहेंगे triiodothyronine no, tetra no, thyrocalcitonin yes, thymosin ये तो यहाँ थाइमस ग्लैंड का है इसलिए वैसे नहीं होगा। तो ऑप्शन नंबर है थर्ड बच्चों हमारा यहाँ पर क्या है, करेक्ट आंसर होगा। तो इस तरीके से हम क्वेश्चन नंबर 50 को समझ सकते हैं बहुत अच्छी तरह। इसके बाद में नेक्स्ट 51 नंबर क्वेश्चन है यहाँ पर। 51 में फिर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि पैराथार्मोन इंक्लूड्स, पैराथार्मोन में क्या इंड्यूस्ड, क्या प्रेरित करता है पैराथार्मोन, किसको प्रेरित करता है? तो increase in blood sugar level, ये पैराथार्मोन का काम नहीं है। Increase calcium ion concentration in the blood, बिल्कुल ये कैल्शियम आयन बच्चों हाइपरकैल्मिक हार्मोन भी बोलते हैं इसे, कैल्शियम आयन, इसे कोलिप हार्मोन भी बोलती है। कैल्शियम आयन इंक्रीज कर रहा है, कहां पर? ब्लड के अंदर। कैल्शियम आयन कहां से कैसे इंक्रीज कर रहा है? तो हमारे अंदर भोजन का अवशोषण होता है, वहां से कैल्शियम बढ़ाता है। डीसीटी के अंदर जो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट होता है वहां से कैल्शियम अब्जॉर्प्शन बढ़ाता है। इसके बाद में ये हमारी बोन्स होती है, बोन के अंदर जो डिपोजिशन कैल्शियम है ओस्टियोक्लास्ट कोशिका को प्रेरित करेगा, जिससे कैल्शियम निकलेगा और ब्लड के अंदर कैल्शियम आएगा। इस सभी तरीकों से हमारे अंदर कैल्शियम के लेवल को इंक्रीज करने में हेल्पफुल है यहाँ पर। तो ये हमारा ऑप्शन नंबर टू करेक्ट हो जाएगा। डिक्रीज सीरम कैल्शियम नहीं, इंक्रीज करता है। Decrease in the blood sugar level नहीं, ब्लड का तो कोई लेना देना ही नहीं है यहाँ। तो पैराथार्मोन एक्चुअली में क्या कर रहा है, ये ये इंक्रीज कैल्शियम लेवल का फंक्शन यहाँ पर कर रहा है, इसलिए एक इंपॉर्टेंट फंक्शन यहाँ पर बन जाता है तेरा पैराथार्मोन का। इसके बाद में नेक्स्ट हम कहेंगे क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट की बात करेंगे तो क्वेश्चन नंबर 52 की बात करें तो फिर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि gonadotropin hormone is secreted by gonadotropin hormone GnH। यहाँ तो ये हार्मोन हमें पता है, हम पहले भी ये कंसेप्ट कर चुके हैं, इस कंसेप्ट पर या इस तरीके का कंसेप्ट किया, वहां पर हमने पूरा अच्छी तरह समझ लिया। जीएनएच एंटीरियर पिट्यूटरी के द्वारा यहाँ पर स्रावित होने वाला हार्मोन है, गोनेडोट्रोपिन हार्मोन है। तो posterior part of the thyroid हमारा आंसर नहीं होगा यहाँ। एड्रिनल कॉर्टेक्स के द्वारा होने वाला स्रावित ये भी हमें यहाँ पर नहीं कहेंगे। एडिनोहाइपोफाइसिस ऑफ पिट्यूटरी ये बिल्कुल आपका करेक्ट आंसर है। Interstitial cell of the testis ये भी गलत आंसर है यहाँ। तो हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर GnH hormone adenohypophysis of pituitary. Pituitary gland के अग्रभाग द्वारा ये स्रावित होता है, तो ऑप्शन नंबर थर्ड है हमारा यहाँ पर करेक्ट आंसर है। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर 53 पर बात करें, फिर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 53 क्वेश्चन है। तो क्या कहना चाह रहा है, 53 कह रहा है कि stimulation of the mother nipples by a nursing baby initiate a sensory impulse which pass into the central nervous system CNS and eventually reach the hypothalamus. This impulse result in. Very very important question है बच्चों यहाँ पर है। एक बच्चे के स्तनपान करने से माता के निपल्स के उद्दीपन संवेदी आयोग के रूप में सीएनएस में जाते हैं और अंततः हाइपोथैलेमस में ये पहुंचते हैं। तो इस आवेगों का परिणाम क्या है? तो हमारा कंसेप्ट क्या कह रहा है? हमारा कंसेप्ट ये कह रहा है कि मदर की जो निपल्स है, निपल्स के इस भाग पर जो एरियोला क्षेत्र है, इस भाग पर सेंसेशन पाई जाती है, संवेदी संरचनाएं पाई जाती है। ये संवेदी संरचनाएं न्यूरॉन के द्वारा जुड़ी रहती है। ये न्यूरॉन सीधा कहां पर आएगा, हाइपोथैलेमस के पास में आएगा। हाइपोथैलेमस के पास में आएगा तो ये ऑक्सीटोसिन हार्मोन यहाँ पर स्रावित करेगा। ये ऑक्सीटोसिन आता है पोस्ट पिट्यूटरी के ऊपर और पोस्ट पिट्यूटरी भी यहाँ से ब्लड में हार्मोन स्रावित करेगी और ये हार्मोन सीधा निपल्स के पास में आएगा और एल्वियोलाई के पास में आएगा, मेमोरी ग्लैंड में आएगा, जिससे ज्यादा से ज्यादा मिल्क है वो रिलीज होगा। ये एक यहाँ पर एक कंसेप्ट है हमारा। तो क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि बच्चे में स्तन का पान कराते समय माता के निपल्स में उद्दीपन संवेदी आवेगों के रूप में सीएनएस में जाते हैं, बिल्कुल जाते हैं और अंततः हाइपोथैलेमस में पहुंचते हैं। इन आवेगों का परिणाम क्या है? तो परिणाम आपको हमने बता दिया, synthesis and release of prolactin नहीं, यहाँ पर release of lactogenic hormone from the anterior pituitary नहीं, यहाँ पर release of oxytocin from the posterior pituitary, बिल्कुल बच्चों आपका राइट आंसर होगा। Release of prolactin inhibiting factor ये भी नहीं होगा। तो पश्च पीयूष से ऑक्सीटोसिन का मुक्त होना हमारा करेक्ट आंसर है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड है बच्चों, ये एक क्या है, करेक्ट आंसर है। तो इस तरीके से हम 53 नंबर जो क्वेश्चन है एक इंपॉर्टेंट है, NEET पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पर। तो इसकी पूरी पूरी संभावना रहती है इस कंसेप्ट के ऊपर क्वेश्चन आने की, तो आपके लिए निश्चित तौर पे एक बहुत ही हेल्पफुल कंसेप्ट होगा। इसके बाद में नेक्स्ट हम देखें, नेक्स्ट बच्चों क्वेश्चन नंबर 54 की बात करें तो फिर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, which of the following is not under the control. कौन सा ऐसा हार्मोन है जो पीयूष ग्रंथि के नियंत्रण में अपने स्रावी कार्य नहीं करता है, इसमें पीयूष ग्रंथि का कंट्रोल नहीं होता है। तो हम कहेंगे थायराइड टीएसएच कंट्रोल करता है यहाँ पर। इसके बाद में एड्रिनल मेडुला, ये बच्चों ध्यान रखें एपिनेफ्रीन है, वो इसके कंट्रोल में नहीं होता। एपिनेफ्रीन होता है हमारे एएनएस के कंट्रोल में, हमारे सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम के कंट्रोल में रहता है, जबकि एड्रिनल कॉर्टेक्स एसीटीएच के द्वारा कंट्रोल होता है, टेस्टीज कंट्रोल होता है एफएसएच के द्वारा और एलएच के द्वारा कंट्रोल होता है। इसलिए हमारा आंसर क्या हो जाएगा, एड्रिनल मेडुला जो एक न्यूरल पार्ट है, ऑटोनोमस न्यूरल पार्ट है, तो हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर आंसर नंबर है ऑप्शन नंबर 2 है हमारा एक करेक्ट आंसर होगा। तो इस तरीके से हम ये क्वेश्चन भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट क्वेश्चन है और आजकल NEET के अंदर इस टाइप के ही क्वेश्चन आते हैं डायरेक्ट। जब हमारे कंसेप्ट क्लियर होते हैं, हमारे पास में डाटाबेस पूरा तैयार रहता है, तो हम एक एक क्वेश्चन को बहुत ही कम समय में और सोल्व कर सकते हैं यहाँ पर। तो हम इस प्रकार से क्वेश्चन नंबर 54 को सोल्व कर सकते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन देखें 55 नंबर क्वेश्चन। 55 पे यहाँ पर कह रहा है tetany is cause by. Tetany, tetany एक रोग है, किसके द्वारा होता है? तो टिटेनी बच्चों पीटीएच के द्वारा होने वाला रोग है, पीटीएच से संबंधित रोग है, पीटीएच से संबंधित है टिटेनी। तो पीटीएच के अंदर है, पीटीएच की मात्रा बढ़ने पर टिटेनी होता है या पीटीएच की मात्रा घटने पर टिटेनी होता है, क्वेश्चन हमारा ये बनता है। तो तब ध्यान रखिए टिटेनी जो है पीटीएच की मात्रा कम हो जाए, पीटीएच की मात्रा यदि कम हो जाए, ध्यान रखें कम होने पर हमारे मसल्स के अंदर संकुचन ठीक तरीके से नहीं हो पाएगा यहाँ पर है, और इसके अंदर स्पाज्म जैसी घटनाएं घटित होने लग जाएगी, इसको हम कहेंगे यहाँ पर टिटेनी। तो हाइपोपैराथायराइडिज्म में ये हमारा आंसर हो जाएगा। हाइपर ज्यादा की बात कर रहा है इसलिए नहीं होगा, हाइपर थायराइडिज्म में इसलिए नहीं होगा कि थायराइड ग्रंथि की बात कर रहा है, हाइपोथायराइडिज्म में ये भी थायराइड की बात कर रहा है इसलिए नहीं होगा। तो ऑप्शन नंबर 2 जो दे रखा है ये हमारा करेक्ट आंसर है, जो पैराथायराइड के अल्प स्राव से होने वाला रोग है, इसको हम कहेंगे टिटेनी। तो इस तरीके से हम इसे समझ सकते हैं। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर 56 की बात करें, 56 नंबर जो क्वेश्चन है ये कह रहा है कि which of the following is an auto immune disease, निम्न में कौन सी स्व प्रतिरक्षा रोग है। तो पहले तो हमें पता होना चाहिए कि स्व प्रतिरक्षा है क्या, ऑटो इम्यून है क्या। ऑटो इम्यून का मीनिंग है कि हमारे अंदर बच्चों इम्यून सिस्टम का एक पावर है, सेल पे और नॉन सेल पे रिकॉग्नाइजेशन का। हमारा जो इम्यून सिस्टम है वो सेल पे अपनी सेल्स, अपने अंग, अपने टिश्यूज, सेल्फ टिश्यूज को आइडेंटिफिकेशन का एक कैरेक्टरिस्टिक पाया जाता है जो कि बी सेल के अंदर होता है। बी सेल हमारे अंग के अगेंस्ट में कभी भी कोई एंटीबॉडी नहीं बनाती है, लेकिन कभी-कभी क्या होता है हमारे किसी ग्लैंड, हमारे किसी टिश्यू के अगेंस्ट में एंटीबॉडी बना लेती है बी कोशिकाएं, और ये एंटीबॉडी हमारे टिश्यूज को डैमेज करती है, जिसके कारण एक पर्टिकुलर फंक्शन हम नहीं कर सकते हैं। तो ऐसी डिजीज का नाम दिया जाता है ऑटो इम्यून डिजीज। तो ये डिजीज निम्न में कौन सी है? तो कहेंगे क्रिटिनिज्म में, क्रिटिनिज्म में बच्चों टी थ्री या टी फोर है, इसकी अमाउंट बॉडी में कम हो जाए। कब कम हो जाए? यहाँ पर चाइल्डहुड स्टेज के अंदर कम हो जाए तो क्रिटिनिज्म हो जाता है, लेकिन ऑटो इम्यून नहीं है इसलिए गलत बात।
हाशिमोटो डिजीज एग्जैक्ट आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर है, हाशिमोटो होगा। मिक्सीडिमा ये भी टी थ्री और टी फोर कम होता है, लेकिन कब है एडल्ट कंडीशन में हो जाए तो ऐसी केस को हम एडल्ट कंडीशन के केस को हम कहेंगे मिक्सीडिमा। ग्रेव डिजीज टी थ्री और टी फोर की मात्रा बढ़ जाए, टी थ्री और टी फोर की मात्रा यदि अप हो जाए, यदि इंक्रीज हो जाए तो जो डिजीज होगी वो ग्रेव हो जाएगी, हमारी थायराइड ग्लैंड है वो फूल जाएगी और फूलने के पश्चात होने वाली जो डिजीज है उसका नाम दिया जाता है ग्रेव डिजीज। तो इसलिए एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट हमारा बनता है। इसके बाद में नेक्स्ट बात करें क्वेश्चन नंबर 56 से भी एक अपने आप में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट 57 नंबर क्वेश्चन की बात करें यहाँ पर तो एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है यहाँ पर, in a pregnant woman having prolonged labour pain in childbirth has to be hastened, that is to aid parturition, it is advisable to administer a hormone that can. एक बहुत ही कंसेप्चुअल और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों, ये ध्यान रखें। ये कह रहा है कि एक गर्भवती महिला में प्रसव का समय है, बच्चे जन्म लेने का समय आया है, तो उस महिला में प्रसव पीड़ा उत्पन्न हो गई, उसके पश्चात शिशु जन्म के लिए प्रसव में सहायता के लिए एक हार्मोन दिया जाता है। प्रसव पीड़ा उत्पन्न हो रही है लेकिन प्रसव हो नहीं रहा, हम डॉक्टर के पास में जाएंगे, डॉक्टर ये प्रसव करवाने के लिए एक इंजेक्शन का उपयोग करता है। ये इंजेक्शन किस हार्मोन से संबंधित होता है, क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसमें क्या एडवाइस दी जाती है? डिक्रीज मेटाबॉलिक रेट नहीं, रिलीज ग्लूकोज इन ब्लड नहीं, स्टिमुलेट दी ओविडक्ट नहीं, contract the smooth muscles of uterus. इसमें तो एक हार्मोन दिया जाता है, ऑक्सीटोसिन दिया जाता है। ये ऑक्सीटोसिन क्या करेगा, हमारा यूट्रस, हमारा जो गर्भाशय है, इस गर्भाशय को, जिसे हमारा जो यूट्रस है, ये हमारा यूट्रस है, इसमें कोई भी बेबी था, इसके अंदर ये ऑक्सीटोसिन काम करेगा। काम करेगा तो ये तेजी से कॉन्ट्रैक्ट होगा, कॉन्ट्रैक्ट होगा तो बेबी का हेड पहले बाहर आएगा, जिसे हम कहते हैं या बर्थ कैनाल, और बर्थ कैनाल से होता हुआ बर्थ जो है वो सुगम बन जाता है, सरल बन जाता है, इजी बन जाता है, बच्चा इजीली डिलीवर हो जाता है और हमारी डिलीवरी पॉसिबल होती है। तो कैसे होती है? Contract the smooth muscles of uterus. Option number 4 हमारा करेक्ट ऑप्शन है, करेक्ट आंसर है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन देखें हम, क्वेश्चन नंबर है 58। 58 यहाँ पर कह रहा है which of the following act as a secondary messenger in the hormonal action. तो हम बात कर चुके हैं कि प्राइम हार्मोन प्राथमिक मैसेंजर है, सेल के अंदर बनने वाले मैसेंजर है, वो सेकेंडरी मैसेंजर है। तो सी एम पी ये कह रहा है कि एक सेकेंडरी मैसेंजर है, एडीपी ये काम नहीं करता, एटीपी भी नहीं है, एनएडी भी नहीं है, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? सीएमपी, कैल्शियम, आईपी थ्री, डीएजी, तो ये सब क्या है, सेकेंडरी मैसेंजर के रूप में काम करते हैं। तो ये एक सिंपल सा क्वेश्चन था यहाँ पर, और एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। इसके बाद में 59 की बात करें हम, यहाँ 59 में देखें, if the pituitary is removed, the sodium in the blood is decreased and potassium is increased because, क्या निकाला हमने? पिट्यूटरी। बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। पिट्यूटरी ग्लैंड का एडिनो हाइपोफाइसिस एसीटीएच रिलीज करता है। एसीटीएच आता है एड्रिनल ग्लैंड पर, एड्रिनल ग्लैंड के ऊपर आएगा। एड्रिनल ग्लैंड का जो कॉर्टेक्स रीजन है, ये कॉर्टेक्स रीजन मिनरलोकॉर्टिकॉइड स्रावित करता है, जिसके अंदर एल्डोस्टेरोन, एल्डोस्टेरोन हार्मोन स्रावित होगा। एल्डोस्टेरोन हार्मोन रास सिस्टम के द्वारा, ये रास सिस्टम के द्वारा, इस मैकेनिज्म के द्वारा डीसीटी के ऊपर काम करेगा, जिससे ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट से सोडियम का अब्जॉर्प्शन होगा, पोटेशियम है रिमूवल होगा। हमने क्या किया, क्वेश्चन कह रहे हैं कि पीयूष ग्रंथि को ऑपरेशन से हटा दे, इसको हमने हटा दिया तो रक्त में सोडियम कम हो जाएगा और पोटेशियम अधिक हो जाता है। इसका कारण क्या हुआ? इसका कारण हुआ एसीटीएच नहीं होगा। एसीटीएच नहीं होगा तो एड्रिनल ग्लैंड है एक्टिवेट नहीं होगी, एक्टिवेट नहीं होगी तो मिनरलोकॉर्टिकॉइड स्रावित नहीं होगा, जिसमें एल्डोस्टेरोन नहीं होगा। एल्डोस्टेरोन नहीं होगा तो रास नहीं बनेगा, रास नहीं बनेगा तो डीसीटी से सोडियम अब्जॉर्ब नहीं होंगे, नहीं होंगे तो सोडियम एक्सक्रीट हो जाएंगे, जिससे ब्लड में सोडियम की कमी और पोटेशियम यहाँ पर एक्सक्रीट नहीं होंगे, इसलिए पोटेशियम की अधिकता हो जाएगी। तो रीजन क्या हुआ? Decrease secretion of hormone of the adrenal cortex, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। डीजनरेशन ऑफ एड्रिनल मेडुला नहीं, deficiency of LTH no, deficiency of oxytocin कोई लेना देना नहीं है। तो हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट है वो हमारा करेक्ट आंसर होता है। तो ये एक कंसेप्ट बना, इससे हमने कई चीजें सीख ली, कई क्वेश्चन सीख लिए इस कंसेप्ट से, इस मैकेनिज्म से। तो इस तरीके से हमारा क्रिस्टल क्लियर जो नॉलेज है, क्लैरिटी जो हमारे ब्रेन के अंदर कपाट खोलने वाली जो क्लैरिटी पैदा करती है, यही हमें किसी युद्ध में जीत दिलाती है। और ये क्लैरिटी के साथ में कंसेप्ट हमारा क्या है, आना चाहिए, होना चाहिए। तो इस तरीके से हम यहाँ इस चैप्टर की एक एक बात को बहुत अच्छी तरह से हम सीख लेंगे। इसी सीक्वेंस में नेक्स्ट जो क्वेश्चन है 60 नंबर क्वेश्चन है, उसकी बात हम करते हैं। 60 नंबर क्वेश्चन भी एक सिंपल सा क्वेश्चन है, hypothalamus is a part of. तो हम सब जानते हैं ब्रेन का, ब्रेन के अंदर भी बच्चों किसका डाइएनसेफेलॉन का एक पार्ट है, ब्रेन का एक हिस्सा है, डाइनसेफेलॉन का एक हिस्सा है, कौन? हाइपोथैलेमस। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर है 61 की बात करें तो 61 भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पर डायरेक्ट क्वेश्चन है। Acromegaly is a cause due to the hyper secretion of, acromegaly एक रोग है जो अधिक स्राव से होता है। किसके अधिक स्राव से होता है? तो ध्यान रखिए बच्चों, एक्रोमेगेली हमारे पीयूष ग्रंथि के द्वारा जीएच हार्मोन स्रावित होता है। जीएच हार्मोन एडल्ट कंडीशन में यदि बढ़ जाए, ध्यान रखिए कब, एडल्ट कंडीशन में जीएच का स्तर बढ़ जाए तो इस केस के अंदर हम हमारे अंदर बैकबोन जो होती है वो बढ़ जाती है, हमारी जो फिंगर होती है इसकी बोन है वो एनलार्जमेंट हो जाएगा, और कई बार हमारे दोनों हाथ है इस प्रकार से हम बैलेंस नहीं रहेगा, एक बड़ा एक छोटा, पैर के अंदर इम्बैलेंस हो जाता है, तो ये बोन्स बढ़ जाती है। तो इसको हम सामूहिक रूप से ऐसा करेक्टर होता है, इसको बोलते हैं एक्रोमेगेली। तो जीएच के कारण ये एक्रोमेगेली जैसी रोग की, जैसे रोग की संभावना यहाँ पर रहती है। तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बनता है जो 61 नंबर क्वेश्चन है। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर है 62, फिर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पर। ये कह रहा है कि कंसिडर द फॉलोइंग हार्मोन्स, दिए गए हार्मोन पर हम विचार कर सकते हैं। यहाँ ये क्या कहना चाह रहा है, ये क्या विचार करवाना चाह रहा है कि हार्मोन पर विचार कीजिए। एक इंसुलिन है, मेलेटोनिन है, एमएसएच है, ग्लूकेगोन है, पैराथायराइड है, थायरोकैल्सिटोनिन है। कौन सा हार्मोन एंटागोनिस्टिक हार्मोन का सही क्रम है? विरोधी हार्मोनों का क्रम बताया गया है। विरोधी कहेंगे इंसुलिन और ग्लूकेगोन विरोधी है, बिल्कुल सही है। ए का विरोधी कौन है? बी। ए का विरोधी बी, ये बात सही है। फिर कह रहा है एमएसएच और मेलेटोनिन एक विरोधी है, तो सी का विरोधी बच्चों ई है। यहाँ पर सी का विरोधी कौन है? यहाँ पर सी का विरोधी ई है, सी का विरोधी एफ नहीं, गलत हो गया, तो सी का विरोधी ई, ये बात सही है। ए का बी सही है। तो अपने आप टी सी टी का विरोधी पैराथायराइड हो गया यहाँ पर, बिल्कुल सही है। पीटीएच हो गया, तो आपका डी का एफ हो गया, तो ऑप्शन नंबर है 4 हमारा एक करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ। तो अब सभी हार्मोन्स के जब कार्य हमें पता होता है तब इस प्रकार के सामूहिक रूप से क्वेश्चंस कई बार एग्जामिनर पूछ लेता है, जिसमें अनेक ग्रंथियों के फंक्शंस, डिजीज और उसकी स्ट्रक्चर के बारे में हमें ज्ञान होगा, नॉलेज होगा, तो हम इस प्रकार के आंसर एक सॉल्व कर पाएंगे। तो हमारे पास में ऑप्शन नंबर जो 4 है ये हमारा क्या है बच्चों, करेक्ट आंसर होगा। तो I hope you are clear understand about this question. तो नेक्स्ट हम देखें यहाँ क्वेश्चन नंबर 63 की बात करें। 63 यहाँ कह रहा है the source of catecholamine is, catecholamine का मीनिंग है एपिनेफ्रिन हार्मोन, और नॉर एपिनेफ्रिन हार्मोन, नॉर एपिनेफ्रिन हार्मोन, इनको सामूहिक रूप से हम कहेंगे कैटाकोलामिन्स, जो एड्रिनल मेडुला के द्वारा स्रावित होता है। तो हमारा डायरेक्ट आंसर हो जाएगा adrenal medulla, cortex no, thyroid no, parathyroid no यहाँ। तो आंसर नंबर टू है वो करेक्ट आंसर। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर 64 की बात करें, 64 क्वेश्चन भी एक इंपॉर्टेंट है। Which of the following maintain the electrolyte balance? हमारे शरीर के अंदर विद्युत अपघट्य संतुलन में कौन सहायक है? विद्युत अपघट्य meaning sodium ion, meaning potassium ion, इनका बैलेंस कौन करता है? तो हम कहेंगे एल्डोस्टेरोन करता है। एल्डोस्टेरोन कहाँ से आता है? तो हम कहेंगे एड्रिनल कॉर्टेक्स से आता है, एड्रिनल कॉर्टेक्स से आता है। ये स्टेरोन जो होता है सामयिक रूप से क्या कहेंगे? मिनरलोकॉर्टिकॉइड कहेंगे इसे। मिनरलोकॉर्टिकॉइड की बात करें तो कहां पर है? Adrenaline no, mineralocorticoid correct है, नॉर एड्रेनलिन नो, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड नो। तो हमारा ऑप्शन नंबर टू है वो बच्चों करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को हम सोल्व कर सकते हैं। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर 65 की बात करें तो 65 में diabetes mellitus is a cause when, मधुमेह होता है। मधुमेह हमें पता है कि इंसुलिन हार्मोन, हमारे शरीर में इंसुलिन की कमी हो जाए, इंसुलिन की कमी हो जाए तो ब्लड के अंदर ग्लूकोज का लेवल बढ़ जाएगा, ग्लूकोज का लेवल बढ़ जाएगा। कौन स्रावित करता है इंसुलिन? बीटा कोशिका स्रावित करती है। तो कहीं ना कहीं बीटा कोशिका में डिस्टर्बेंस आया है, इसलिए हमारे अंदर एक ग्लूकोज का लेवल बढ़ गया, इसलिए ऐसी डिजीज को हम कहेंगे डायबिटिक मेलिटस रोग है। तो alpha cell of the alpha cell से कोई लेना देना नहीं, अल्फा सेल से कोई मीनिंग नहीं, beta cell of pancreas are more नहीं, यहाँ पर beta cell of pancreas are non functional. ये जब कार्य ठीक न करे तो इंसुलिन का लेवल कम हो जाएगा, इंसुलिन का लेवल कम होगा तो बीटा सेल है वो ठीक तरीके से काम नहीं कर रही है, इसलिए लेवल कम हुआ, शरीर में ग्लूकोज का लेवल बढ़ जाएगा, जिसे डायबिटीज डायबिटीज मेलाइटस कहेंगे। एक डायबिटीज इंसिपिडस होता है जो एडीएच हार्मोन की कमी से हो जाता है। एडीएच हार्मोन की कमी से क्या हो जाएगा? डायबिटीज इंसिपिडस क्या हो जाएगा। तो ये हम क्वेश्चन नंबर 65 पे सोल्व कर सकते हैं। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर 66 देखें। 66 से फिर कह रहा है which is responsible for colour detection.
आई का है क्वेश्चन है, सिंपल सा क्वेश्चन है, रंग के पहचानने में कौन सा एक है? तो रंग के पहचानने में हमारे रेटिना में दो सेल है, एक रोड सेल एक कोन सेल। कोन सेल में इरिथ्रोलैब, साइनोलैब, क्लोरोलैब होते हैं जो कलर को पहचान करते हैं यहाँ पर। तो हम कहेंगे rod cell no, choroid layer no, cone cell exact answer हो जाएगा, कंजक्टिवा नो, तो हम कहेंगे ऑप्शन नंबर थर्ड है हमारा करेक्ट आंसर है। इसके बाद में नेक्स्ट हम देखें क्वेश्चन नंबर 67 है, फिर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ, which one of the following pair correctly match a hormone which disease resulting from it deficiency. एक हार्मोन तथा इसकी न्यूनता से होने वाले रोग के, के लिए निम्न में से कौन सा सही मिलान है यहाँ। तो बच्चों पहला का है रिलैक्सिन। रिलैक्सिन का जाइजेंटिज्म से कोई लेना देना नहीं है, जाइजेंटिज्म का जी एच से लेना देना होता है। प्रोलैक्टिन का क्रिटिनिज्म से कोई मीनिंग नहीं है। प्रोलैक्टिन जो हार्मोन है वो मिल्क से रिलेटेड हार्मोन है, मिल्क के सिंथेसिस से रिलेटेड हार्मोन है। पैराथायराइड हार्मोन टिटेनी, ये बात सही है, यहाँ मिल सकता है। यहाँ insulin diabetes insipidus no, mellitus होता है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड जो हो गया हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गया। थर्ड जो ऑप्शन है यहाँ पर हम कहेंगे ऑप्शन नंबर थर्ड है वो हमारा राइट आंसर है। यहाँ ऑप्शन नंबर थर्ड हमारा राइट आंसर है। इस प्रकार से हम 67 क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर है 68 देखिए बच्चों, 68 फिर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, organ of Corti is located in. Corti का अंग कहाँ पाया जाता है? तो हमें पता है, ये कंसेप्ट हमने सीख लिया, हमारे अंतःकरण में होता है, इंटरनल ईयर में होता है। इंटरनल ईयर के तीन पार्ट है यहाँ, इंटरनल ईयर के तीन रीजन है। एक को कहेंगे स्केला, स्केला तीन रीजन है, एक स्केला वेस्टिबुलाई, एक को कहेंगे स्केला मीडिया, एक को कहेंगे स्केला टिम्पेनाई। तो यहाँ पर इस पार्ट के अंदर कौन होती है? ऑर्गन ऑफ कोर्टी होती है। स्केला मीडिया आंसर आ जाएगा यहाँ पर, scala tympani no, vestibuli no, scala media middle ear no. तो ऑप्शन नंबर थर्ड है, ये हमारा करेक्ट आंसर है। तो ये हम सीख सकते हैं इसे। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर है 69 की बात करें, 69 क्वेश्चन कह रहा है कि the sequence of the ear ossicles from the inner side of the middle ear. हमारे मिडल ईयर में बोन होती है, हमने सीखा पहले वाले क्वेश्चन में M I S, malleus incus stapes. ये बाहर से भीतर का क्रम है, भीतर से बाहर की तरफ क्रम कहेंगे तो एस आई एम आ जाएगा, स्टेपिस इनकस और मेलियस हो जाएगा। तो यहाँ पर स्टेपिस, मेलियस और यहाँ पर क्या होगा इनकस, ये एक और है, मेलियस इनकस और स्टेपिज, ये एक ऑप्शन है यहाँ। तो हम कहेंगे स्टेपिज, इनकस और मेलियस, ये हमारा आंसर होगा यहाँ। पहले सबसे अंदर स्टेपिस, उसके मध्य में इनकस, उसके बाद में मेलियस। पूछा है यहाँ भीतर की तरफ से भीतर की तरफ है, भीतर की तरफ ये हो गया, तो यहाँ पहले आएगा स्टेपीज, इसके बाद में इनकस, इनकस और इसके बाद में मेलियस। तो ऑप्शन नंबर थर्ड है बच्चों हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर। तो ये भी एक सिंपल सा क्वेश्चन है यहाँ पर है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन देखें हम, क्वेश्चन नंबर है सेवेंटी की बात करें यहाँ, तो सेवेंटी नंबर जो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है आप बच्चों, ये भी एक अपने आप में क्या है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। सेवेंटी क्वेश्चन है, कह रहा है कि select the incorrect about choroid layer of the eye. आंखों के कोरोइड स्तर के संदर्भ में असत्य कथन को पहचानिए। आंखों का कोरोइड स्तर है, कोरोइड मीनिंग आई के अंदर तीन स्तर है, ये आई का एक बाहरी स्तर है, ये आई का मध्य स्तर है, ये आई का अंत स्तर है। बाहरी स्तर को स्केलेरा बोलेंगे, मध्य स्तर को यहां पर है कोरोइड कहेंगे, आंतरिक स्तर को इसे रेटिना कहेंगे। अब यहां पूछा है कोरोइड के संदर्भ में असत्य है। पहला ऑप्शन कह रहा है form middle layer of the eyeball, नेत्र गोलक का मध्य स्तर, ये कोरोइड है, मध्य है, बिल्कुल राइट। सलाका एवं शंकु कोशिकाओं का पाया जाना, सलाका और शंकु कोशिकाएं रेटिना के अंदर होती है, गलत है। सिलियरी का तथा उपतारा बनाता है, तो आगे आपको पता है इस प्रकार से सिलियरी बॉडी बनती है, तो बिल्कुल बनाता है, ये बात सही है। रुधिर नलिकाओं का धारण करता है तथा नीले रंग का दिखाई देता है। Contain many blood vessels and look bluish in colour है यहाँ, तो नीले रंग की संरचना इसमें दिखाई देती है। बिल्कुल ये कलर्ड स्ट्रक्चर है, हमारी आंखों का रंग इसी कोरोइड स्तर के कारण ही होता है। तो ब्लैक आई, ब्राउन आई या ब्लू आई, तो इसलिए ये बात भी सही है। गलत क्या हुआ यहाँ, सलाका और शंकु कोशिकाओं का पाया जाना, जो ऑप्शन नंबर टू है ये हमारा करेक्ट आंसर हो गया यहाँ पर। तो इस तरीके से हम इस क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं। तो ये भी सेवेंटी नंबर क्वेश्चन है, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखें, सेवेंटी वन नंबर है, फिर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, which of the following structure is not transparent. Eye का क्वेश्चन है यहाँ पर, कौन सी ट्रांसपेरेंट संरचना नहीं है यहाँ। कॉर्निया एक ट्रांसपेरेंट है, स्केलरा जो एक आउटर ये लेयर है, ये लेयर बच्चों यहाँ पर है, स्केलरा है, आगे का कॉर्निया है, ये कॉर्निया ट्रांसपेरेंट है, स्केलरा ये ट्रांसपेरेंट नहीं है। कंजक्टिवा है, इसके चारों तरफ एक ट्रांसपेरेंट है, लेंस एक ये भी ट्रांसपेरेंट है, तो आपका आंसर हो जाएगा ये स्केलरा। ऑप्शन नंबर टू आपका करेक्ट आंसर है। तो ये भी हम यहाँ पर सही तरीके से सीख सकते हैं स्ट्रक्चर के बेस पे। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर है 72, 72 क्या कह रहा है कि retina is present at the inner surface of, retina किसके भीतर स्तर पर उपस्थित होता है, रेटिना की बात कह रहा है। और रेटिना कह रहा है किसके भीतरी स्तर के ऊपर रेटिना यहाँ पर पाया जाता है। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है ये, किसके भीतर है, तब देखिएगा भीतर का मीनिंग बाहर की तरफ इसके अंदर, फिर कोरोइड, फिर यहाँ पर रेटिना, ये हमारे पास एस सी आर तीन लेयर है यहाँ पर। तो कोरोइड, कोरोइड के भीतर की तरफ रेटिना होता है बिल्कुल। सिलियरी बॉडी, सिलियरी बॉडी यहाँ पर है इसलिए ये नहीं होगा। आइरिस, ये भी आइरिस यहाँ पर नहीं होगा। एक्वस ह्यूमर, ये एक्वस ह्यूमर है यहाँ नहीं होगा। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो गया यहाँ पर, कोरोइड हो जाएगा। तो ये भी एक सिंपल सा स्ट्रक्चरली क्वेश्चन है, एक फैक्टोरियल क्वेश्चन है। फैक्ट हमें पता है, स्ट्रक्चर हमें पता है, तो हम इजी गोइंग है इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। और NEET में आजकल है आपको पता है बच्चों, इस टाइप के ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो बहुत ही कम समय में तुरंत कॉन्फिडेंस के साथ में ऐसे क्वेश्चन सॉल्व करें ताकि हमारा समय बचे बायोलॉजी के अंदर, और ये समय हम फिजिक्स के अंदर, ये समय हम केमिस्ट्री के अंदर, फिजिकल केमिस्ट्री में देके और 100% मार्किंग इन फिजिक्स और केमिस्ट्री में भी कर सकते हैं। बायोलॉजी न कि आपको सिलेक्शन दिलवाती है, बायोलॉजी आपको रैंक बूस्ट करवाती है, बायोलॉजी आपको टॉप कॉलेज है वो दिलवाने में सहायक है। बायोलॉजी न कि आपको केवल बायोलॉजी का पेपर सॉल्व करवाती है, बायोलॉजी आपको यदि आपके कंसेप्ट स्ट्रॉन्ग है तो आपको फिजिक्स को सॉल्व करवाती है, आपको केमिस्ट्री भी सॉल्व करवाती है समय बचा के। वो समय आप उसमें दोगे तो आप ज़्यादा से ज़्यादा न्यूमेरिकल है वो सॉल्व कर पाओगे यहाँ पर। तो इस तरीके से हम क्वेश्चन नंबर 72 है वो सॉल्व कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 73 की बात करें, which of the following layer of the retina is formed by the ganglionic layer। यहाँ तो रेटिना के स्तर की बात है, रेटिना में तीन स्तर होते हैं, number 1, number 2, number 3। Retina या हम कह सकते हैं ये रेटिना है, इस रेटिना में यहाँ पर है पहले फोटो रिसेप्टर सेल्स होती है, इसके बाद में यहाँ पर है न्यूरॉन होते हैं, बाइपोलर न्यूरॉन, इसके बाद में यहाँ पर है फिर न्यूरॉन होते हैं, इसे गैंग्लियोनिक लेयर, इसे बाइपोलर, इसे फोटो रिसेप्टर सेल कहेंगे। तो ये एक स्तर है। तो इसमें पूछा है गैंग्लियोनिक स्तर कौन सा होता है, तो सबसे अंदर का स्तर ये है, सबसे अंदर का स्तर है वो क्या होगा, गैंग्लियोनिक स्तर होगा यहाँ पर। तो हमारा आंसर क्या होगा, इनर मोस्ट लेयर है, ये हमारा रेटिना का स्तर है। तो हम कह सकते हैं इस प्रकार से क्वेश्चन नंबर जो 73 है उसमें हमारा जो सही आंसर होगा वो सही आंसर ऑप्शन नंबर फर्स्ट है हमारा यहाँ पर बच्चों क्या है सही आंसर होगा। तो ये एक इस तरीके से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। इसके बाद में नेक्स्ट बात करें यहाँ क्वेश्चन नंबर 74 की बात करें तो 74 नंबर जो क्वेश्चन है फिर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 74 क्या कहता है, Select an incorrect statement regarding the structure of eye. Eye के केस में इनकरेक्ट स्टेटमेंट हमें पहचानना है। यहाँ पर आई के केस में इनकरेक्ट स्टेटमेंट यहाँ पर पहचानना है। इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है कि blind spot is part of the retina without the rod and cone cell. Eye के रेस्पेक्ट में हम यहाँ पर आई की स्ट्रक्चर लें तो यहाँ पर ये ब्लाइंड स्पॉट है, यहाँ पर ये फोविया पार्ट है, इसमें केवल कौन है, यहाँ पर न रोड है न ही कौन है, दोनों ही नहीं है। तो अब देखो हमारा इजी हो जाएगा सॉल्व करना। Blind spot is a part of retina, बिल्कुल सही है, without the rod and cone cell, ये बात आपकी सही है। पूछा क्या है इसने, पूछा है गलत पहचानिए, पूछा है इन्होंने यहाँ पर रॉन्ग को पहचानिए, यहाँ पर रिगार्डिंग दी कौन सा है, इनकरेक्ट को पहचानिए यहाँ पर, तो ये बात सही है। फोविया हैज ओनली कॉन, ये बात भी हमारी सही है। Cornea is a vascular layer, cornea यहाँ पर होता है यहाँ, और कॉर्निया ए वेस्कुलर लेयर होती है, ध्यान रखना। कॉर्निया में किसी प्रकार की कोई रक्त वाहिनियां नहीं पाई जाती है, इसलिए ये कह रहा है कॉर्निया एक वेस्कुलर लेयर है, कॉर्निया एक संवहनीय स्तर है, तो इसलिए हमारा यही गलत हो जाएगा आई के रिस्पेक्ट में। Aqueous chamber is located between the lens and cornea, ये बीच का जो चैम्बर है इसको हम कहेंगे एक्वस चैम्बर, ये बात भी यहाँ पे राइट है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड जो है ये हमारा एक करेक्ट आंसर हो जाएगा, किसमें, क्वेश्चन नंबर 74 में। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 75 की बात करें तो फिर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, which of the following structure is not present in the internal ear है। इंटरनल ईयर में कौन सी संरचना नहीं पाई जाती है, ये बात है आप सीखी है बच्चों। तो कौन सी संरचना यहाँ पर इंटरनल ईयर के अंदर नहीं होती है? इंटरनल ईयर की संरचना में हम देखें तो इंटरनल ईयर में मोस्टली क्या पाया जाता है, vestibular apparatus, cochlea, organ of Corti ये होती है, ये बात हमने पढ़ ली। तो मेम्ब्रेनस लेबिरिंथ ये पाया जाता है। श्नाइडेरियन मेम्ब्रेन ये इंटरनल ईयर में नहीं होती है, नाक में होती है। हेलिकोट्रेमा ये पाई जाती है, वेस्टिबुलर अपरेटस ये पाया जाता है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, सीधा सा आंसर पड़ा है ऑप्शन नंबर 2 हमारा करेक्ट आंसर है। तो दूसरा जो आंसर है श्नाइडेरियन मेम्ब्रेन, जो नाक की झिल्ली में ऑल्फैक्टरी मेम्ब्रेन है उसके उसमें उसकी उस झिल्ली को हम कहेंगे श्नाइडेरियन मेम्ब्रेन। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर 76 की बात करें, 76 कह रहा है select a mismatch pair, mismatch pair of function and related structures, कार्य और संबंधित संरचनाओं में असुमेलित युग्म को पहचानिए।
क्या कह रहा है? Increase intensity of the vibration ear ossicle, कंपन की बढ़ी हुई तीव्रता कर्ण अस्थि का है, बिल्कुल सही है। हमारी ईयर ओसिकल है वो वाइब्रेशन मैग्नीफाई करती है, साउंड वेव है उसको मैग्निफिकेशन कर रही है। Sound reception basilar membrane in the cochlea, ये बात भी है। ध्वनि को ग्रहण कौन करता है? कोक्लिया की आधारीय झिल्ली करती है। शरीर में संतुलन बनाने का काम ओटोलिथ ऑर्गन करते हैं, ये बात भी हम यहाँ सही मान सकते हैं। Static equilibrium macula lutea in the utriculi, utriculi है जो हमारे वेस्टिबुलर अपरेटस के चैम्बर है, इन चैम्बर को कहेंगे हमें यूट्रिकुलस चैम्बर और सेकुलस चैम्बर के नाम से जानेंगे। यहाँ पर यूट्रिकुलस और सेकुलस चैम्बर के अंदर विशेष प्रकार की संवेदी संरचनाएं हैं जिसे हम कहेंगे मेकुली और मेकुला। इसी के अंदर है यहाँ पर है जो संरचनाएं पाई जाती है, संवेदी संरचनाएं पाई जाती है, जिसका नाम हमें मेकुला लूटिया भी कह सकते हैं। लेकिन ये काम क्या करेगी? शरीर को बैलेंस बनाना, किस अवस्था में? गतिक अवस्था में बैलेंस बनाने का काम करती है। यहाँ लिखा हुआ है स्टेटिक अवस्था में, तो हमारा ये क्या हो गया यहाँ पर, ये कार्य और संबंधित संरचना में असुमेलित की बात करता है, तो ये असुमेलित हो गया यहाँ। इस प्रकार से इस प्रकार से हम कहेंगे ऑप्शन नंबर फोर है वो हमारा क्या हो गया, एक करेक्ट आंसर हो गया, तो ये हम सही कर सकते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 77 की बात करें तो फिर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, endolymph remain present in. Endolymph ear का एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कहाँ कहाँ होता है एंडोलिम्फ? दो द्रव्य होते हैं, एक पेरीलिम्फ और एक एंडोलिम्फ। पेरीलिम्फ जो भी मेम्ब्रेनस लेबिरिंथ है इसके बाहर की साइड में तो होता है पेरीलिम्फ, इसके अंदर होता है एंडोलिम्फ। इसके बाद में कोक्लिया के अंदर तीन चेंबर है, इसमें होता है पेरीलिम्फ, इसमें होता है पेरीलिम्फ, इसमें होता है एंडोलिम्फ। इसके अलावा मीडिया, इसके अलावा वेस्टिबुलाई, इसके अलावा टिम्पेनाई, वेस्टिबुलाई, टिम्पेनाई। तो अब आपसे पूछा गया है एंडोलिम्फ कहाँ कहाँ है। एक तो एंडोलिम्फ है इसके अंदर, इसके अलावा मीडिया के अंदर, एक एंडोलिम्फ है हमारा मेम्ब्रेनस लेबिरिंथ के अंदर। हम यहाँ पर क्या कह सकते हैं, इसके अलावा वेस्टिबुलाई एंड इसके अलावा टिम्पेनाई, गलत बात। इसके अलावा वेस्टिबुलाई एंड इसके अलावा मीडिया, वेस्टिबुलाई गलत, मीडिया सही बात है। इसके अलावा मीडिया करेक्ट है, इसके अलावा टिम्पेनाई रॉन्ग है। इसके बाद में इसके अलावा vestibular apparatus and scala media, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो मेम्ब्रेनस लेबिरिंथ में यूट्रिकुलाई चैम्बर, सेकुलाई चैम्बर और अर्धवर्ताकार नलिकाओं के अंदर जो द्रव्य भरा रहता है इसको हम कहेंगे एंडोलिम्फ है। तो ऑप्शन नंबर 4 हमारा क्या है, करेक्ट आंसर है। तो ये हम समझ सकते हैं इस तरीके से क्वेश्चन नंबर 77 को। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर है जो 78 है, ये फिर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। Basilar membrane is present between, basilar झिल्ली कहाँ पाई जाती है? तब हम ईयर की बात करते हैं, इस ईयर के अंदर इस प्रकार से ये संरचना ही है। स्केला, इसको कहेंगे हम scala vestibuli, scala tympani, scala media. ये इस स्केला टिम्पेनाई के ऊपर इस मेम्ब्रेन को हम कहेंगे रीजनल मेम्ब्रेन, इस मेम्ब्रेन को हम कहेंगे बेसिलर मेम्ब्रेन। इसके ऊपर है एक और मेम्ब्रेन है, इसे कहेंगे टेक्टोरियल मेम्ब्रेन, जो ऑर्गन ऑफ कोर्टाई के ऊपर होती है। अब इस बेस में हम कहेंगे basilar membrane present in between, basilar membrane ही है किसके बीच में ये प्रेजेंट है, तो हम कह सकते हैं मीडिया, स्केला मीडिया और स्केला टिम्पेनाई के बीच में यहाँ पर ये कह सकते हैं यहाँ पर। तो स्केला वेस्टिबुलाई और स्केला टिम्पेनाई के बीच में, वेस्टिबुलाई और टिम्पेनाई के बीच में बेसिलर नहीं, स्केला वेस्टिबुलाई और स्केला मीडिया के बीच में, स्केला वेस्टिबुलाई और स्केला मीडिया के बीच में ये भी नहीं, स्केला मीडिया और स्केला टिम्पेनाई के बीच में, स्केला मीडिया और स्केला टिम्पेनाई के बीच में, मे बी मिडल ईयर और इंटरनल ईयर के बीच में नहीं। हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ये स्केला मीडिया और scala tympani, scala media option number third जो है वो हमारा करेक्ट आंसर है यहाँ पर। तो 78 के अंदर ऑप्शन नंबर थर्ड है वो हमारा बच्चों यहाँ पर एक करेक्ट आंसर होता है यहाँ। तो इस प्रकार से हम ईयर की संरचना स्ट्रक्चर पढ़ के और इस क्वेश्चन को हम सोल्व कर सकते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट बच्चों क्वेश्चन नंबर 79 की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 79 कह रहा है which of the following is not a category of water soluble hormone. Simple सा क्वेश्चन है कि हार्मोन दो प्रकार के है, एक वाटर सोल्यूबल है, एक फैट सोल्यूबल है। फैट सोल्यूबल है सभी स्टेरॉइड हार्मोन होते हैं, थायरोक्सिन हार्मोन होते हैं। तो generally protein hormone water soluble होते हैं, स्टेरॉइड नहीं होते हैं, पेप्टाइड होते हैं, एमीन होते हैं। तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा यहाँ पर, ऑप्शन नंबर 2 है हमारा करेक्ट आंसर है। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर 79 हमारा क्लियर हुआ। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर 80 फिर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, exocrine gland secrete their product into, बहिस्रावी ग्रंथि अपने उत्पाद किसमें डालती है? आपने पढ़ा है, कंसेप्ट कह रहा है कि ग्लैंड शरीर में दो प्रकार की, एक एक्सोक्राइन और एक एंडोक्राइन। एंडोक्राइन अपने उत्पाद ब्लड में डालती है, एक्सोक्राइन ग्लैंड अपने उत्पाद डक्ट के अंदर डालेगी अपनी, इसलिए हम कहते हैं इसे डक्ट युक्त ग्लैंड है। तो रुधिर में नहीं डालेगी, फ्लूइड में भी नहीं डालेगी, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? डक्ट या नलिका हो जाएगा, कैपिलरी भी नहीं होगा। तो ऑप्शन नंबर थर्ड है वो एक करेक्ट आंसर होगा। तो इस तरीके से हम सोल्व कर सकते हैं। इसके बाद में 81 की बात करें तो एंडोक्राइन सिस्टम रिलेटेड विद हमारा एंडोक्राइन सिस्टम किससे संबंधित है, तो एंडोक्राइन सिस्टम में संबंधित हमारा की बात करें तो इसमें एंडोक्राइन सिस्टम है वो high speed of communication service बिल्कुल सही बात है, low speed of communication service ये और ज्यादा सही बात है, बोथ ऑफ अबव दोनों ये गलत बात है, formation of the immune system में ये सही है लेकिन बहुत ज्यादा सही नहीं है क्योंकि थाइमस ग्लैंड करती है इम्यून सिस्टम। तो ज्यादा इसमें मैंने ये पूछना चाह रहा है कि कम्युनिकेशन से रिलेटेड पूछना चाह रहा है कि हाई स्पीड का कम्युनिकेशन है या लो स्पीड का। तो हाई स्पीड का कम्युनिकेशन है नर्वस सिस्टम करता है, एंडोक्राइन सिस्टम क्या है हमारा बच्चों लो स्पीड का कम्युनिकेशन है यहाँ पर। तो इस तरीके से हम यहाँ इस 81 क्वेश्चन को सही कर सकते हैं। लो स्पीड कम्युनिकेशन है, सर्विस किसकी है? एंडोक्राइन सिस्टम की। तो ऑप्शन नंबर टू है हमारा यहाँ पर एक करेक्ट आंसर होता है यहाँ। तो ये इस तरीके से बता सकते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, हम कहेंगे 82 नंबर क्वेश्चन। 82 कह रहा है कि diabetes insipidus is cause by, तो हमने कहा एडीएच हार्मोन, यदि एडीएच की कमी हो जाए तो डायबिटीज इंसिपिडस कहेंगे। इंसिपिडस का मीनिंग टेस्टलेस, इंसिपिडस का अर्थ होता है टेस्टलेस, तो इसलिए डायबिटीज है मूत्र ज्यादा बनेगा तो हम कहेंगे यहाँ पर पानी मूत्र के साथ में यूरिन के साथ में ज्यादा यहाँ पर निकलेगा। तो एडीएच की कमी, एडीएच की कमी क्यों हुई कि इसको हम कहेंगे हाइपो, हाइपो क्या डिक्रीज एडीएच, एडीएच का अल्प स्राव। तो ऑप्शन नंबर तीन हमारा यहाँ पर करेक्ट आंसर हो गया। तो इस तरीके से हम 82 क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर है 83, which of the following statement are correct for the cone of human eye. Cone के रेस्पेक्ट में दिया है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कौन से कथन मनुष्य की आँख की शंकु के लिए सही है, कौन सी। These are responsible for day light vision, नहीं नाइट विजन के लिए रेस्पॉन्सिबल है इसलिए गलत हो गया। These are responsible for colour vision, कौन की बात कर रहे हैं बच्चों? दो प्रकार की सेल है, पहले कंसेप्ट समझे, एक रोड एक कोन।
रोड ध्यान रखे नाइट विजन के लिए रिस्पॉन्सिबल है, इसमें रोडोप्सिन होता है। कौन बच्चों ध्यान रखे डे के लिए रिस्पॉन्सिबल है, जो कलर आइडेंटिफिकेशन में हेल्पफुल है, इसलिए पूछा है इसने किसके लिए यहाँ पर statement correct for the cones के लिए कहा है। अब देखिए these are responsible for day light vision, day light vision के लिए रिस्पॉन्सिबल है ये। These are responsible for colour vision, ये इसके लिए भी रिस्पॉन्सिबल है। These are responsible for photopic vision, photopic light की उपस्थिति में होने वाले विजन इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। इस प्रकार हम इसे 83 क्वेश्चन में फर्स्ट भी राइट है, सेकंड भी राइट है, थर्ड भी राइट है, तो हमारा ऑप्शन नंबर है 1 नहीं, 2 नहीं, 3 नहीं, ऑप्शन नंबर 4 है हमारा यहाँ पर क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो हम इसको इस प्रकार से सोल्व कर सकते हैं यहाँ पर। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर 84 की बात करें, 84 कह रहा है which of the following is are not correct for the rod. Rod के लिए क्या सही नहीं है, ये फिर ईयर का आई का क्वेश्चन पूछ लिया आप, रिसेप्टर का क्वेश्चन पूछ लिया। निम्नलिखित में कौन सा शलाका के लिए सही नहीं है, क्या ट्विल लाइट विजन या scotopic vision. Twilight meaning मंद प्रकाश में विजन, मंद प्रकाश में उत्पन्न होने वाले विजन को हम कहेंगे स्कोटोपिक विजन। तो करेक्ट स्टेटमेंट है, ये पूछा है सही नहीं है। डे लाइट विजन गलत बात है। More sensitive for light than cone, प्रकाश के लिए शंकु की तुलना में अधिक संवेदनशीलता। एग्जैक्ट यहाँ पर एक छोटा सा प्रकाश, अंधेरे में आने वाला, रूम में प्रवेश करने वाला हल्का सा प्रकाश के प्रति रोड क्या है, सेंसिटिव होते हैं। लेकिन कौन को एक पुंज चाहिए प्रकाश का, एक क्लस्टर चाहिए प्रकाश का, तब सेंसिटिव होते हैं। इसलिए रोड प्रकाश में कौन की अपेक्षा करते हैं, ज्यादा संवेदनशीलता प्रदर्शित करते हैं। Rod cell contain rhodopsin pigment, ये बात भी सही है। हमारा आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड ओनली, केवल सेकंड हम कह सकते हैं, तो ऑप्शन नंबर 2 है इसमें, ये हमारा क्या है, राइट आंसर हो जाएगा। तो 84 के अंदर है हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर 2, केवल सेकंड ओनली। तो इस प्रकार से ये हम कह सकते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट 85 की बात करें, 85 के अंदर which of the following is are consider as a balancing receptor with otolith. Otolith हमने पता है क्रिस्टा के अंदर होता है, क्रिस्टा कहाँ होता है, एम्पुला में, एम्पुला कहाँ होते हैं, सेमी सर्कुलर कैनाल के अंदर यहाँ पर है। तो receptor in semi circular canal, बात सही है, लेकिन सेमी सर्कुलर का दूसरा जो हिस्सा है, इंपॉर्टेंट हिस्सा है, यहाँ पर ओटोलिथ का संतुलन बनाने का काम कर रहा है। ये कहाँ होता है? एम्पुला के अंदर है, ये हिस्सा यहाँ पर पाया जाता है। तो ओटोलिथ की बात कर रहा है यहाँ, तो मैकुला के अंदर ये हिस्सा यहाँ पर उपस्थित होता है। तो हम यहाँ पर क्या कहेंगे, 85 के अंदर है हमारा आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर ध्यान रखिए मैकुली हमारा आंसर हो जाएगा। Receptor in the semi circular canal नहीं है। इसके बाद में क्रिस्टा, क्रिस्टा के अंदर है नहीं, ऑलफैक्ट्री मेम्ब्रेन नहीं, तो एग्जैक्ट आंसर हो जाएगा यूट्रिकुलाई चैम्बर है और सेकुलाई चैम्बर है, वहां पर ही ये होता है। तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2 है, हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद में 2 हमारा यहाँ पर बच्चों ध्यान रखिए करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद में आप देखिए नेक्स्ट यहाँ पर इसको हम समझ सकते हैं 86 क्वेश्चन। 86 के अंदर कह रहा है the membrane covering, membrane covering the sound sensory hair cell of the human ear is known as. तो ये ऑर्गन ऑफ कोर्टाई से पूछा गया है। ये ऑर्गन ऑफ कोर्टाई के चारों तरफ यहाँ ऊपर मेम्ब्रेन रहता है, इसको हम बोलते हैं टेक्टोरियल मेम्ब्रेन। टेक्टोरियल मेम्ब्रेन, तो ऑप्शन है basilar membrane, Reissner membrane, neurosensory membrane. तो ऑप्शन नंबर 4 हमारा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर, इसमें फोर्थ करेक्ट आंसर हो जाएगा। Then next हम कह सकते हैं यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन देखें तो 87 फिर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। The part human ear associate with the hearing is, मनुष्य के कान का श्रवण से संबंधित कौन सा भाग है? तो कोकलिया भाग संबंधित है। कोकलिया में भी कौन है यहाँ पर? तो टेक्टोरियल मेम्ब्रेन यहाँ पर संबंधित है, बेसिलर झिल्ली संबंधित है। तो रीजनर नहीं होगा, रीजनर नहीं होगा, बेसिलर मेम्ब्रेन और टेक्टोरियल मेम्ब्रेन, इसके ऊपर क्या होता है? Organ of Corti, organ of Corti यहाँ पर उपस्थित है। तो ये हमारा एक करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखें, क्वेश्चन नंबर 88 की बात करें। 88 consider about the following structures, निम्नलिखित संरचनाओं पर विचार कीजिए। ओटोलिथ, सेकुलस, यूट्रिकुलस, कोर्टिक अंग, रीजनर झिल्ली, क्रिस्टी। इसमें कौन सी संरचना है वेस्टिबुलर अपरेटस का भाग नहीं है, ध्यान रखें। Which of these structures are not considered as the part of the vestibular structures, vestibular apparatus? तो वेस्टिबुलर में आपको पता है ओटोलिथ होता है, सेकुलस होता है, कोर्टिक अंग नहीं होता है, रीजनर की मेम्ब्रेन नहीं होती है, क्रिस्टी होती है। तो सी और डी है ये वेस्टिबुलर का पार्ट नहीं है यहाँ पर। सी और डी कहाँ पर है? ऑप्शन नंबर 1 के अंदर है। इसलिए हमारा बच्चों ऑप्शन नंबर 1 है, इससे 88 नंबर जो क्वेश्चन है इसमें ऑप्शन नंबर 1 है हमारा यहाँ पर एक करेक्ट आंसर हो जाता है। तो इस तरीके से हम इस क्वेश्चन का आंसर है दे सकते हैं। फिर इसके बाद में नेक्स्ट आता है बच्चों 89 नंबर क्वेश्चन हम देखें, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, 89 की बात करेंगे तो फिर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया कि एएनएफ कौन सीक्रेट करता है, तो एएनएफ आपको बताया हृदय सीक्रेट करता है, तो ऑप्शन नंबर चार है हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर। एएनएफ हृदय के द्वारा, हृदय की वाल के द्वारा स्रावित होने वाला हार्मोन है, जो कब स्रावित होता है, बीपी बढ़ जाता है तब स्रावित होता है। बीपी को कम करने के लिए ये क्या है, हेल्पफुल होता है, इसलिए एल्डोस्टेरोन के अगेंस्ट में भी काम करता है, एडीएच के विरोध में भी ये काम करता है। तो इस तरीके से हम इस कंसेप्ट को समझ सकते हैं। 90 नंबर क्वेश्चन है, फिर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, Eustachian canal help to the equalize the air pressure of the middle ear with the external air pressure during. Eustachian नलिका किस समय मध्य कर्ण के वायुदाब को बाह्य वायुदाब के बराबर बनाए रखने में सहायता करती है, कहां पर ये? तो ध्यान रखें यूस्टेकियन ट्यूब मध्य कर्ण में पाई जाती है, जो हमारे फेरिंग्स में खुलती है। अब ये किस स्थान पर है, हमारे बाहरी वायुदाब और आंतरिक वायुदाब को बन, समान बनाए रखने में काम करेगी। तब देखिए बच्चों, जब हम पहाड़ पर चढ़ते हैं तो जैसे जैसे पहाड़ पर चढ़ेंगे तो ऊपर क्या है, दाब बढ़ता जाएगा। दाब जैसे जैसे यहाँ पर बढ़ता जाएगा यहाँ, तो ऐसे केस के अंदर हमारे अंदर ब्लीडिंग शुरू हो सकती है। तो इससे बाहरी और अंदरी वायुदाब के बनाए रखने को सडन जब चेंज करते हैं तब तो बनाए रखने का काम कौन करेगा यहाँ पर, यूस्टेकियन ट्यूब। तो resting condition in hill area, पहाड़ी क्षेत्र में विश्राम के समय नहीं, रेस्टिंग कंडीशन इन बीच, समुद्र के किनारे के विश्राम के समय नहीं, sudden change in the altitude, ऊंचाई पर अचानक हम चले जाए उस समय हमारे अंदर है वायुदाब बनाने का काम कर रही है। Running on a plain road, समतल सड़क पर दौड़ते समय नहीं। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, sudden change in the altitude, third number option है वो हमारा यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ये फिर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बनता है बच्चों। इसके बाद में इसके 91 क्वेश्चन एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Consider about the following ear ossicles. Ear ossicles के लिए यहाँ पर बताया गया है कि इसको कंसीडर करें यहाँ, तो ईयर ओसिकल्स में यहाँ पर हम कहेंगे कि मेलियस, इनकस, स्टेप्स तीन अस्थियां हैं। फिर कह रहा है which of the following receptors represent the correct sequence of transfer of the sound vibration from ear drum to membrane of fenestra ovalis. तो बच्चों निम्नलिखित में कह रहा है कि कौन सा एक कान के पर्दे से फेनेस्ट्रा ओवेलिस की झिल्ली तक ध्वनि कंपन के स्थानांतरण का सही क्रम है। तो हम हमारे ईयर ड्रम की बात करें जो बाह्य कर्ण का हिस्सा है, इसके बाद में मध्य कर्ण की बात करें, ये इंटरनल ईयर है, ये बाह्य कर्ण है, ये मध्य कर्ण है, ये टिम्पेनिक मेम्ब्रेन है, इससे एक बोन यहाँ पर जुड़ी रहती है, इससे फिर दूसरी बोन जुड़ती है, इससे फिर यहाँ पर तीसरी बोन जुड़ती है, इस प्रकार से जान जुड़ती है, इसे कहेंगे फेनिस्ट्रा ओवेलिस, फेनिस्ट्रा ओवेलिस। यहाँ पर होता है फेनिस्ट्रा रोटेंडस। ध्वनि तरंगे बाह्य कर्ण ग्रहण करने का काम करेगा। ये ध्वनि तरंगे यहां से कान के पर्दे के पास में आएगी और इसमें वाइब्रेशन आएगा। इस वाइब्रेशन में एम्पलीफिकेशन करने का काम है पहले मेलियस, फिर इनकस, फिर स्टेपिस करती है, फिर ये फेनिस्ट्रा ओवेलिस में जाएगा। यहाँ पर जो मेम्ब्रेनस है, मेम्ब्रेन पाई जाती है, ये और एम्पलीफाई कर देगी और यहाँ पर इसमें वाइब्रेशन पैदा कर देगी। तो ध्वनि तरंगों में ओवेलिस से ये स्केला वेस्टिबुलाई के अंदर प्रवेश करता है। क्रम पूछा है इस क्वेश्चन के अंदर है, तो सबसे पहले क्या आया हमारे मेलियस के अंदर, तो ए है ए के अंदर, फिर इनकस बी के अंदर, फिर सी के अंदर। तो हमारा ए बी सी फर्स्ट जो ऑप्शन है ये हमारा करेक्ट आंसर हुआ। इस तरीके से इस कंसेप्ट के द्वारा हम कई चीजें यहाँ पर सीख सकते हैं। तो मैं होप कर सकता हूँ कि ये आपके समझ में आया है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 92 एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कंसेप्चुअल क्वेश्चन है। Which of these statement are related with the endocrine gland are correct है। अंतःस्रावी ग्रंथियों से संबंधित निम्नलिखित में कौन से कथन सत्य है? तो विभिन्न प्रकार की हमारे अंदर जो एंडोक्राइन ग्लैंड है उसके संबंधित कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं। उन स्टेटमेंट के बारे में बच्चों हम पढ़ेंगे तो उसके द्वारा यहाँ पर बताया जाता है कि एंडोक्राइन ग्लैंड के सिस्टम के अंदर जो कुछ स्टेटमेंट दिए जाते हैं, इन स्टेटमेंट में हम कहेंगे यहाँ पर these secrete hormone. तो बिल्कुल ये स्टेटमेंट आपका करेक्ट आंसर है यहाँ की ये हार्मोन बच्चों स्रावित करती है। तो इसके बाद में ये ग्रंथियां नलिका विहीन है, यहाँ पर these are ductless, तो ये बात भी आपकी करेक्ट है। सभी ग्रंथियां मेसोडर्म से उत्पन्न होती है, ये बेटा यह गलत है यहाँ की, सभी ग्रंथियां मेसोडर्म से उत्पन्न नहीं होती है। हम जानते हैं कि पीयूष ग्रंथि या पिट्यूटरी ग्लैंड है, इसका ओरिजिन एक्टोडर्म से होता है। हम जानते हैं कि थायराइड ग्लैंड है, उसका ओरिजिन एंडोडर्म से होता है। थाइमस का ओरिजिन एंडोडर्म से होता है, इसलिए हमारा ये स्टेटमेंट रॉन्ग हो गया। फिर स्टेटमेंट नंबर फोर दे रहा है ये अंतःस्रावी तंत्र बनाती है, बिल्कुल सही बात कर रहा है, these form endocrine system है, तो एंडोक्राइन सिस्टम फॉर्म कर रही है। तो हमारा करेक्ट आंसर पूछा है, ए करेक्ट है, बी करेक्ट है और डी करेक्ट है यहाँ पर। तो ऑप्शन नंबर एक दे रखा है ए बी सी, ये हमारा रॉन्ग हो गया। ए बी डी ये हमारा करेक्ट है यहाँ पर, तो ए और बी नहीं, B C D, C D नहीं, सी यहाँ पर है नहीं है, इसलिए रॉन्ग हो गया। तो हमारा यहाँ पर एग्जैक्ट जो आंसर होता है ऑप्शन नंबर टू हमारा एग्जैक्ट आंसर है, करेक्ट आंसर है। तो इस तरीके से हम इस क्वेश्चन को बहुत अच्छी तरह समझ सकते हैं। इसके बाद में देखिए बच्चों, जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो यहाँ पर है, क्या कहना चाह रहा है। क्वेश्चन नंबर है 93 जो क्वेश्चन है, फिर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बनता है। 93 क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि which of following hormone is secreted from an organs structure which is known to perform both neural and endocrine function. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एक कंसेप्चुअल क्वेश्चन बनता है बच्चों। कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा हार्मोन उस अंग या संरचना से स्रावित होता है जो अंतःस्रावी और तंत्रिकीय दोनों कार्यों को संपादित करने के लिए जाना जाता है। तो एक इंपॉर्टेंट यहाँ पर करेक्टर बनता है, कौन सा हार्मोन है, ये कह रहा है अंतःस्रावी का भी काम कर रहा है और तंत्रिका स्रावी का भी यहाँ पर काम कर रहा है। तो तब देखिए बच्चों हमारा आंसर है ACTH। ACTH केवल पिट्यूटरी ग्लैंड के द्वारा स्रावित होने वाला हार्मोन है, इसलिए अंतःस्रावी का काम कर रहा है। इसके बाद में सोमेटोस्टेटिन बच्चों एक इंपॉर्टेंट हार्मोन है ये। हम कहते हैं हाइपोथैलेमस के द्वारा जी एच आर एच स्रावित होता है। इसके फंक्शन को इनहिबिट करने के लिए जी एच आई एच स्रावित होता है। जी एच आई एच और जी एच आर एच दोनों इनहिबिटरी हार्मोन है। लेकिन यहाँ इस कंसेप्ट के साथ में जो क्वेश्चन पूछा गया है वो कह रहा है कि अंतःस्रावी तंत्र के द्वारा स्रावित हो रहा है और यह एंडोक्राइन फंक्शन है उसका भी कार्य संपादित कर रहा है। हम जानते हैं हाइपोथैलेमस एक ऐसा पार्ट है हमारे ब्रेन का जो connecting link in between endocrine system and nervous system, तो इसके द्वारा स्रावित होने वाला हार्मोन है वो यहाँ दोनों का फंक्शन संपन्न करता है, इसलिए सोमेटोस्टेटिन बच्चों option number two is correct answer. तो इसके बाद में दे रखा है नेक्स्ट आंसर हमारा निकल गया। फिर भी हम यहाँ नेक्स्ट कॉर्टिकॉइड हार्मोन की बात करेंगे। कॉर्टिकॉइड हार्मोन हम जानते हैं कि ये हार्मोन जितने भी है वो एड्रिनल ग्लैंड्स के कॉर्टेक्स भाग के द्वारा यहाँ पर स्रावित होते हैं। और प्रोलैक्टिन हार्मोन आप जानते हैं बच्चों, प्रोलैक्टिन हार्मोन है वो यहाँ पर स्रावित होते हैं पीयूष ग्रंथि के अग्रभाग द्वारा, मिल्क के सिंथेसिस और मिल्क के सिक्रीशन में हेल्पफुल है। तो इस तरीके से बच्चों एक क्वेश्चन के द्वारा हम कई कंसेप्ट है वो सीख सकते हैं। तो इस क्वेश्चन के अंदर हमारा ऑप्शन नंबर टू है वो करेक्ट आंसर है। इसके बाद में नेक्स्ट बच्चों हम देखेंगे यहाँ पर है क्वेश्चन नंबर है 94 की बात करेंगे तो 94 फिर एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट बनता है। 94 कह रहा है which of following is not a gonadotropic hormone. कौन सा हार्मोन है जो जनदपोषी या गोनेडोट्रोपिन नहीं है यहाँ पर? तो हम यहाँ पर बात करेंगे एफएसएच बच्चों एक गोनेडोट्रोपिन हार्मोन है जो गोनेड्स पर काम करता है। एलएच एक गोनेडोट्रोपिन हार्मोन है जो गोनेड्स पर काम करता है। दोनों ही गेमेटोजेनेसिस में सहायक है। यहाँ पर फीमेल के अंदर एलएच ओवुलेशन की क्रिया है वो करवाता है। एलएच सर्ज जिसे कहते हैं मेंस्ट्रुअल साइकिल के मिड में सर्वाधिक मात्रा में स्रावित होता है। तो ये क्या है, गोनेडोट्रोपिन हार्मोन है। लेकिन प्रोजेस्ट्रोन हार्मोन एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट बनता है, ये गोनेडोट्रोपिन नहीं है। हम पूर्व में क्वेश्चन के कंसेप्ट के द्वारा ये हम सीख चुके हैं कि प्रोजेस्ट्रोन हार्मोन एक ओवेरियन हार्मोन है, एक ओवेरियन हार्मोन है which is secrete by secrete by the corpus luteum और आफ्टर प्रेगनेंसी प्लेसेंटा है, इसके द्वारा यहाँ पर सीक्रेट किया जाता है। प्रोजेस्ट्रोन हार्मोन आप जानते हो बच्चों, progesterone hormone also known as a pregnancy hormone. Pregnancy को मेंटेनेंस रखना, हमारे यूट्रस की स्मूथ मसल्स है उसकी कॉन्ट्रैक्शन को रोकने का काम है वो प्रोजेस्ट्रोन करता है। हमारे यूट्रस की थिकनेस को मेंटेन रखने का काम प्रोजेस्ट्रोन करता है। प्रोजेस्ट्रोन और हमारे मेमोरी ग्लैंड के एल्यूलाई है उसके डेवलपमेंट में भी यहाँ प्रोजेस्ट्रोन सहायक है। तो इस प्रकार से यहाँ पर कई काम किया जाता है। यहाँ पूछा है कि गोनेडोट्रोपिन कौन सा नहीं है, तो गोनेडोट्रोपिन प्रोजेस्ट्रोन है नहीं है, एफएसएच और एलएच दोनों गोनेडोट्रोपिन हार्मोन है। तो इस तरीके से हम इस कंसेप्ट के द्वारा, इस क्वेश्चन के द्वारा कई प्रकार के कंसेप्ट क्लियर करके कई तरीके के क्वेश्चन हम सोल्व कर सकते हैं। तो I hope you are clear about the understanding about the questions. इसके बाद में नेक्स्ट हम देखें क्वेश्चन नंबर 94 की बात करें। 94 एक हमने यहाँ पर क्लियर किया। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर 95 की बात करें। 95 बच्चों क्या कह रहा है कि which of the following is not a function of the somatotropin hormone. ध्यान रखें निम्नलिखित में कौन सा एक सोमेटोट्रोपिन हार्मोन है का कार्य नहीं है। यहाँ सोमेटोट्रोपिन हार्मोन का मीनिंग है यहाँ पर ग्रोथ हार्मोन, ग्रोथ हार्मोन का मीनिंग है एसटीएच हार्मोन। इसका कार्य कौन सा नहीं है, तब ध्यान रखिए कौन सा ये कार्य यहाँ पर सोमेटोट्रोपिन हार्मोन के द्वारा नहीं किया जाता है। तो बच्चों आप देखिएगा एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बनता है, सोमेटोट्रोपिन से संबंधित बात कर रहा है। यहाँ पर बोन का इलोंगेशन की बात करें तो बिल्कुल बोन, बोन इलोंगेशन में सोमेटोट्रोपिन हार्मोन है वो हेल्पफुल है, एक इंपॉर्टेंट यहाँ कंसेप्ट बनता है। इसके बाद में दूसरा यहाँ पर कह रहा है कि लाइसिस की बात करें, प्रोटी प्रोटियोलाइसिस की बात करें तो ये यहाँ पर थोड़ा डाउटफुल है, क्योंकि बोन इलोंगेशन करवा रहा है, सेल डिवीजन करवा रहा है, बॉडी की ग्रोथ करवा रहा है। इसके लिए बच्चों प्रोटीन सिंथेसिस की आवश्यकता होती है। इसके लिए हमें कह सकते हैं कि प्रोटीन सिंथेसिस करवाने में ये हार्मोन हेल्पफुल है। तो ये कह रहा है प्रोटियोलाइसिस, प्रोटीन को तोड़ना, तोड़ने का काम ये नहीं करवाता, प्रोटीन सिंथेसिस करता है। प्रोटीन सिंथेसिस के साथ में ये जो हार्मोन है कैसे करता है, एमिनो एसिड को यहाँ पर अपटेक करने में ये हार्मोन हेल्पफुल है। सेल के अंदर अधिक से अधिक एमिनो एसिड है वो अंदर अपटेक करेगा यहाँ। तो इस तरीके से ये हम कहेंगे नहीं में, तो ऑप्शन नंबर टू है ये आपका इस क्वेश्चन के रिस्पेक्ट में करेक्ट आंसर है यहाँ पर। तो ये कंसेप्ट आपने यहाँ पर समझा, तो ये एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट बनता है। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर है नेक्स्ट देखें बच्चों, हम यहाँ पर क्वेश्चन नंबर है 96 की बात करें, 96 से फिर एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट के साथ में ये क्वेश्चन आता है, which of following is not cause due to hypothyroidism. Hypothyroidism की बात की है। थायराइड ग्लैंड की दो कंडीशन होती है। थायराइड के द्वारा स्रावित होने वाले हार्मोन टी थ्री और टी फोर दो कंडीशन के साथ हमारे पास में डिजीज उत्पन्न करते हैं। एक यदि टी थ्री का लेवल है, यदि टी थ्री का लेवल या टी फोर का लेवल कम हो जाए, कम हो जाए तो इस कंडीशन को बच्चों हम कहेंगे हाइपो। यदि टी थ्री का लेवल या टी फोर का लेवल अधिक हो जाए तो इसे हम कहेंगे हाइपर। ये हमारा कंसेप्ट बनता है। अब हाइपो क्या है, हम थायरोक्सिन हार्मोन की बात कर रहे हैं तो हाइपोथायरॉयडिज्म की बात कर रहा है। हाइपो का मीनिंग होता है कम स्राव होना, जिसमें ऐसे व्यक्ति जिसके अंदर टी थ्री और टी फोर कम स्रावित हो या टी थ्री और टी फोर ज्यादा स्रावित हो तो कौन सी डिजीज होएगी। कम स्रावित होने पर बच्चों कई प्रकार के रोग होते हैं। यहाँ कम स्रावित होने पर आप जानते हो, यदि ये कम स्रावित हो तो इस केस के अंदर यहाँ पर हम यहाँ देखेंगे जो हार्मोन यहाँ पर स्रावित होती है कम में, यदि टी थ्री और टी फोर हार्मोन कम स्रावित हो तो इसके अंदर है हम कहेंगे कौन कौन से, तो क्रिटिनिज्म एक रोग है वो होता है। इसके बाद में मिक्सिडिमा एक रोग है वो होता है। इसके बाद में हाशिमाटो एक रोग है वो होता है। इसके बाद में गोइटर एक रोग है वो यहाँ पर है टी थ्री और टी फोर की कमी से हो जाता है भिन्न भिन्न अवस्थाओं में। क्रिटिनिज्म में बाल्यकाल प्रावस्था में, मिक्सिडिमा वयस्क प्रावस्था में, हाशिमोटो एक ऑटो इम्यून डिजीज है और गोइटर आयोडीन की कमी से होने वाला रोग है। लेकिन ज्यादा हो जाए तब हम कहेंगे यहाँ पर है एक्सोप्थेल्मिक गोइटर, जिसमें दो कंडीशन हो सकती है। एक कंडीशन को हम कहेंगे यहाँ पर ग्रेव रोग के नाम से जानते हैं, ग्रेव डिजीज के नाम से जानते हैं। कंडीशन यहाँ पर कहलाती है ग्रेव है। यहाँ एक ये कंडीशन एक प्रकार की एक्सोप्थेल्मिक गोइटर कहलाती है जो अधिकता से होता है। तो यहाँ पर पूछा है कि कौन सा थायराइड के कम स्राव से नहीं होता है? तो मिक्सिडीमा कम स्राव से होता है। इसके बाद में हाशीमोटो है वो भी कम स्राव से होता है। इसी प्रकार से गल डिजीज है वो भी यहाँ पर कम स्राव से होती है। लेकिन ग्रेव डिजीज अभी मैंने कहा कि ग्रेव डिजीज है वो यहाँ पर इसमें अधिक स्राव से होने वाला रोग है। किसके? टी थ्री और टी फोर के अधिक स्राव से होने वाला रोग है, इसको हम कहेंगे ग्रेव डिजीज कहेंगे। तो इस प्रकार से हमारा एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ बन जाता है। तो इस एक क्वेश्चन के द्वारा कई कंसेप्ट हम सीख सकते हैं। तो ग्रेव डिजीज हमारा ऑप्शन नंबर फोर में है, इसलिए हमारा फोर्थ जो आंसर है वो करेक्ट आंसर है। यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन को हम करेक्ट आंसर कहेंगे। तो तो इस तरीके से हम यहाँ पर थायराइड ग्लैंड का कंसेप्ट सीख सकते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट बात करें क्वेश्चन नंबर है 97 की बात करें, यहाँ पर 97 नंबर क्वेश्चन है वो भी एक अपने आप में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कह रहा है कि which of following is not cause by the Collip hormone. Collip hormone का मीनिंग आपको पहले भी बताया था, पीटीएच हार्मोन को हम कोलिप हार्मोन कहते हैं। कोलिप हार्मोन का कौन सा कार्य नहीं हो सकता? तो हम जाने कि कोलिप हार्मोन का काम क्या है। कोलिप हार्मोन का मीनिंग है पीटीएच हार्मोन। कोलिप हार्मोन का अर्थ है पीटीएच हार्मोन। पीटीएच हार्मोन का मीनिंग है पैराथायराइड ग्लैंड के द्वारा, पैराथायराइड ग्लैंड के द्वारा स्रावित होने वाला हार्मोन। पैराथायराइड ग्लैंड कहाँ होती है? थायराइड ग्लैंड के बिहाइंड है। Para, para meaning outside of the thyroid है। थायराइड ग्लैंड के यहाँ पर है, पृष्ठ भाग की तरफ है, पीछे की तरफ है, ये चार छोटी छोटी ग्रंथियों के रूप में उपस्थित होती है। क्या काम कर रही है पीटीएच हार्मोन या ग्लैंड क्या काम करती है? तो जनरली बच्चों इनका काम है कि कैल्शियम का जो लेवल है वो इंक्रीज करना। कहां पर इंक्रीज करना? ब्लड के अंदर है कैल्शियम का लेवल इंक्रीज करना। यहाँ पर कैसे इंक्रीज करेगा? तो जो भी हमारी बोन है उसकी ऑस्टियोक्लास्ट कोशिका को सक्रिय करके यहाँ पर कैल्शियम को बोन से निकाला जाएगा, जिसके कारण कैल्शियम अधिक होगा। हमारे आंत्र में, इंटेस्टाइन में कैल्शियम है उसका अवशोषण किया जाएगा, इसलिए कैल्शियम अधिक होगा। हमारे जो नेफ्रॉन है उसके एक ट्यूबुलर पार्ट है जिसको कहते हैं डीसीटी, उस डीसीटी में कंडीशनल अब्जॉर्प्शन है उसको बढ़ाया जाएगा, तो यूरिन के साथ में पास आउट होने वाले कैल्शियम है उसको यहाँ पर अवशोषित करवाया जाएगा। इस तरीके से कैल्शियम को मेंटेन रखने में यहाँ पर सहायक है। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं स्टिमुलेशन ऑफ द ऑस्टियोक्लास्ट कोशिका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। यहाँ पर ये करेक्ट बात है या नहीं के पूछा है। हाइपरकैल्मिया हाइपरकैल्मिया मतलब ब्लड में कैल्शियम की मात्रा को बढ़ाना, बिल्कुल यहाँ भी ये भी हम कह सकते हैं। यहाँ पर inhibition of the calcium ion reabsorption in the nephron, ये बच्चों गलत है, इनहिबिशन नहीं करता, ये क्या करता है, नेफ्रॉन के अंदर कैल्शियम को अवशोषित करवाने में यहाँ पर हेल्पफुल है। या मैंने अभी बताया कि हमारा बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है ये बच्चों ध्यान रखें हार्मोन का। हमारी जो डीसीटी है, इस डीसीटी के अंदर है, जब ये मान लो हमारी डीसीटी है, इस डीसीटी के अंदर है जीएफ यहाँ से पास आउट होता है। हमारी एनसीईआरटी एक्सक्रीशन में बोलती है कि एडीएच हार्मोन और एल्डोस्टेरोन हार्मोन जो सोडियम का बैलेंस करने में सहायक है, पानी का बैलेंस करने में सहायक है, लेकिन यहीं से उसके साथ में कंसेप्ट है जो बनता है 2020 के अंदर एक क्वेश्चन पूछा भी गया है बच्चों, ये कैल्सिट्रायोल हार्मोन है या किडनी है उसको रिमूव कर दिया जाए तो हमारे शरीर के अंदर कौन सी क्रिया प्रभावित होगी, तो किडनी रिमूव कर देंगे तो बच्चों ध्यान रखना कैल्सिट्रायोल वो सीक्रेट नहीं होगा, कैल्सिट्रायोल सीक्रेट नहीं होगा तो विटामिन डी है थ्री है वो हमारे अंदर कैल्शियम अवशोषण में सहायक होता है, तो वो कैल्शियम का अवशोषण नहीं कर पाएगा और विटामिन डी काम करता है, यहाँ पीटीएच के बांधी काम करता है। तो इसी तरीके से यहाँ से कैल्शियम का अवशोषण ब्लड के अंदर है रीअब्जॉर्प्शन कराने में हेल्पफुल है। यहाँ कौन पीटीएच है, यहाँ यहाँ सहायक है। तो अब हमारे पास में ये पॉइंट कह रहा है inhibition of calcium reabsorption in nephron, नहीं यहाँ पर stimulation of the calcium reabsorption in the nephron, एक बहुत ही अच्छा स्टेटमेंट है बच्चों। हम यहाँ पर बियॉन्ड the NCERT जाया है, थोड़ा सा एक्सटेंशन करके इस क्वेश्चन को कंसेप्ट समझ सकते हैं, इसलिए हमारा ये क्या है करेक्ट आंसर हो जाता है। नहीं भी बात करें absorption of the calcium in the intestine, इसमें भी ये बढ़ाता है, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो थर्ड है हमारा ये बच्चों एक करेक्ट आंसर होगा। तो I hope ये कंसेप्ट आप बहुत अच्छी तरह समझ में आया होगा, क्योंकि एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट बनता है और इसी क्वेश्चन NEET के अंदर पूछा जा सकता है, तो इसलिए इस कंसेप्ट को बच्चों ध्यान रखिए यहाँ पर। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर 98 की बात करें हम, यहाँ 98 फिर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है बच्चों। 98 क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है, ये कह रहा है select the part of pituitary gland. Pituitary gland है उसके पार्ट को हमें यहाँ पर सिलेक्ट करना है, तो ये कौन कौन से पार्ट है जो क्वेश्चन के रूप में यहाँ पूछा जा रहा है कि select the part of pituitary gland which is not under the hormone control by the hypothalamus. कौन सा इसमें ऐसा भाग है पिट्यूटरी ग्लैंड का जो हाइपोथैलेमस के हार्मोन के कंट्रोल में नहीं है यहाँ। तो ये बात कहना चाह रहा है पीयूष ग्रंथि के उस भाग को चुनिए जो हाइपोथैलेमस के हार्मोनी नियंत्रण में नहीं होता है। बिल्कुल बच्चों हम ध्यान रख, हमें पता है बार बार ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है किसी न किसी रूप में, ये हमारा हाइपोथैलेमस है, और इस हाइपोथैलेमस में यह हमारा एडिनो हाइपोफाइसिस है, इसी के साथ में यह न्यूरो हाइपोफाइसिस है। न्यूरो हाइपोफाइसिस में आपको पता है डायरेक्ट यहाँ पर न्यूरॉन एंटर करते हैं, इसको नियंत्रित करते हैं। हाइपोथैलेमस में हाइपोफाइसियल पोर्टल सिस्टम है, इसके द्वारा यहाँ पर अनेक आर एच और I H स्रावित होती है जो एडिनो हाइपोफाइसिस को कंट्रोल करती है यहाँ पर। तो कंट्रोल नहीं करने वाला भाग का चयन करना है। तब हम देखेंगे एडिनो हाइपोफाइसिस में कई पार्ट होता है, जिसे पारस डिस्टेलिस कहते हैं। यहाँ पर न्यूरो हाइपोफाइसिस को पारस नर्वोसा कहते हैं, इसके बीच में पारस इंटरमीडिया कहेंगे, जो किसका पार्ट है, एक एडिनो हाइपोफाइसिस के का ही पार्ट होता है, क्योंकि इसमें मर्ज हो जाता है। तो हम कहेंगे पारस डिस्टेलिस नहीं है, हाइपोथैलेमस से कंट्रोल होता है। पारस इंटरमीडिया ये भी कंट्रोल होता है। न्यूरो हाइपोफाइसिस ओनली ये आपका एग्जैक्ट आंसर है। एडिनो हाइपोफाइसिस तो ये भी एक डिस्टेलिस का पार्ट हो गया, तो ये भी नहीं है। तो न्यूरो हाइपोफाइसिस जो भाग है ये हाइपोथैलेमस के हार्मोन के नियंत्रण, हाइपोथैलेमस के हार्मोन के नियंत्रण से, डायरेक्ट हार्मोन के नियंत्रण से नहीं होता है। किसके नियंत्रण से होता है ये? ये न्यूरो हार्मोन के नियंत्रण से होता है, जो डायरेक्ट इसके अंदर है, है वो ये प्रवेश करेंगे और खुद किसी प्रकार का हार्मोन आपको पता है न्यूरो हाइपोफाइसिस नहीं बनाता है। तो इस प्रकार से हमारा 98 के अंदर बच्चों हम कह सकते हैं हमारा जो 98 में आंसर क्या हो जाएगा, हमारा न्यूरो हाइपोफाइसिस से हमारा यहाँ पर आंसर हो जाता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट बनता है। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें हम, 99 नंबर क्वेश्चन एक फिर इंपॉर्टेंट कंसेप्ट के साथ में 99 नंबर क्वेश्चन हम यहाँ पर डिस्क्राइब कर सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों। यहाँ पर एक क्वेश्चन कह रहा है कि identify the hormone labelled as A B C in the following chart. एक चार्ट बनाया है बच्चों आपके सामने। ये चार्ट में कुछ पॉइंट यहाँ पर दिए गए हैं, जिसमें पॉइंट ए, पॉइंट बी और पॉइंट सी दिया गया है। ये पॉइंट हमें पहचानना है। क्या कह रहा है कि हाइपोथैलेमस से एक हार्मोन ए स्रावित होगा। हाइपोथैलेमस से अनेक हार्मोन स्रावित होते हैं जिसे जीएच और आईएच कहते हैं। ये ए हार्मोन पिट्यूटरी ग्लैंड के पास जाएगा, पिट्यूटरी ग्लैंड यहाँ पर बी स्रावित करेगी और सी स्रावित करेगी, बिल्कुल स्रावित करेगी। बी गोनड पर काम करेगा और सी भी गोनड पर काम करेगा। तो बच्चों हम यहाँ पर समझ गए कि गोनड पर काम करने वाले हार्मोन गोनेडोट्रोपिन होते हैं। गोनेडोट्रोपिन दो प्रकार के हैं, एक एफएसएच प्रकार का है जो युग्मक बनाता है, एक एलएच प्रकार का है जो हम कह सकते हैं लैंगिक हार्मोन के रूप में, इसे सेक्स हार्मोन के रूप में यहाँ पर इसे जाना जाता है। यहाँ तो ये बी और सी है जो यहाँ पर स्रावित करते हैं, कौन है? पीयूष ग्रंथि, जो जननांगों पर काम करेंगे और काम करके लैंगिक हार्मोन स्रावित करेगा। लैंगिक हार्मोन एलएच लैंगिक हार्मोन स्रावित करेगा क्या, कौन सा? तो मेल है तो इसके अंदर टेस्टोस्टेरोन का स्राव किया जाता है। या मेल के अंदर हम ये कहेंगे है मेल टेस्टोस्टेरोन स्रावित करेगा। इसके बाद में अब पहचानना है तो ए क्या है? ए बच्चों हमारा कह सकते हैं G N R H, gonadotropin releasing hormone होगा। ए G N H R H होगा तो यहाँ पर G N H R H इसके अंदर भी है, इसके अंदर नहीं है, इसके अंदर भी है, इसके अंदर भी है, तो ये हम कह सकते हैं। इसके बाद में बी पीयूष ग्रंथि स्रावित करेगी। पीयूष ग्रंथि क्या स्रावित करती है यहाँ पर? तो पीयूष ग्रंथि यहाँ गोनेडोट्रोपिन हार्मोन स्रावित करती है, जी एन एच स्रावित करती है, तो हम जी एन एच गोनेडोट्रोपिन कह सकते हैं यहाँ पर है। तो क्या बी, बी क्या हो सकता है यहाँ पर? गोनेडोट्रोपिन। गोनेडोट्रोपिन दो प्रकार की होती है, एक एल एच होता है और एक एफ एस एच होता है यहाँ पर। तो हम कहेंगे यहाँ एफ एस एच और एल एच कौन सा है? तो बी, आप यहाँ पर देखिए बी क्या हो सकता है, यहाँ ऑप्शन ए दे रखा है, इसमें एफ एस एच, सी क्या है यहाँ ऑप्शन एल एच है। तो हमारे जो ऑप्शन दे रखे हैं कंसेप्ट के अकॉर्डिंग वो ऑप्शन नंबर थर्ड है, वहां पर ये हार्मोन यहाँ पर निकल के आते हैं। तो हमारा यहाँ पर बच्चों करेक्ट जो आंसर आएगा वो करेक्ट आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर थर्ड होगा। तो एक बहुत ही कंसेप्चुअल क्वेश्चन है यहाँ। तो हाइपोथैलेमस से होता हुआ पीयूष ग्रंथि के हार्मोन को अटैक करता रहा हुआ हमारे जनद को प्रभावित करता है और जिससे ये करेक्टर बनते हैं। तो इस तरीके से हम एक कनेक्ट करते हुए हार्मोन के फंक्शंस को, कंप्लीट एंडोक्राइन ग्लैंड को बहुत अच्छी तरह क्लियरिटी के साथ में हम बच्चों समझ सकते हैं। I hope you are clear about the concept. Next बच्चों आगे चलिए, हम यहाँ क्वेश्चन नंबर है हंड्रेड इस Bio-Chem का जो लास्ट क्वेश्चन है इस टेस्ट का, जो थर्टीन नंबर जो Bio-Chem टीएस सीरीज चल रही है हमारी, इसका लास्ट क्वेश्चन की बात कर रहे हैं। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बनता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर है हंड्रेड नंबर क्वेश्चन है, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। क्या कहना चाह रहा है इंपॉर्टेंट ये hundred number question? A hormone is secreted from the ovary and showing its effect on target cell by interacting the surface receptor on target cell, this hormone may be. एक हार्मोन जो अंडाशय से स्रावित होता है तथा लक्ष्य कोशिका की सतह पर स्थित ग्राही से जुड़कर अपना कार्य संपन्न करता है, तो वह हो सकता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों। एक हार्मोन जो ओवेरी से सीक्रेट होता है, तो ओवेरी से सीक्रेट होने वाले जितने भी हार्मोन है ये बच्चों आप जानते हो कि ये सब हार्मोन स्टीरोइड प्रकृति के हार्मोन है।
चाहे ओवेरी से सीक्रेट हो, चाहे वर्सन से टेस्टिस से सीक्रेट हो, चाहे एड्रिनल कॉर्टेक्स के स्रावित होने वाले हार्मोन है, वो सब स्टीरोइड नेचर के हार्मोन होती है। स्टीरोइड नेचर के हार्मोन जब भी काम करते हैं तो ये किसी सेल के अंदर जाके यहाँ पर काम करेंगे। सेल के अंदर, क्योंकि ये वसा में घुलनशील हार्मोन है, ये डायरेक्ट एंटर करेंगे यहाँ पर न्यूक्लियस के अंदर। यहाँ पर न्यूक्लियस के अंदर जब एंटर करेंगे तो यहाँ पर जाके बच्चों ये काम करेगा, तो इसके स्थित ग्राही से जुड़कर अपना काम करेगा। इसके रिसेप्टर कहाँ होते हैं, तो रिसेप्टर की बात करें, रिसेप्टर इसके बच्चों न्यूक्लियस के अंदर होती है। तो हमने इस मैकेनिज्म को पढ़ा कि कुछ के रिसेप्टर तो यहाँ सरफेस पर होते हैं, जिसे हम कहते हैं जल में अघुलनशील हार्मोन, प्रोटीनियस हार्मोन होते हैं, इसके रिसेप्टर है एक्स्ट्रा सेलुलर होते हैं, जबकि स्टेरॉइड के रिसेप्टर इंट्रा सेलुलर होते हैं, जिसमें जितने भी स्टेरॉइड है, टी थ्री है, टी फोर हार्मोन है, इसके जो रिसेप्टर है वो जीन लेवल पर पाए जाते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है कि ग्राही से जुड़कर अपना कार्य संपन्न करवाता है, वह कौन सा हो सकता है, जो अंडाशय स्रावित है यहाँ पर, और लक्ष्य कोशिकाओं की सतह पर स्थित ग्राही से जुड़कर अपना कार्य संपन्न करता है। तो ये सब स्टीरोइड वाले हार्मोन है वो अंदर यहाँ पर कंसेप्ट कर रहा है, अंदर काम करेंगे। लेकिन हमारे अंडाशय से एक प्रोटीनस हार्मोन स्रावित होता है, प्रोटीन से स्रावित होने वाले जितने भी हार्मोन है ये बच्चों यहाँ पर बाहर ही प्राइमरी मैसेंजर के रूप में काम करेंगे। फिर यहाँ पर सेकेंडरी मैसेंजर के रूप में कैल्शियम के रूप में काम करेंगे, या हम कह सकते हैं सी ए एम पी एक सेकेंडरी मैसेंजर है, या I P three एक सेकेंडरी मैसेंजर है ये। तो ये सेकेंडरी मैसेंजर के रूप में मैसेज ले जाते हैं न्यूक्लियस के पास में। तो हम कह सकते हैं कि एस्ट्रोजन ये एक स्टेरॉइड हार्मोन है जो जीन लेवल पर काम करता है, प्रोजेस्ट्रोन एक स्टेरॉइड हार्मोन है, ये भी जीन लेवल पर काम करता है, कोर्टिसोल हमारे एड्रिनल कॉर्टेक्स के हार्मोन है, ये भी जीन लेवल पर काम करता है। तो रिलैक्सिन हार्मोन है, ये ओवेरी के द्वारा स्रावित होने वाला हार्मोन है और एक्स्ट्रा सेलुलर वर्क करता है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, क्वेश्चन नंबर जो हंड्रेड है उसके अंदर आंसर नंबर थर्ड हमारा करेक्ट आंसर है। तो I hope बच्चों आप इससे जो Bio-Chem डीटीएस से नंबर थर्टीन है, मैं होप कर सकता हूं यहाँ पर कि आपका बहुत अच्छा ये पेपर हुआ होगा और बहुत सही तरीके से आपने कंसेप्ट को क्लियर करते हुए ये पेपर सोल्व किया है। फिर भी कोई मान लो क्वेश्चन आपका यहाँ पर रॉन्ग हो गया है तो आप इस Video Solution के माध्यम से अपने कंसेप्ट में और क्लैरिटी यहाँ पर ला सकते हो, ताकि आने वाली जो हमारी मेन एग्जाम है उसमें हम बहुत अच्छा परफॉर्म करके और एक बायो के अंदर, Bio-Chem के अंदर या टोटल हम NEET के एग्जाम के अंदर हम सेवन हंड्रेड प्लस मार्क्स लेके एक बड़ा स्कोर खड़ा करके एक बड़ा हंगामा शुरू कर सकते हैं, खड़ा कर सकते हैं और हमारे ड्रीम कॉलेज दिल्ली एम्स हम प्राप्त कर सकते हैं। तो इसी शुभकामना के साथ thank you.
Hello friends, myself doctor D Raj Rao, team chemistry CLC Sikar. आज हम Bio-Chem जो है ग्रुप 13 और 14 केमिस्ट्री पी ब्लॉक फर्स्ट वाला जो पार्ट है उसका सॉल्यूशन करने जा रहे हैं। तो देखिए, सबसे पहले हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन आ रहा है, which of the following is a Lewis acid. Lewis acid का मीनिंग बच्चों क्या होता है? जो एक लोन पेयर क्या करता है, एक्सेप्ट करता है, यानी इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीसीज होती है जिनका ऑक्टेट इनकम्प्लीट होता है, जो लोन पेयर एक्सेप्टर होता है वो होता है लुईस एसिड। देखिए A L C L three जो ग्रुप 13 के जो मेंबर होते हैं ना, उसमें वैलेंस सेल में कितने इलेक्ट्रॉन है? वैलेंस सेल इलेक्ट्रॉन है 6, यानी इसमें 8 से कम इलेक्ट्रॉन है, तो ये लुईस एसिड की तरह एक्ट करेगा। लुईस एसिड का मतलब है ये लोन पेयर एक्सेप्टर है, लोन पेयर एक्सेप्टर। अब Mg plus two देखो बच्चों, ये नहीं करेगा, भाई कैल्शियम आ गया, बेरियम आ गया, ये सारे के सारे जो है ये नहीं करेंगे। तो A L C L three जो होता है एक कोवेलेंट कंपाउंड होता है बच्चों, ये कोवेलेंट होता है, कोवेलेंट, ठीक है ना। इस वजह से आंसर क्या आ जाएगा आपका, first answer is correct. Lewis acid group 13 वाले जो होते हैं act as a Lewis acid, और बाकी देखो आपके सामने ये एस ब्लॉक के हैं, तो एस ब्लॉक वाले कोई लुईस एसिड नहीं होते हैं, क्योंकि इनके वैलेंस सेल में जो होते हैं वो 8 इलेक्ट्रॉन होते हैं और ये आयनिक कंपाउंड भी बनाते हैं। ओके बच्चों, नेक्स्ट चलते हैं। The element which exists in liquid state for a wide range of temperature and can be used for the measuring high temperature. देखिए ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है जो इस बार NEET में पूछा भी गया था। इसी, इसी तरह की लैंग्वेज थी, मतलब ऐसा नहीं था लेकिन इसी टाइप की लिक्विड स्टेट पर है, ठीक है, और वाइड रेंज ऑफ टेम्परेचर और हाई टेम्परेचर मेजरमेंट में काम में आता है। तो अपन ये बात कर सकते हैं ये गैलियम के लिए। गैलियम 31 नंबर का जो एटम है, ठीक है, ये क्या काम में आता है? हाई टेम्परेचर जो थर्मामीटर होते हैं उसमें टेम्परेचर को मेजर करने में काम में आता है। इसका जो बॉइलिंग पॉइंट होता है बहुत ही हाई रेंज तक होता है, इसका बॉइलिंग पॉइंट बहुत हाई होता है, ठीक है, और ये इजीली लिक्विफाइड हो जाता है। और यहाँ हम ये कह सकते हैं हाई टेम्परेचर तक ये मतलब हाई टेम्परेचर को मेजर करने में काम में लिया जाता है। तो वेल पॉपुलर क्वेश्चन है एनसीईआरटी का ये, तो गैलियम ध्यान में रखना आपको।
The hybridization of orbital of central atom in BeOH4 and the geometry of the complex are respectively. यहाँ हमारे पास आ रहा है BeOH4 आ रहा है, तो बेरिलियम बच्चों प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में है, हाइब्रिडाइजेशन sp3 हो गया इसका, ठीक है। तो sp3 three में टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री आ जाएगी इसकी, टेट्राहेड्रल, तो sp3 tetrahedral देख लीजिए, फर्स्ट हो गया। Which of following oxide in acidic in nature, acidic nature की बात करें अपन तो यहाँ पर B2O3 क्या होता है, एसिडिक होता है, एल्यूमिनियम एम्फोटेरिक होता है, गैलियम और इंडियम बेसिक नेचर के होते हैं। तो यह हमारा एसिडिक नेचर का फर्स्ट आंसर is correct. ये एम्फोटेरिक हो गया और ये बेसिक हो जाएगा। Which of following element is not likely to act as a central atom in MF6 minus three? यहाँ पूछ रहा है कि सेंट्रल एटम में यहाँ पर जो कौन सा एग्जिस्ट नहीं कर सकता है, सेंट्रल एटम की तरह कौन बिहेव नहीं कर सकता है, मतलब यहाँ पर तो बोरोन, मतलब देखो मिक्स में कितने बॉन्ड बन रहे हैं, सिक्स बन रहे हैं, तो सिक्स बॉन्ड जो है वो बोरोन नहीं बना सकता कभी भी, एल्यूमिनियम बना सकता है, गैलियम बना सकता है, इंडियम बना सकता है, क्योंकि इसके पास वैकेंट ऑर्बिटल नहीं होते हैं, ठीक है बच्चों। इसके बाद वैकेंट ऑर्बिटल क्या होते हैं, एब्सेंट होते हैं। Boric acid an acid because of its molecule, देखिए बोरिक एसिड होता है आपका H3BO3। अब बच्चों इसके पास होता है वैकेंट ऑर्बिटल, वैकेंट ऑर्बिटल है तो ये क्या करता है, वाटर जो होता है इससे रिएक्शन करता है ये। अब ये लोन पेयर, ये एक इलेक्ट्रॉन पेयर इसमें एक्सेप्ट कर लेता है और ये बना लेता है B E O, sorry B O H का फोर बना लेगा ये, और ये H plus release कर देगा। तो यहां पर आया accept OH negative from water releasing the proton, इसने इसका मतलब इसने एक OH एक्सेप्ट कर लिया और H plus release कर दिया। तो थर्ड आंसर is correct. देखिए फर्स्ट में आ रहा है contain the replaceable H plus ion gives up a proton, नहीं है प्रोटिक एसिड होता ही नहीं है। Combine with proton from water molecule, combine with proton, combine water से कंबाइन नहीं होता ये, ये वाटर से कंबाइन होता है, मतलब प्रोटॉन से नहीं वाटर से कंबाइन होता है। तो third answer is correct.
The tendency of catenation in a group 14 element follow the order. Catenation tendency बच्चों किस पर डिपेंड करती है? देखिए catenation power directly proportional to bond energy. तो यहाँ बॉन्ड एनर्जी जो है कार्बन की सबसे ज्यादा होती है, सिंगल बॉन्ड यानी कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड की बॉन्ड एनर्जी सबसे ज्यादा होती है। बॉन्ड एनर्जी जो है कार्बन की अप्रोक्सीमेट आती है two, three forty eight kilo joule per mole है इसकी एनर्जी 348, और इसकी है 297, इसकी 260 है, इसकी 240 है किलो जूल पर मोल में। तो एनर्जी इन दोनों की ऑलमोस्ट सेम सी होती है, इसलिए ये लगभग सेम कैटेनेशन शो करेंगे। और कार्बन में, अ, जो है कैटेनेशन टेंडेंसी बहुत अधिक होती है, देखिए 348 आती है। तो second answer is correct. The chain length of silicone polymer can be controlled by the adding. देखिए जो पो-, जो सिलिकॉन होते हैं वो आपको पता है आर टू एस आई ओ, ये जो आपकी रिपीटिंग यूनिट होती है, ये रिपीटिंग यूनिट होती है, इसी को अपन सिलिकॉन बोलते हैं बच्चों, ठीक है। इसका मतलब ये है कि ये सिलिकॉन, ये आर आर, ये ओ और ये ओ, इस तरह से। देखिए फिर इसमें सिलिकॉन आ गया ऐसे, फिर यहाँ आर आ जाता है, फिर यहाँ आर आ जाता है, फिर यहाँ ओ आ जाता है, फिर ये आगे से फर्दर यूनिट जो है वो ऐसे ग्रोथ करती रहती है। तो अपने को इसको कंट्रोल में लाना है। तो कंट्रोल में लाने के लिए बच्चों अपने को यहाँ तीन एल्किल ग्रुप लेने पड़ेंगे, यानी जैसे मैं यहाँ पर एक सिलिकॉन ले लेता हूँ और इधर आर और इधर भी आर, इधर से मैं इसको क्लोज कर देता हूँ, और इधर मैं यहाँ पर एक, अ, ओ एच आएगा, जैसे सी एल की जगह एक ओ एच आएगा और ओ एच आते एच टू निकलते ही वापस यहाँ से जुड़ जाएगा। तो इसका मतलब मैं ये यूनिट लूंगा तो ये आगे ग्रोथ करना रुक सकता है इसका। तो थर्ड, अ, मतलब second answer is correct, M E three S I C L. Ionization enthalpy for the element for the group 13 follow the order. देखिए बच्चों इसमें सबसे ज्यादा जो आयोनाइजेशन एंथैल्पी होती है वो बोरोन की होती है, सबसे ज्यादा बोरोन की, क्योंकि बोरोन का क्रिस्टलाइजन, क्रिस्टलाइन लैटिस स्ट्रक्चर होता है, आपको पता है, ठीक है। और बोरोन के फर्स्ट 3 आईपी की वैल्यू बहुत हाई होती है, तो बोरोन सबसे ज्यादा बोरोन आएगा। फिर एल्यूमिनियम और गैलियम में कंपेयर करें तो गैलियम की ज्यादा होती है यहाँ पर। उसके बाद में, अ, थैलियम इंडियम में कंपेयर करें तो यहाँ पर थैलियम की ज़्यादा है, तो सबसे ज़्यादा जो ऑर्डर आता है बोरोन, फिर आता है थैलियम, फिर आता है गैलियम, और फिर एल्यूमिनियम और फिर आता है इंडियम। यानी बिना तले गरम आलू इंडिया में गैस बनाता है। इस हिसाब से आप इसको याद कर सकते हो। सबसे ज्यादा बोरोन आएगा और उसके बाद थैलियम आ जाएगा। अब यहाँ पर अपन रीजन बता सकते हैं, इसका तो क्रिस्टलाइन लैटिस स्ट्रक्चर हो गया, यानी ये बोरोन एक क्रिस्टलाइन हार्ड सॉलिड होता है, और यहाँ थैलियम और गैलियम में यहाँ अपन अपन एफ इलेक्ट्रॉन ले सकते हैं, पुअर शील्डिंग ले सकते हैं, जेड इफेक्टिव बहुत अधिक होता है इसका, डी और एफ दोनों इलेक्ट्रॉन आ गए आपके पास। यहाँ डी इलेक्ट्रॉन आते हैं, यहाँ डी और एफ इलेक्ट्रॉन आ जाते हैं, तो इस हिसाब से कंपेयर करके एक वैल्यू अपन निकाल सकते हैं। तो आंसर अपना fourth answer is correct. In the structure of diborane, diborane की संरचना देखिए बच्चों, डाइबोरेन की स्ट्रक्चर कैसी होती है। बी टू एस सिक्स में अपन बोरोन ले लेते हैं ऐसे एच, ये बी टू एस सिक्स का स्ट्रक्चर बच्चों। तो ये जो बोरोन आपको दिख रहे हैं, बोरोन हाइड्रोजन, ये प्लेन में होते हैं, ये प्लेनर होते हैं और ये आपके आउट ऑफ प्लेन होते हैं। यहाँ बॉन्ड एंगल आपको पता है 120 होता है और ये 97 पर जाते हैं। तो ये बिलो और अबो the plane होते हैं हाइड्रोजन। तो देखिए all hydrogen atom lie in the one plane, सारे एक ही प्लेन में नहीं होते, all hydrogen atom lie in the one plane, तो ये गलत स्टेटमेंट आ रहा है। Two boron atom and two boron atom and four terminal hydrogen atom lie in the one plane, ये ठीक आ रहा है बच्चों। हाइड्रोजन एटम लाई और two bridging hydrogen atom lie in the above and below the plane, ये करेक्ट आ रहा है। All the atom lie in the, all the atom same plane में नहीं आते, सभी परपेंडिकुलर भी नहीं होते हैं। अभी आप हाइड्रोजन में सभी, अ, हाइड्रोजन परमाणु एक ही समतल में होते हैं और बोरोन परमाणु समतल के लंबवत होते हैं, ये गलत है। सभी हाइड्रोजन एक ही समतल में नहीं होंगे। दो बोरोन और चार अंतस्थ हाइड्रोजन एक ही समतल में उपस्थित होते हैं, दो सेतु हाइड्रोजन एक स्थल के ऊपर नीचे स्थित होते हैं। तो हमारा सेकंड आंसर is correct. तो स्ट्रक्चर बना के आप ऐसे कंपेयर कर लेंगे। A compound X of boron react with NH3 on heating to give another compound Y, which is called inorganic benzene. देखिए बच्चों, डाइबोरेन होता है बी टू एच सिक्स, इसकी रिएक्शन जब अपन अमोनिया से कराते हैं तो यहाँ पर एक पहले कॉम्प्लेक्स बनता है और इसमें अनसिमेट्रिकल क्लीवेज होता है, और अनसिमेट्रिकल क्लीवेज होने से B H two N S three का होल ट्वाइस और ये बी एच टू का एनायन, एक क्रिस्टलाइन सॉलिड बन गया ये। अब इसको फर्दर अपन हीट करते हैं तो ये बनता है B three N three H six inorganic benzene. अब आगे बोल रहा है the compound X can be prepared by the treating B F three with the lithium aluminium hydride. The compound X can be prepared by treating the B F three, B F three की रिएक्शन अपन करा देते हैं L I L H four lithium aluminium hydride से, तो बच्चों यहाँ पर भी बी टू एच सिक्स बन सकता है आपका, side product L I F A L F three बन जाएगा। The compound X and Y are represented by the formula, तो अपने को एक्स पता चल गया कि बी टू एच सिक्स आ गया, ठीक है बच्चों, ये बी टू एच सिक्स हो गया। और दूसरा कंपाउंड अपना वाई जो बोल रहा है ये वाई आ जाएगा आपका, ये एक्स हो जाएगा। तो B two H six and B three N three H six देख लीजिए बच्चों, तो ये फर्स्ट आंसर is correct. ठीक है अभी बच्चों क्लियर, देख लीजिए। नेक्स्ट चले, Quartz is extensively used in the piezoelectric material it contains. देखिए क्वार्ट्ज में यहाँ पर क्या होते हैं, सेमीकंडक्टर होते हैं। जो सेमीकंडक्टर होते हैं उनमें piezoelectric effect, piezoelectric effect का मतलब प्रेशर लगाने से वो इलेक्ट्रिक करंट प्रोड्यूस करते हैं। इसका मतलब यह है कि silicon is a semiconductor. The most commonly used reducing agent is, देखिए बच्चों लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट में वो रिड्यूसिंग होता है, हायर में वो ऑक्सीडाइजिंग होता है। तो देखिए ये नहीं हो सकता है, ये लोअर में है, तो S N C L two ये कन्वर्ट होगा S N C L four में यहाँ पर। तो ऑक्सीडेशन स्टेट यहाँ दो है और दो से ये कितनी हो गई आपकी, यहाँ पर ये चार में कन्वर्ट हो गया। तो ये आपका रिड्यूसिंग एजेंट होता है लोअर वाला। और P B C L two जो होता है वो स्टेबल होता है, क्योंकि P B C L two P B C L four में नहीं जाएगा, क्योंकि इनर्ट पेयर इफेक्ट के कारण। और एल्यूमिनियम यहाँ पर प्लस थ्री में आ रहा है, तो ये हमारा आंसर आ जाएगा S N C L two. Dry ice is, dry ice बच्चों बहुत फेमस क्वेश्चन है, सॉलिड सी ओ टू को बोलते हैं, ठीक है, सॉलिड सी ओ टू को बोलते हैं ड्राई आइस, एनसीईआरटी का क्वेश्चन है।
Cement is a mixture of oxide of several elements, oxide of the element P block of which the group are present in the mixture. Cement का मैं जैसे बच्चों सीमेंट में कई कंपोजिशन होते हैं। सीमेंट में सबसे ज्यादा अमाउंट में होता है कैल्शियम ऑक्साइड, ये लगभग 50 टू 60% पाया जाता है, 50 टू 60% होता है कैल्शियम ऑक्साइड। अब ये आपका एस ब्लॉक का हो गया, मतलब ये एस ब्लॉक हो गया, एस ब्लॉक में ग्रुप आपका सेकंड हो गया, ये ग्रुप सेकंड का, ठीक है बच्चों। इसके बाद में इसमें SiO2 होता है, इसमें Al2O3 होता है। अब SiO2 ये ग्रुप 14 का हो गया आपका, ग्रुप 14, और Al2O3 ये आपका ग्रुप 13 का हो गया बच्चों, ठीक है भाई। अब आप ये देखो ग्रुप 13 और 14 में आपका फर्स्ट आंसर मैच हो रहा है। यहाँ ग्रुप 15 का कोई नहीं होता है, न ग्रुप 18 का होता है और न ग्रुप 17 का होता है। अदर आप देखो तो इसमें आयरन का ऑक्साइड होता है, Fe2O3 भी होता है थोड़ी बहुत अमाउंट में। जैसे ये आपका लगभग twenty two fifty twenty five percent होता है, ये लगभग आपका 10% के आसपास होता है। और भी अदर आप देखो तो मैग्नीशियम का ऑक्साइड हो सकता है, सल्फर का ऑक्साइड भी हो सकता है, मतलब MgO थोड़ा बहुत अमाउंट में होता है, Fe2O3 होता है, SO3 होता है, ये सब होते हैं, लेकिन ये कम अमाउंट में होते हैं। लेकिन यहाँ पर आप देखो सीमेंट में या तो आपका एस ब्लॉक का ग्रुप सेकंड का मिल सकता है, या फिर आपके साथ में SI2 और Al23 मिल सकता है। तो ये ग्रुप सेकंड में ये दो 18 वाला नहीं आ रहा है, ये इतना नहीं है, तो ये first answer is correct. The reason for small radius of gallium compare to the aluminium in image. अपन ये कहते हैं कि गैलियम का जो साइज है वो बड़ा होता है, एल्यूमिनियम मतलब इसका रेडिय गैलियम का साइज क्या छोटा होता है। ये हम कहते हैं reason of small radius of gallium, यानी गैलियम में कंपेयर करें तो रेडियस किसकी ज्यादा होती है, यहाँ एल्यूमिनियम की ज्यादा होती है, गैलियम की कम हुई है। देखिए बच्चों वैसे यहाँ पर गैलियम के अंदर एक तो डी इलेक्ट्रॉन आ गया, डी इलेक्ट्रॉन, डी इलेक्ट्रॉन है, इसके कारण अपन ही कह सकते हैं poor shielding effect. Poor shielding effect होगा तो जेड इफेक्टिव क्या होगा, हाई होगा। जेड इफेक्टिव हाई होगा तो यहाँ पर अपन कह सकते हैं कि इसका साइज क्या हो जाएगा, स्मॉल। तो poor screening of effect of d orbital सही है, increase in nuclear charge, nuclear charge बढ़ जाएगा, जैसे पुअर शील्डिंग आएगी तो न्यूक्लियर चार्ज इन जेड इफेक्टिव का मतलब इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज ही होता है, न्यूक्लियर चार्ज बढ़ जाएगा, बोथ आर करेक्ट। तो थर्ड आंसर is correct हो गया बच्चों।
The linear shape of CO2 is due to, CO2 जो होता है बच्चों ऐसे होता है, sp हाइब्रिडाइजेशन होता है इसमें, यहाँ पर ये सिग्मा बॉन्ड हो गए, ये आपके पाई बॉन्ड हो गए हैं, ठीक है, तो लीनियर मॉलिक्यूल होता है। तो रीजन देख लीजिए, sp3 नहीं गलत है, sp हाइब्रिडाइजेशन ऑफ कार्बन ये ठीक बात है, p pi d pi bond नहीं होता बच्चों, ये बॉन्ड होता है p pi p pi, both 2 and 3 ये नहीं है, तो second answer is correct. Me3SiCl is used during the polymerization of organosilicon because carb सिलिकॉनों के बहुलक में Me3 से उपयोग करते हैं, अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने बताया था। Me3SiCl block the end of silicone polymer, right, ये ब्लॉक कर देता है, फर्स्ट आंसर ठीक है। इंप्रूव द क्वालिटी, ये गलत हो गया बच्चों। Me3 act as a catalyst during the polymerization, ये भी कैटलिस्ट का काम नहीं करता। क्वालिटी ऑफ इलास्टिसिटी, ये भी रॉन्ग है, तो फर्स्ट आंसर हो जाएगा हमारा। Which of following statement are correct, सही स्टेटमेंट आपको पूछ रहा है। Fullerene have the dangling bonds, ये गलत हो गया बच्चों। Fullerene without dangling bond smooth structure रखता है। डेंगलिंग बॉन्ड क्या होते हैं मैं बता दूं आपको, मतलब जो इंप्योरिटीज होती है ना वो इनकी सरफेस से रिएक्ट होकर के और न्यू बॉन्ड बनाती है। न्यू बॉन्ड को बोलते हैं डेंगलिंग बॉन्ड्स। तो ये जो बच्चों कार्ब मतलब जो कार्बन के जो एलोट्रोप्स होते हैं जिसमें डायमंड होता है और ग्रेफाइट होता है, इनमें ये बॉन्ड पाए जाते हैं, लेकिन फुलरीन में नहीं होते हैं। ठीक है बच्चों, डेंगलिंग बॉन्ड का मीनिंग आप समझ गए। डेंगलिंग बॉन्ड, डेंगलिंग बॉन्ड क्या होते हैं? न्यू बॉन्ड जो होते हैं, ठीक है, इंप्योरिटी और कार्बन की सरफेस के बीच में जो होते हैं उनको बोलते हैं dangling bond. New bond between carbon surface and impurity, इसको बोलते हैं डेंगलिंग बॉन्ड। तो डेंगलिंग बॉन्ड यानी fullerene are the cage like molecule, ये ठीक बात है बच्चों। Graphite in is the thermodynamically most stable allotropes, thermodynamically सही है, स्टेबल होता है ये, और बोथ टू एंड थर्ड, तो फोर्थ आंसर इज करेक्ट हो गया हमारा। ठीक है बच्चों, फोर्थ आंसर इज करेक्ट हो गया। Which of following statement is incorrect about B two S six? B two six के रेस्पेक्ट में कौन सा स्टेटमेंट सही है? अभी हमने स्ट्रक्चर लिया था बच्चों, ठीक है बच्चों, अब देखो ये जो बॉन्ड आपको टू इलेक्ट्रॉन बॉन्ड है, तो टू इलेक्ट्रॉन और थ्री सेंटर्ड हो गए, तो अपन इस बॉन्ड को कह देंगे two C two electron bond. तो ये कितने बॉन्ड हो गए आपके पास, ये भी टू सी टू इलेक्ट्रॉन है, ये भी to C two electron bond है। और ये जो बॉन्ड आपको दिख रहा है बच्चों, ये जो बनाना बॉन्ड बन रहा है, इसको बोलते हैं three centred two electron bond. तो ये कितने बॉन्ड ऐसे आपके पास, दो है। Out of six B H bond, two bonds can be described in term of three centred two electron bond. और पूछ रहा है इनकरेक्ट, तो हमारे पास सिक्स बॉन्ड में से दो आपका three centred two electron bond है तो करेक्ट हो गया। Out of six B H bond, four B H bond can be described in term of three centred, ये रॉन्ग हो गया बच्चों, यही इनकरेक्ट है। The terminal B H bonds are two centred two regular bonds, ये सही है आपका। Hybridization of B is S P three, इसका हाइब्रिडेशन एस पी थ्री है, तो इनकरेक्ट हमारा सेकंड हो गया है। Identify the correct resonance structure of the carbon dioxide from one given below. देखिए बच्चों, कार्बन डाइऑक्साइड ये होता है सी ओ टू का मॉलिक्यूल। अब आप इसमें देखिए ये बॉन्ड यहाँ रिप्लेस कर दिया आपने, तो ये इलेक्ट्रॉन आप यहाँ रिप्लेस कर सकते हो, ये ऑक्सीजन एटम, ठीक है बच्चों। यहाँ पर आपने जैसे एक ऑक्सीजन एटम के ऊपर प्लस लगा दो और एक पर माइनस लगा दो, ऐसे बना सकते हो आप स्ट्रक्चर। अब इस पर नेगेटिव आ गया और इस पर पॉजिटिव आ गया, फिर वापस दूसरी ऑक्सीजन के ऊपर आप ले लो ऐसे, तो ये रेजोनेंस स्ट्रक्चर बन जाएगी। देखो पहला बन रहा है, दूसरा है, तीसरा है, ओ पे प्लस, तो ऑल आर करेक्ट।
Identify in the following equation, B F three L I L S reaction करेगा बच्चों, तो यहाँ भी बताया थोड़ी देर पहले ही, ये बन जाएगा B two S six, diborane बन जाएगा। और B two S six reaction X मतलब ऑक्सीजन से कराएंगे, ऑक्सीडेशन करेंगे, ठीक है बच्चों, तो ये बना लेगा आपका बी टू ओ थ्री और वाटर। तो ये आपका वाई हो गया है और ये एक्स हो गया, तो B two S six and B two O three, तो सेकेंड आंसर is correct. देखो ये गलत हो गया, इधर इधर ये गलत हो गया, इधर आपके पास दोनों यहाँ उल्टे कर दिए हैं, एक्स पूछ रहा है, एक्स और पहले वाई लेंगे अपन, तो second answer is correct. Identify the compound X and Z in the following reaction. X और Z की आइडेंटिफिकेशन करना है, H B O two metaboric acid बन रहा है, इसका मतलब इनिशियली आपने बोरिक एसिड दिया है, एच थ्री बी ओ थ्री, ये आपका एक्स हो गया। इसमें से एक वाटर मॉलिक्यूल एलिमिनेट करोगे बच्चों तो बन जाएगा H B O two, H B O two metaboric acid. Metaboric acid को फर्दर अपन हीट करते हैं तो ये बन जाएगा आपका B two O three, B two O three में कन्वर्ट हो जाएगा। इसके फिर आप दो मॉलिक्यूल लोगे ऐसे, फिर एक वाटर मॉलिक्यूल निकालोगे, तो देखिए दो हाइड्रोजन एक ऑक्सीजन निकाल दिया तो बी टू ओ थ्री बच गया पीछे। तो आपका आंसर हो जाएगा एक्स हो गया H three B O three और ये हो गया B two O three. Second answer is correct. X और जेड पूछा बच्चों। नेक्स्ट लेते हैं, correct matching the species given column which of the hybridization given the column. तो देखो इसका हाइब्रिडाइजेशन आपका sp3 होगा, sp3। यहाँ पर आपके पास कोऑर्डिनेशन नंबर 6 आ रहा है तो sp3d2 होगा बच्चों। इधर आ रहा है बी टू सिक्स, ये sp3 होगा हाइब्रिडाइजेशन, अभी बताया था। और GE ये sp3d2 होगा हाइब्रिडाइजेशन। तो ये आपका जो है करेक्ट मैचिंग आ रहा है fourth. Silicone are the water repelling in the nature, सही है बच्चों, क्योंकि इसमें एल्किल ग्रुप होते हैं। सिलिकॉन में आपके पास इस तरह से एल्काइल ग्रुप से सराउंड होता है और ये रिपेलिंग होते हैं, ठीक है, ऑर्गेनिक से रिपेल करेंगे। Silicone are the organo silicone polymer which have the R two S I O are repeating unit, ये करेक्ट है। तो both 1 and 2 are correct, दोनों ही सही है बच्चों।
Identify the correct statement in the following. AlCl3 Lewis acid है बच्चों, सही बात है ये। PbO2 is a strong, stronger oxidizing agent than SnO2, सही बात है, क्योंकि बच्चों PbO2 में ऑक्सीडेशन स्टेट है प्लस फोर और ये कन्वर्ट होगा PbO में प्लस टू में। हायर ऑक्सीडेशन स्टेट जो है वो कन्वर्ट होगी लोअर में, तो ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। और SnO2 जो है इसमें प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट में है, ठीक है, तो ये इसका प्लस फोर ही ज्यादा स्टेबल है। SnO2 में SnO2 जो है और PbO2 में PbO2 ज्यादा स्टेबल है due to inert pair effect, ठीक है बच्चों। मतलब P ये क्या करेगा, इसमें कन्वर्ट होगा, कन्वर्ट क्यों होगा, इनर्ट पेयर इफेक्ट के कारण। PbO जो मोर स्टेबल है then PbO2। तो और थर्ड बोले the plus one oxidation state of thallium is the more stable than plus, सही है, बोरोन फैमिली के अंदर थैलियम की plus one oxidation due to inert pair effect, ये रीजन हो जाएगा due to inert pair effect, inert pair effect के कारण। तो ऑल आर करेक्ट। तो बच्चों यहां पर आंसर हमारा fourth answer is correct. A compound A of boron react with N M E three to give the an adduct B, ठीक है, अभी एक एडेक्ट बना देगा, मतलब ट्राई मेथिल एमीन के साथ रिएक्शन करके। अभी बल्कि मॉलिक्यूल है, बल्कि से रिएक्शन करता है तो कौन सा क्लीवेज होता है बच्चों, सिमेट्रिकल, ठीक है, सी ओ एन एम थ्री से, और जबकि अमोनिया से एसिमेट्रिकल क्लीवेज होता है डाइबोरेन का। इसका मतलब यह है कि यहाँ पर जो कंपाउंड है वो बी टू एस सिक्स है आपका। अब यहाँ जो एडेक्ट बनेगा वो बन जाएगा B H three N M E three, और ये दो मॉलिक्यूल बना लेगा, एडेक्ट बना लेगा ये एडेक्ट बी, ये बी बन गए बच्चों, और ये है A diborane. When a compound A undergo the hydrolysis give the compound C and hydrogen gas, और कंपाउंड सी कह रहा है एसिड है, इसका मतलब बी टू एस सिक्स की रिएक्शन जब बच्चों वाटर से कराते हो आप, तो ये बना लेगा आपका एच थ्री बी ओ थ्री और हाइड्रोजन गैस निकाल देगा, बोरिक एसिड और तो बोरिक एसिड और हाइड्रोजन गैस, तो ये बनेगा आपका सी, सी बन गया आपका ये। तो ए बी सी के आइडेंटिफाई करना, तो ए बच्चों बी टू एस सिक्स हो गया, बी हो गया एडेक्ट, देखिए बी ये गलत है, बी एडेक्ट है B two S six, B H three N M E three और फिर H three B O three, third answer is correct.
ये वैसे गलत हो गया यहाँ पर, ये बी टू एस सिक्स, लेकिन आगे फिर बी ये गलत कर दिया, यहाँ पर ये एडक्ट बना दिया, और H three B O three B two S six है भी, ये तो गलत है ही। यहाँ बच्चों ये डॉट है, ठीक है भाई, तो ये पूरा सीक्वेंस चेंज कर, थर्ड, थर्ड सही आ जाएगा इसमें। Identify correct statement in the following. Hybridization of silicon is sp2, ये बच्चों गलत है, sp3 होता है इसमें सिलिकॉन में। Hybridization of silicon, silica, silicon में sp3 होता है और सिलिका में भी sp3 होता है, ये सही है। और hybridization of the silicon silicate sp3d2, ये भी गलत है बच्चों, sp3 होता है यहाँ पर भी। और हाइब्रिडेशन ऑफ सिलिकॉन सिलिकेट, ये भी गलत है, sp2 नहीं होता है, ये भी यहाँ पर sp3 होता है सिलिकेट में भी। सिलिकेट में tetrahedral unit S I O four four unit negative होती है सिलिकेट, तो ये ऊपर दोनों ऑप्शन सिलिकेट के बनाने के लिए, एक में बता दिया कि सिलिकेट में S P three D two होता है, एक में बता रहा है एस पी टू, तो दोनों ही गलत हो गए, तो second answer is correct. In which silicate all the four corner O oxygen atom shared with other tetrahedral units. तो बच्चों ये थ्री डी सिलिकेट होता है। थ्री डी सिलिकेट में देखो बेसिक यूनिट होती है S I O four four minus. तो इसमें क्या होता है, जैसे ये सिलिका ले लिया, ये ऑक्सीजन है, ये ऑक्सीजन है, ये ऑक्सीजन है, ये ऑक्सीजन है। जैसे अब ये आप सारे ऑक्सीजन एटम आप शेयर कर दो तो थ्री डी सिलिकेट हो जाएगा ये, three dimensional. Which is a green house effect gas. तो बच्चों C O two green house effect gas होती है, सी ओ टू आपने पढ़ा है, मीथेन होती है, इस तरह से कई गैसें जो है वो ग्रीन हाउस इफेक्ट का इन्वायरमेंटल केमिस्ट्री में भी आता है। और ये पी ब्लॉक के अंदर भी एक क्वेश्चन है कि सी ओ टू एक ग्रीन हाउस इफेक्ट, कार्बन मोनोऑक्साइड नहीं होती है, तो सी ओ टू आ जाएगा। Which is a species not a stable, stable कौन सी नहीं है। देखो S N O H four O six है वो स्टेबल हो सकता है, ये ओ एच ऑक्सीजन और एच दोनों का हाइड्रोक्साइड आयन कोई बड़ा आयन नहीं है। फ्लोरीन जो है वो भी छोटा होता है, ये भी एग्जिस्ट कर लेता है। बच्चों क्लोरीन का जो यहाँ पर सिलिकॉन के अराउंड यहाँ स्टेरिक हिंड्रेंस आ जाता है, स्टेरिक हिंड्रेंस, तो अपन ये कहेंगे एग्जिस्ट नहीं होगा due to steric hindrance. Silicon और क्लोरीन में बात करेंगे तो क्लोरीन जो है ना बच्चों, क्लोरीन का साइज क्या हो गया, बड़ा हो गया, और यहाँ G E C L four ये इसको एग्जिस्ट कर लेता है, ये पाया जाता है इसमें, ये पाया जाता है, ये पाया जाता है, ये पाया जाता है। तो इसका मतलब आंसर हमारा कौन सा हो गया, second, second answer is correct. Which is statement is incorrect, गलत स्टेटमेंट पूछ रहा है। G E X four is more stable than G X two, सही है बच्चों, क्योंकि इनकी प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट क्या होती है, ज्यादा स्टेबल होती है। S N F four is ionic in nature, correct है। P B F four is a covalent in nature, ये बच्चों गलत हो गया, क्योंकि देखो पी बी एफ फोर खुद क्या होता है, आयनिक होता है, क्योंकि देखो ये मेटल है, ये non metal, metal non metal बीच में बॉन्ड है और ये आयनिक बॉन्ड होता है, यानी आयनिक करेक्टर होता है इसमें। तो अपन कह सकते हैं कि देखो ये मेटेलिक करेक्टर रखता है, ये नॉन मेटेलिक, तो कोवलेंट नहीं होता, आयनिक नेचर का होता है। और एस एन एफ फोर में भी ऐसा होता है, टिन और लेड जो होते हैं दोनों मेटल होते हैं, तो इसलिए दोनों में यहाँ आयनिक करेक्टर होते हैं। बाकी के जो कंपाउंड होते हैं प्लस फोर में वो कोवेलेंट होते हैं। और S I F four give the silicic acid on the hydrolysis, ये सही है बच्चों। जैसे S I C L four है, इसमें वैकेंट ऑर्बिटल होते हैं, इसका हाइड्रोलाइसिस हो जाता है, वाटर मॉलिक्यूल इसके ऊपर क्या करता है, अटैक करता है और ये बना लेता है S I O H four, जिसको अपन बोल सकते हैं H four S I O four. This is a silicic acid, this is a silicic acid. चार वाटर मॉलिक्यूल आ जाएंगे और यहाँ फोर एच सी एल रिलीज हो जाते हैं बच्चों। तो ये थर्ड आपका आंसर आ जाएगा, कौन सा कथन सही नहीं है, तो third answer. Which allotrope of carbon have dangling bond, अभी बताया था मैंने ग्रेफाइट में और डायमंड में दोनों में होता है, both one and two have the dangling bonds, correct, दोनों झूलते बंद रखते हैं। फुलरीन में कभी नहीं होता, फुलरीन एक स्मूथ स्ट्रक्चर रखता है without having the dangling bond. बताया था मैं डेंगलिंग बॉन्ड क्या होता है, न्यू बॉन्ड, जो इनकी कार्बन की सरफेस होती है वो क्या है, फ्री होती है, और जो फ्री सरफेस होती है वो इंप्योरिटी के साथ में नए बॉन्ड बना लेती है, नए बॉन्ड को बोलते हैं अपन dangling bond. Which is correct the following, देखो हीट ऑफ फॉर्मेशन जो है डायमंड का जीरो नहीं होता कभी भी, ये ग्रेफाइट के लिए होता है।
Heat of formation minus one point nine mole for diamond, ये करेक्ट है। और हीट ऑफ फॉर्मेशन फुलरीन के लिए ये भी करेक्ट है, तो ये फोर्थ आंसर इज करेक्ट। वैसे ये डेटाबेस क्वेश्चन है और ये वैल्यू एनसीईआरटी में दे भी रखी है डायमंड के लिए और फुलरीन के लिए हीट ऑफ फॉर्मेशन, और ये ऊपर वाला जो है वो गलत हो जाएगा। Which is incorrect matching the following. देखो CO plus H two को बच्चों वाटर गैस भी बोलते हैं और सिंथेसिस गैस भी बोलते हैं, इसको सिंथेसिस गैस भी बोलते हैं और इसको प्रोड्यूसर गैस बोलते हैं, और CO plus F two को सिंथेसिस गैस नहीं बोलते हैं, तो इनकरेक्ट आपका थर्ड हो गया। Fullerene contain type of ring. Fullerene में बच्चों देखो इसमें हमारे पास, अ, ट्वेल्व और एक ट्वेंटी, दो रिंग होती है। टोटल इसमें थर्टी टू का एक स्ट्रक्चर बनता है और ट्वे-, ट्वेंटी जो होती है आपकी सिक्स मेंबर्ड रिंग और ट्वेल्व है इसमें फाइव मेंबर्ड रिंग। सही है बच्चों, ये है ट्वेंटी, तो इसमें ये बनेगी इस तरह की हेक्सागोनल टाइप की, और ये बनेगी आपकी पेंटागोनल टाइप की रिंग। तो ये बनेगी आपकी कितनी, पांच, ट्वेल्व, ये तो फाइव मेंबर्ड होगी और ये सिक्स मेंबर्ड होगी, सिक्स मेंबर्ड, और ये फाइव मेंबर्ड रिंग। तो ट्वेंटी सिक्स और ये थर्ड आंसर आ जाएगा आपका। ठीक है बच्चों। Carbon monoxide is not produce in the following reaction. देखिए बच्चों एच सी डबल ओ आ गया, formic acid, concentrate H two O four, water निकाल लेगा, डिहाइड्रेटिंग एजेंट होता है, तो कार्बन मोनोऑक्साइड बन जाएगा। और लिमिटेड ले लिया तो इसका मतलब यहाँ पर सीओ बन जाएगा, और फिर यहाँ पर सीओ प्लस एच टू बनेगा, सीओ प्लस एच टू, तो मैंने कार्बन मोनोऑक्साइड तो बन जाएगी। यहाँ बच्चों सी ए सी ओ थ्री और plus C A C L two, ये सॉरी दोबारा लिखता हूँ, सी ए सी एल टू और प्लस सी ओ टू गैस, कौन सी गैस बनेगी, सी ओ टू गैस बनेगी। यहाँ कार्बन मोनोऑक्साइड नहीं बनेगी, कार्बोनेट आ गया तो सी ओ टू बनेगी यहाँ पर। तो फोर्थ आपका क्या आ जाएगा, उसमें कार्बन मोनोऑक्साइड नॉट प्रोड्यूस, जो उत्पन्न नहीं करेगा, चौथा। The stable oxidation state of the lead and tin are, Pb की बच्चों plus two lower oxidation state, tin की प्लस फोर, इसकी plus two due to inert pair effect, Inertness of valence S electron known as inert pair effect. तो इसमें जो एस इलेक्ट्रॉन होते हैं वो इनर्ट पड़े रहते हैं हैवी मेटल में, ठीक है बच्चों। तो लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट इसकी ज्यादा स्टेबल होती है, प्लस टू लेड की और टिन की प्लस फोर। तो second answer is correct. Which element has minimum melting point in kelvin? देखिए ये एक डेटाबेस क्वेश्चन है, वैसे एनसीईआरटी में डेटा दे रखे हैं। जैसे कार्बन, जर्मेनियम, इनका तो काफी ज्यादा होता है मेल्टिंग पॉइंट। देखिए सबसे ज्यादा कार्बन का होता है, फिर यहाँ पर जर्मेनियम का आता है, और फिर पीबी, और उसके बाद में टिन का सबसे कम होता है। तो बच्चों देखो <clears throat> इसके अंदर आप सीधा भी ये याद रख सकते हो, डेटा भी एनसीईआरटी में दे रखा है, ध्यान रख सकते हो। जैसे इसका 600 केल्विन आता है और इसका आता है 505 केल्विन, इन दोनों में ये बेसिक आ जाता है। तो ये फोर्थ आंसर आपका आ जाएगा, ठीक है। इसका तो लगभग, अ, काफी ज्यादा होता है। ये जो वैल्यू मैं आपको बता दूं, ये वैल्यू है आपकी लगभग 4373, और इसका होता है 1218 केल्विन, इसका होता है 1218 केल्विन, और इसका होता है 4373 केल्विन। इतना मेल्टिंग पॉइंट का ऑर्डर है। अब ये डेटा है, डेटाबेस है, तो एनसीईआरटी का क्वेश्चन याद कर सकते हो आप। Which element has the maximum boiling point in kelvin? ठीक है बच्चों, तो देखिए बोरोन का क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर होता है, इसके कारण इसका मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट दोनों ही हाई होते हैं। तो बोरोन आ जाएगा सबसे पहले तो, और इसका जो वैल्यू आता है लगभग 3923, ठीक है, बहुत ज्यादा होता है। फिर एल्यूमिनियम आता है बच्चों, फिर, अ, गैलियम आता है, और फिर थैलियम आता है। तो मैक्सिमम जो है वो बोरोन का होता है, सबसे ज्यादा क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर होता है इसका, क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर। और वैल्यू भी एनसीईआरटी में दे रखी है, आप याद कर सकते हो, 2700, 2600, 1700, इसका जैसे 2700, इसका 2600, इसका 1700 के आसपास है, इसका, अ, काफी ज्यादा 3923 केल्विन आता है इसका। तो बहुत ज्यादा वैल्यू होती है इसकी, मतलब बोरोन की। तो ये आपको डेटाबेस क्वेश्चन है, ध्यान में रखना पड़ेगा, एनसीईआरटी में दे रखा अच्छा क्वेश्चन। वैसे इसका बोरोन का मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट दोनों ही हाई होता है, मतलब क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर होता है इसका। Which oxide is the correct, uh, according their nature? तो बी टू थ्री बच्चों एसिडिक नेचर का होता है, ये एसिडिक होता है, नॉन मेटल के ऑक्साइड एसिडिक होते हैं। तो ये आपका बेसिक लिखा है, ये रॉन्ग हो गया आपका। ए एल टू थ्री एम्फोटेरिक होता है, ये करेक्ट है आपका। ये दोनों बेसिक होते हैं बच्चों, ये बेसिक नेचर के होते हैं।
तो यहाँ पर ये दोनों आपके इनकरेक्ट हो जाएंगे, सेकंड इज सही है आपका। Which trihalide is incorrect? देखो B C L three, T L C L three, ये बच्चों यहाँ टी एल आई थ्री जो होता है वो अनस्टेबल होता है और ये कन्वर्ट होता है टी एल आई में। रीजन हो जाएगा due to inert pair effect, inert pair effect के कारण, I P E के कारण। तो ये इनकरेक्ट हो गया आपका second answer. How many dichloro substituted product in the produce by the inorganic benzene? देखिए बच्चों ये हमारे पास इनऑर्गेनिक बेंजीन होती है जो नाइट्रोजन, जैसे इसका फॉर्मूला होता है B three N three H six, तो यहाँ बोरोन आप ले लीजिए ऐसे अल्टरनेट, फिर यहाँ नाइट्रोजन ले लीजिए आप, फिर आपके पास फिर बोरोन आ गया ऐसे अल्टरनेट जोड़ लीजिए और सब जगह हाइड्रोजन अटैच कर लीजिए ऐसे। अब नाइट्रोजन देखो ये स्ट्रक्चर इसका इस वे में। अब यहाँ आपको पूछा है कि कितने, अब इसकी रिएक्शन करानी है आपको क्लोरीन से, सी एल टू से करानी है, तो डाई सब्स्टिट्यूट प्रोडक्ट बनाने बच्चों, तो एक तो आप यहाँ जोड़ दीजिए वन टू पर, फिर आप वन थ्री पे जोड़ दीजिए, फिर वन फोर पे जोड़ दीजिए ऐसे। अब लेकिन आप देखो जब वन टू पे जोड़ो तो नाइट्रोजन बोरोन है, और फिर नाइट्रोजन नाइट्रोजन जोड़ दिया, फिर आपने नाइट्रोजन बोरोन जोड़ दिया, फिर बोरोन बोरोन रह गया आपका, तो फिर आप इस बोरोन और इस बोरोन पर जोड़ दीजिए, मतलब एक एक क्लो, एक एक हाइड्रोजन आपको रिप्लेस करने वन बाई वन। तो कितने प्रोडक्ट बन जाएंगे बच्चों? पॉसिबल चार प्रोडक्ट बनेंगे। जैसे बेंजीन में आपके पास तीन ही बनते हैं, ऑर्थो मेटा पैरा, लेकिन इसमें कितने बनेंगे? चार बनते हैं, क्योंकि नाइट्रोजन और बोरोन, फिर यहाँ बोरोन और नाइट्रोजन, फिर यहाँ आपके पास बोरोन और नाइट्रोजन, लेकिन यहाँ बोरोन बोरोन रह जाता है। तो आंसर आपका सेकंड आंसर आ जाएगा बच्चों। Diborane not prepared the following reaction. तो B F three L X reaction से बच्चों बी टू एच सिक्स बन जाएगा आपका, ए एल एफ थ्री और एल आई एफ। इसके बाद में आपके पास N A B H four, यहाँ बच्चों आपके पास बी टू एच सिक्स बनेगा और प्लस एन ए आई बन जाएगा।
और B F three N H में भी बन जाएगा आपके पास, हाइड्राइड वाले में सब में बनता है। यहाँ भी बी टू एस सिक्स बन जाएगा आपका, लेकिन ये यहाँ पर बनेगा आपका एन ए ओ एच और plus H three B O three, boric acid बनता है बच्चों। तो ये फोर्थ आ जाएगा जहां पर आपके डाइबोरेन, देखो जहां हाइड्राइड आते हैं ना हाइड्राइड, उन सब में डाइबोरेन बनता है, देखो सब में डाइबोरेन बन रहा है, ठीक है बच्चों, सब में डाइबोरेन बन रहा है। अब मैंने इसमें साइड प्रोडक्ट नहीं बनाया, जैसे यहाँ पर साइड प्रोडक्ट हाइड्रोजन गैस भी बनेगी, यहाँ आप चाहो तो बी टू एस सिक्स तो बन ही रही है और साथ में एन ए एफ भी बन जाएगा, लेकिन मेरे को बी टू सिक्स से मतलब है इसलिए बी टू सिक्स नहीं बनेगी। फोर्थ बोरेक्स है, बोरेक्स की रिएक्शन वाटर से कराते हो तो एन एच और ये बनता है आपका, जैसे इसमें दो मोल बनते हैं, इसके चार मोल बनते हैं। Silica in its normal form in almost non reactive because of, silica में बच्चों क्या होता है, एस आई ओ फिर एस आई फिर ओ फिर एस आई, ऐसे बॉन्ड होते हैं। तो सिलिका ऑक्सीजन जो बॉन्ड होता है ना, इसकी बॉन्ड एनर्जी बहुत हाई होती है, high S I O bond enthalpy, first answer. Very low नहीं, वेरी लार्ज साइज नहीं, वेरी हाई ई एन ये एनर्जी जो, तो बॉन्ड एंथैल्पी हाई होती है, इसलिए ये क्या होता है, ये बॉन्ड इजीली ब्रेक नहीं होता, बॉन्ड एनर्जी जो होती है इसकी बच्चों हाई होती है, इस वजह से ये इनर्ट होता है। इसलिए सिलिका आपने देखा होगा ऑलमोस्ट किसी के साथ रिएक्शन नहीं करता है, सिर्फ एक एच एफ के साथ करता है, एक एन एच के साथ करता है। Which is incorrect about the diamond and graphite? Hybridization of each carbon sp3 गलत है, क्योंकि देखो बच्चों ग्रेफाइट में तो sp2 होता है और डायमंड में sp3 होता है हाइब्रिडेशन। फिर हाइब्रिडेशन ऑफ ईच कार्बन ये भी गलत है। Both are good conductor of electricity ये भी गलत है। ऑल आर इनकरेक्ट, सारे ही गलत है ये, क्योंकि इसमें डायमंड तो क्या होता है आपका इंसुलेटर और ग्रेफाइट होता है आपका conductor. Which is correct statement, सही पूछ रहा आपको क्या है। Carbon silicon germanium are affected by water, नहीं, ये पानी से रिएक्शन नहीं करते हैं बच्चों। Carbon coal is affected by steam water, yes, carbon की रिएक्शन वाटर से कराते हैं, आपको पता है। टेम्परेचर पर कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन बनती है, रिएक्शन हो जाएगी। The tin react with the steam, ये भी सही है, टिन की रिएक्शन वाटर से कराते हैं तो ये एस एन ओ टू बना लेता है और हाइड्रोजन गैस भी देता है। स्टीम के साथ रिएक्शन करवा रहे हैं, इसका मतलब बच्चों tin react with the steam, ये भी सही है। Both two and third are correct, तो फोर्थ आंसर ही आपका सही आ जाएगा। Which is correct order, the stability of plus two oxidation state sequence, सही है बच्चों। नीचे की तरफ जाएंगे तो inert peripheral lower oxidation state की स्टेबिलिटी बढ़ेगी कंपैरेटिवली। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑर्डर कार्बन की 2.5 होती है बच्चों, और पीबी की होती है 1.9 और सिलिकॉन की होती है 1.8, तो ये भी करेक्ट ऑर्डर आ रहा है आपका। आयनिक रेडियस का इंक्रीजिंग ऑर्डर है, तो all are correct, fourth is correct. Which is correct statement in CO molecule, these are one sigma and two pi bond. देखिए कार्बन मोनोऑक्साइड में ये सिग्मा हो गया आपका और ये पाई हो गए, तो सही बोल रहा है क्या? One sigma two pi bond between carbon oxygen, ठीक है। CO the highly poisonous gas होती है बच्चों। Carboxy haemoglobin complex is about 300 time more stable than oxygen haemoglobin complex. All are correct, all are correct, क्योंकि कार्बन मोनोऑक्साइड क्या होती है, पॉइजनस गैस होती है, हीमोग्लोबिन से बाइंड हो जाती है और उसकी ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी ब्लड में कम कर देती है। Which is not correct statement about the fullerene, fullerene के बारे में क्या सही नहीं आ रहा है? It is made by the heating of the graphite, सही है बच्चों। ग्रेफाइट जैसे कार्बन होता है ना, ये ग्रेफाइट फॉर्म में होता है और इसको अपन क्या करते हैं, हीट करते हैं, इलेक्ट्रोड लेते हैं, इलेक्ट्रिक आर्क जनरेट करते हैं, तो यहाँ आपके पास सी सिक्सटी फुलरीन ऐसे बनते हैं, सी सिक्सटी, सी फोर्टी एट इस टाइप के, जो most common symmetrical C sixty होता है। They are the only pure form of carbon, right. ये इम्प्योरिटी से नहीं बाइंड होते हैं, प्योर फॉर्म होता है ये। They are cage like molecule, ये बच्चों ये भी बात सही है, केज लाइक मोलिक्यूल होते हैं ये, क्योंकि बकमिनिस्टर फुलरीन बोलते हैं इसको, Buckminster fullerene. Hybridization of S P two, S P two होता है, एस पी थ्री गलत है, एस पी टू होता है इसमें, एरोमेटिक करेक्टर आता है फुलरीन में, तो not correct about the fullerene. Fourth गलत है, सही नहीं आ रहा है। Is made by the heating of graphite से बनाया जा सकता है, प्योर फॉर्म कार्बन का है।
Which is correct statement? CO is a colourless, सही बात है बच्चों, कलरलेस होता है ये। CO is almost water insoluble, water insoluble भी है। CO is a neutral oxide, एक उदासीन ऑक्साइड भी है। Fourth is correct, colourless gas होती है, वाटर इनसॉल्युबल भी होती है ये, और CO is a neutral oxide भी होता है ये। तो fourth answer is correct. Property based question आया है। What is the distance between two layer layers in graphite? Graphite में दो परत होते हैं, उन परतों के बीच की दूरी कितनी होती है पूछ रहे हैं। जैसे आपके पास इस तरह से ऐसे ही परतें बनती है, ठीक है बच्चों, तो इसमें हेक्सागोनल जो लेयर बनती है ये इस तरह से, इनके बीच की डिस्टेंस पूछ रहा है ये, तो ये कितनी हो जाती है आपकी 340 पिकोमीटर, 340 पिकोमीटर होती है। Which zeolite is used to petrochemical industry for a converting the alcohol directly into the gasoline? तो ये ZSM zeolite होता है, ये सिलिकेट होते हैं बच्चों, ये सिलिकेट का फॉर्म है, ठीक है। जैसे सीमेंट जो होते हैं, ग्लास होते हैं, वैसे ही जियोलाइट भी क्या है, ये एक सिलिकेट होता है ZSM5। और ZSM5 क्या काम करता है, एल्कोहल को कन्वर्ट करता है गैसोलीन में। एल्कोहल जो होते हैं ROH, ये ZSM की 5 की कैटलिस्ट का काम करेगा ये, इसके प्रेजेंस में ये कन्वर्ट हो जाएगा आपका गैसोलीन में। तो फर्स्ट आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा। देखिए यहाँ पर डाइबोरेन का स्ट्रक्चर दे रखा, बॉन्ड एंगल पूछा। देखो ये आपने कहा था कि प्लेन में होते हैं, तो इसका मतलब ये थीटा टू जो होता है 120 होता है, ये थीटा वन आपका 97 होता है बच्चों। और एक्स और वाई बॉन्ड लेंथ है, ये बॉन्ड लेंथ क्या होती है, ज्यादा होती है 134 पिकोमीटर होती है, ये बॉन्ड लेंथ होती है 119 पिकोमीटर, 119। तो देखिए बच्चों यहाँ पर थीटा वन बराबर वाला तो ये केस गलत हो गया, theta two is theta two theta one से ज्यादा होता है, ये ठीक है। और बॉन्ड लेंथ जो है एक्स ज्यादा होती है, वाई से एक्स कम होती है, तो ये गलत हो गया। तो आपका सेकेंड आंसर is correct. क्या सही है, theta two is greater than. Which is correct पूछा है, CO2 और SiO2 acidic होते हैं दोनों, सही है बच्चों, एसिडिक नॉन मेटल के ऑक्साइड हायर ऑक्सीडेशन स्टेट में एसिडिक वैसे ठीक है। और CO जो होता है ये आपका न्यूट्रल होता है, GO लेकिन एसिडिक होता है, ये एसिडिक होता है, डिस्टिंक्टली एसिडिक होता है, बिल्कुल एनसीईआरटी में लिखा हुआ GeO डिस्टिंक्टली एसिडिक होता है। और ये न्यूट्रल हो गया बच्चों, यहाँ पर ये दोनों जगह देखो ये न्यूट्रल है।
ये न्यूट्रल होता है और ये दोनों जगह आपके पास एसिडिक होता है। तो फर्स्ट करेक्ट हो गया आपका। In which following element does not show the catenation, कौन सा कैटेनेशन शो नहीं करता? तो बिल्कुल एनसीईआरटी में लिखा हुआ है कि जो लेड होता है ना पीबी, ये कैटेनेशन शो नहीं करेगा क्योंकि ये एक तरह से मेटेलिक प्रॉपर्टी शो कर रहा है। क्या प्रॉपर्टी शो कर रहा है? मेटेलिक प्रॉपर्टी। तो थर्ड आ जाएगा आपका बच्चों। नेक्स्ट चलते हैं। Which is correct about the bond length allotrope of the carbon. Carbon के जो एलोट्रोप है उसमें बॉन्ड लेंथ के रिस्पेक्ट में क्या सही बोल रहा है? कार्बन कार्बन बॉन्ड लेंथ है 154 पिकोमीटर डायमंड, ठीक बात बोल रहा है। और carbon carbon bond length three four three forty picometre graphite, ये गलत है। ग्रेफाइट में लेयर जो होती है उनके बीच की जो डिस्टेंस होती है वो 340 पिकोमीटर होती है। सीसी बॉन्ड लेंथ 154 पिकोमीटर फुलरिन, ये भी गलत है बच्चों, ऑल आर करेक्ट नहीं है। फर्स्ट is सही है आपका 154 पिकोमीटर डायमंड, तो फर्स्ट आंसर आपका हो जाएगा इसमें। 58 which is active form of the carbon allotrope, कौन सा एक्टिव फॉर्म है कार्बन का? तो चारकोल जो होता है एक्टिव फॉर्म होता है, को कार्बन ब्लैक नहीं, एक्टिव फॉर्म। जैसे आपने दो फॉर्म लिए हैं, एक तो है क्रिस्टलाइन, एक नॉन क्रिस्टलाइन। नॉन क्रिस्टलाइन में बच्चों कौन सा ज्यादा एक्टिव होता है? चारकोल ज्यादा एक्टिव होता है। Which is the following the basic structural unit of silicate. Silicate की बेसिक यूनिट पूछ रही बच्चों, तो SiO4 जो होती है वो बेसिक यूनिट होती है। SiOO negative, sp3 hybridization होता है और टेट्राहेड्रल यूनिट बनाती है, ऐसे ही टेट्राहेड्रल यूनिट बनाते हैं अपन। और SiO3 ये बच्चों साइक्लिक सिलिकेट में आती है, ये आपके पायरोसिलिकेट में आती है, ठीक है बच्चों, ये डबल चेन में आती है आपके पास। तो अलग अलग फॉर्म होते हैं सिलिकेट के। तो बेसिक ये ऑर्थोसिलिकेट होता है आपका, ऑर्थोसिलिकेट जो है बेसिक स्ट्रक्चर फंडामेंटल यूनिट होती है। ये पायरो हो जाएगा आपका, ये साइक्लिक आ जाएगा और ये डबल चेन हो गई। तो बच्चों हम आ गए हैं लास्ट क्वेश्चन के ऊपर। अब हम बात करते हैं silica is attacked by which acid. मैंने बताया था सिलिका ऑलमोस्ट क्या होती है, इनर्ट होती है, किसी से रिएक्शन नहीं करती। सिलिकॉन ऑक्सीजन का बॉन्ड एंथैल्पी बहुत हाई होता है, लेकिन वो दो केमिकल मैंने बताया था, एक तो एच एफ एसिड में और एक बेस में एन से रिएक्शन करती है। जैसे देखिए दोनों में SiO2 आपका ये हो गया सिलिका, ये रिएक्शन करेगा एच एफ के साथ, तो ये बना देगा बच्चों एस आई एफ फोर और प्लस वाटर, ठीक है भाई, ये लो। तो यहां पर ये कितने मॉलिक्यूल आ जाएंगे बच्चों, फोर एच एफ आ जाएंगे। अब ये जो एस आई एफ फोर होता है ना, ये फर्दर एच एफ से रिएक्शन कर सकता है और ये बना सकता है H two S I F six. तो ये हमारा फर्स्ट आंसर इज करेक्ट। तो देखो बच्चों, एक्सपेक्ट करता हूं कि आपका पेपर बहुत अच्छा हुआ होगा। मैंने काफ़ी एनसीईआरटी बेस और मैं, अ, काफ़ी क्या मैं बोलूँ फुल्ली एनसीईआरटी बेस पेपर दिया है मैंने और इजी पेपर दिया है। काफ़ी आपने अच्छा किया होगा, स्कोरिंग, अ, पेपर था, आपने स्कोर किया होगा, एक्सपेक्ट करता हूँ। अ, बहुत अच्छा करते रहे, लगे रहे बच्चों। ओके, थैंक यू, जय जय CLC.